इस वीडियो को देखने के बाद नाइन्थ वालों के लिए beehive बुक को पढ़ने की समस्या ही खत्म हो जाएगी, क्योंकि जब ढाई घंटे से कम में आपको पूरे beehive बुक के चैप्टर्स की, वो भी न्यू स्कीम के अनुसार पूरा चैप्टर ही आपको डिटेल में समझा दिया जाएगा, तो इससे आपको beehive बुक को पढ़ने की भी जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो इस वीडियो के बाद एक और वीडियो है मोमेंट्स की, उससे मैं बना दूंगा जिसके अंदर पूरा मोमेंट्स का चैप्टर कवर होगा। दोनों वीडियो को देखने के बाद आपकी इंग्लिश की दोनों बुक की प्रॉब्लम ही खत्म, आप पूरा जो है क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर वन से जो है द फन दे हैड। इसमें हमें फ्यूचर के एक ऐसे वक्त के बारे में बताया गया है जिस वक्त में ना कोई बुक्स होंगे ना ही कोई स्कूल्स होंगे, और जो बच्चे होंगे वो जो है पढ़ाई करेंगे टेली बुक्स की मदद से। टेली बुक का मतलब हुआ कि, कि ऐसी बुक जो कि किसी स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रही हो, जैसे कि लैपटॉप में जो है आप लोग पीडीएफ लेकर के पढ़ते होंगे, मोबाइल्स में, टैब्स में, ठीक है, तो इसी को हम लोग बोलते हैं टेली बुक। तो यहाँ पर हमें जो है दो बच्चों के बारे में बताया गया है जिनके वक्त में सभी के पास सिर्फ टेली बुक्स ही हुआ करते थे और किसी ने कभी भी प्रिंटेड बुक्स नहीं देखी थी। तो यहाँ पे वही बताया गया कि जब दो बच्चों को प्रिंटेड बुक मिलती है तब उनको कैसा महसूस होता है, वो क्या-क्या उसके बारे में जानते हैं, और वो उस बुक के अंदर पुराने वक्त के स्कूल के बारे में जब पढ़ते हैं तो उन्हें कैसा महसूस होता है, उसको हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। तो पूरा चैप्टर जो है इन्हीं के ऊपर आधारित है। तो आइए देखते हैं कि हमें सबसे पहले क्या बताया गया है। तो यहाँ पर बताया गया है कि मार्गी जो है रात के वक्त में अपने डायरी में लिखती है 17 मई 2157 आज जो है टॉमी को एक रियल बुक मिली। तो यहाँ पर ध्यान दो कि हमने स्टार्टिंग में देखा था कि इनके वक्त में बुक्स नहीं हुआ करते थे। बुक्स का मतलब हुआ कि जो चीज़ प्रिंटेड हो, जैसे कि कहानी की किताब होती है, फिर साइंस मैथ जो भी सब्जेक्ट्स हो गए उनकी किताबें होती हैं। तो उस वक्त में बुक्स नहीं थे, लेकिन दूसरी चीज़ें जैसे कि कॉपी हो गई, डायरी हो गई, ये सब तो हो सकती है। और वो अपने डायरी में लिखती है कि जो बुक है वो एक रियल बुक है और बहुत ही ज़्यादा पुराना है। उसके बाद वो बताती है कि उसके जो ग्रैंडफादर थे वो कहा करते थे कि जब वो छोटे थे, मतलब कि मारे ग्रैंडफादर भी जब छोटे थे तो उनके ग्रैंडफादर जो है उन्हें कहा करते थे कि उनके वक्त में जो भी स्टोरीज हुआ करती थी वो पेपर पे प्रिंटेड रहती थी। फिर मार्गी और टॉमी जो है पेजेस को पलटते हैं, देखते हैं कि सारे पेजेस जो है सिकुड़े हुए रहते हैं और पीले रंग के रहते हैं, क्योंकि बुक जो रहती है वो बहुत ही पुरानी रहती है, उसमें बहुत सारी लाइंस रहती हैं और बुक मोटी रहती है क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा कुछ लिखा रहता है। वो लोग देखते हैं कि सारे वर्ड्स एक जगह पर हैं, लेकिन वही उनके टीवी स्क्रीन पर जो है वो जैसे जैसे एरो अप डाउन करते हैं सारे वर्ड्स जो है बदल के नए वर्ड्स आते हैं। यहाँ पर जो है टॉमी पेजेस को पलटता फिर वापस से पीछे वाले पेज पर जाता है और देखता है कि सारे वर्ड्स वहीं पर सेम टू सेम है। तो वो ये बोलता है कि यार यहाँ पे वर्ड्स चेंज ही नहीं हो रहे हैं, ना ही कुछ मूव कर रहा है। तो वो बोलता है कि ये जो बुक है ना एक वेस्ट है, क्योंकि इनका जो टेली बुक रहता है उसके अंदर बहुत सारे बुक रहते हैं, ठीक है, जैसे कंप्यूटर में जानते हैं बहुत सारे पीडीएफ रहते हैं वही तरह। और ये बोलता है कि अरे यार अगर कोई आदमी इस बुक को पूरा पढ़ लेता है तो इसमें नए चीज़ तो आएंगे नहीं, सारे चीज़ पहले जैसे रहेंगे, तो वो इसको फेंक देगा, इसलिए ये बुक जो है एक वेस्ट है।
क्योंकि जब एक आदमी जो है एक बुक को पूरा पढ़ लेगा तो फिर उसको उस बुक को हटा करके नया लेना पड़ेगा, फिर जब वो पढ़ लेगा तो उसको हटा करके नया लेना पड़ेगा। इसी पे ये दोनों कहते हैं कि हमारे पास जो टेलीविज़न स्क्रीन है, जिसको आप लैपटॉप, कंप्यूटर या फिर टेलीबुक कह सकते हो, तो उसके अंदर बहुत सारे मीन्स लाखों बुक्स हैं और ये कहते हैं कि एक ही टेलीबुक से हमारा काम चल जाता है। हमने कभी भी बहुत सारे टेलीबुक्स एक बार में नहीं देखे क्योंकि एक ही कंप्यूटर में आप देख सकते हो कितने सारे बुक जो है रखे जा सकते हैं। अब देखो यहाँ बताया गया है कि मार्गी जो थी वो ग्यारह साल की थी और जो टॉमी था वो तेरह साल का था। यहाँ पर मार्गी जो है टॉमी से पूछती है कि टॉमी तुमको ये बुक कहाँ से मिला? तो जो टॉमी रहता है वो बुक को पढ़ता ही रहता है और पढ़ते हुए ही वो बोलता है कि मुझे मेरे घर में मिला है और फिर जो है वो इशारा करता है अपने घर की तरफ। उसके बाद मार्गी पूछती है कि अच्छा ये बताओ इसके अंदर लिखा क्या हुआ है, मतलब किसके बारे में इस बुक में लिखा हुआ है। तब यहाँ पर जो टॉमी रहता है बोलता है कि इस बुक के अंदर पूरा जो है बताया गया है कि स्कूल के बारे में, मतलब उस वक्त में पुराने वक्त में कैसे स्कूल हुआ करते थे। अब यहाँ पे जब ये सुनती है मार्गी कि इसके अंदर पूरा स्कूल के बारे में लिखा गया है, तो मार्गी बोलती है कि अच्छा आखिर स्कूल में ऐसा होता क्या है कि उसके बारे में बुक में लिखा गया है। और मार्गी ऐसा इसलिए कहती है क्योंकि मार्गी को जो है स्कूल से नफरत आता है और उसके ये जो नफरत है ये और ज़्यादा बढ़ जाता है जब उसका जो मैकेनिकल टीचर, जिसको आप रोबोट कह सकते हो, वो जो है ज्योग्राफी में टेस्ट पर टेस्ट लिए जा रहा होता है और मार्गी जो है हर बार बुरे से बुरा परफॉर्म करती है। तो इस चीज़ को देख करके जो मार्गी की माँ रहती है वो उस मैकेनिकल टीचर को जो है काउंट्री इंस्पेक्टर में जो उस क्षेत्र का जो निरीक्षण करने वाला रहता है उसके पास भेज देती है, जिससे कि उस रोबोट में जो है थोड़ा बदलाव लाया जा सके। उसके बाद ये जो इंस्पेक्टर रहता है ना, इसके बारे में बताया गया है कि ये थोड़ा छोटा और मोटा आदमी रहता है, इसका फेस जो है लाल रहता है, उसके पास एक टूल बॉक्स रहता है जिसके अंदर वो औजार रखा रहता है, ठीक है, वायर्स रखा रहता है और वो जो है एक मार्गी को एप्पल देता है और जो आदमी रहता है उस टीचर को लेकर के चला जाता है। यहाँ पर जो है वो व्यक्ति कुछ उसमें मतलब बदलाव लाता है और मार्गी सोची थी काश उस व्यक्ति को वापस से उसको जो है असेंबल करना ना आए, यही सोची थी। लेकिन जो व्यक्ति रहता है वो अपने काम में एक्सपर्ट रहता है, वो एक घंटे के अंदर सभी काम को कर करके वापस लेके आ जाता है। यहाँ पर फिर उस बिग स्क्रीन पर जो वो रोबोट रहता है, ठीक है, उसके अंदर लेसन फ्लैश होते हैं, क्वेश्चन जो है ये सब उसमें मतलब आने लग जाते हैं, वो पूछने लग जाता है। तो यहाँ पर जो है ये जो क्वेश्चन पूछता था इससे मार्गी को ज़्यादा बुरा नहीं लगता था, मतलब हाँ थोड़ा लगता था, लेकिन सबसे ज़्यादा जिस पार्ट से वो नफरत करती थी वो था जब वो रोबोट जो है उससे जो उसका होमवर्क माँगता था या फिर टेस्ट पेपर माँगता था। वो जो है उसको जो है एक पंच कोड में लिखती थी जो कि एक कंप्यूटर लैंग्वेज है, और उसको जो है ये सब सिखाया कब गया था, जब वो छः साल की थी। फिर जो इंस्पेक्टर रहता है वो मार्गी के सिर को थपथपाता है और उसकी माँ से कहता है कि देखिए मार्गी की गलती नहीं है, ये जो टीचर था मीन्स जिस रोबोट को कहता है कि ये जो है ज्योग्राफी के सेक्टर को बहुत तेज़ी में पढ़ा रहा था, मीन्स लेवल अप कर रहा था, हार्ड करते जा रहा था, और मैंने इसको स्लो करके दस साल के बच्चे के तक जो है ला दिया। मतलब कि वो जो रोबोट था उसमें थोड़ी सी खराबी आ गई थी कि वो एकदम तेज़ी में जो है लेवल अप करते जा रहा था, हार्ड करते जा रहा था कोर्स को।
फिर वो कहता है कि देखा जाए तो मार्गी का जो प्रोग्रेस है ये जो है संतुष्टिजनक है, मीन्स अच्छा है। लेकिन यहाँ पे मार्गी उदास रहती है क्योंकि वो सोच रहे थे काश जो है इसको, इस मैकेनिकल टीचर को वो आदमी लेकर चला जाता और नहीं बना पाता। क्योंकि एक बार जो है टॉमी का जो मैकेनिकल टीचर था उसका हिस्ट्री का पूरा सेक्शन उड़ गया, इसलिए उसको बनाने के लिए जो है ये जो इंस्पेक्टर था उसको एक महीने तक जो है लेकर चला गया था अपने साथ। तो वही सोचे थे ये कि काश इसके साथ भी वही होता। तो इसलिए ये बोलते हैं कि आखिर कोई क्यों स्कूल के बारे में लिखेगा, क्योंकि इसको तो स्कूल से नफरत था। तो ये टॉमी से यही बात जो है पूछती है कि लोग जो है स्कूल के बारे में आखिर क्यों लिखेंगे, उसमें क्या खास होता है। इसी बात पे टॉमी कहता है कि इसमें हमारे स्कूल के बारे में नहीं बताया गया है, इसमें बताया गया है ओल्ड स्कूल्स के बारे में जो कि हंड्रेड एंड हंड्रेड ईयर्स अगो जो है पहले हुआ करते थे। जैसे ही सुनती है कि इसमें पुराने स्कूल्स के बारे में लिखे गए हैं तब वो थोड़ा हर्ट हो जाती है क्योंकि उसको पुराने स्कूल के बारे में कुछ भी पता नहीं रहता है। तो यहाँ पे अभी जो है ये इंटरेस्ट लेते हुए टॉमी के कंधे के ऊपर से जो है बुक को उठाती है, मीन्स उतना ऊपर ला करके वो पढ़ना शुरू करती है कि अच्छा इसमें लिखा क्या हुआ है। फिर मार्गी कहती है कि उन लोग के पास भी टीचर थे। तभी यहाँ पे टॉमी कहता है कि अरे उन लोग के पास जो है टीचर के तौर पे इंसान हुआ करते थे, कोई रेगुलर टीचर नहीं। रेगुलर टीचर मतलब यहाँ पर रोबोटिक टीचर को कहा गया है। फिर टॉमी कहता है कि जो टीचर होता था वो बच्चों को, जैसे लड़के हो गए लड़कियाँ हो गई, उनको होमवर्क दिया करता था, उनसे क्वेश्चंस पूछा करता था। तो यहाँ पर जो है मार्गी पूछती है कि एक इंसान इतना स्मार्ट हो ही नहीं सकता, बट फिर टॉमी कहता है कि नहीं बट वो तो था। फिर टॉमी कहता है कि उस वक्त में स्पेशल बिल्डिंग हुआ करता था इसका, जहाँ पर बच्चे जो है पढ़ने जाते थे और सभी बच्चे जो है एक ही चीज़ पढ़ते थे और उनका जो एज ग्रुप होता था वो सेम होता था, जैसे कि हम लोग भी क्लास बोलते हैं, ठीक है ना, उसी की बात की गई है। तो ये मार्गी बोलती है कि मेरी मम्मी कहती है कि टीचर को जो है ना एडजस्ट करना पड़ता है क्योंकि बच्चों के जैसे लड़के या लड़कियों के उनके जो जानने का तरीका होता है वो सबका थोड़ा अलग-अलग रहता है, इसे सबको अलग-अलग तरीके से पढ़ाना रहता है। तभी जो है टॉमी कहता है कि अगर तुमको ये नहीं पसंद है तो तुम इस बुक को मत पढ़ो। तभी मार्गी एकदम तेजी में रिप्लाई करती है कि नहीं मैंने कब कहा कि मुझे नहीं पसंद है, क्योंकि यहाँ पर मार्गी चाहती थी फ़नी स्कूल, मतलब पुराने वक्त के स्कूल के बारे में पढ़ना, क्योंकि उसको थोड़ा फ़नी लग रहा था। लेकिन ये तो अभी हाफ फिनिश भी नहीं हुआ था, मतलब उसको अभी बहुत ज़्यादा पढ़ना बाकी था। तभी उसकी जो माँ रहती है मिसेस जोन्स, वो बुलाती है कि आओ तुम्हारे स्कूल का टाइम हो गया है। तभी वो कहती है कि शायद अब जो है टॉमी के भी स्कूल का टाइम हो गया है, मतलब उनके रोबोटिक टीचर उनको पढ़ाने वाले थे। तभी जो मार्गी रहती है वो पढ़ने जाने से पहले टॉमी से पूछती है क्या मैं ये बुक को तुम्हारे साथ बाद में पढ़ सकती हूँ? तो टॉमी बोलता है कि हाँ शायद, मतलब बिना इंटरेस्ट दिखाए। फिर मार्गी जो है अपने स्कूल रूम में चली जाती है जो कि उसके बेडरूम के बगल में ही रहता है। वहाँ पे उसका मैकेनिकल टीचर वेट कर रहा होता है। यहाँ पर ये जो मैकेनिकल टीचर उसको हर दिन एक ही समय पढ़ाता है, सिर्फ सैटरडे और संडे को छोड़ करके। क्योंकि जो मार्गी की माँ रहती है वो कहती है कि अगर छोटी बच्चियाँ हर दिन एक ही वक्त पे पढ़ती है, मीन्स रेगुलर आवर्स पे, तब जो है उनको कोई चीज़ जो है बहुत जल्दी याद हो जाती है। जो स्क्रीन है वो जल उठता है और उसमें जो है लिखा रहता है कि आज जो है अर्थमेटिक लेसन, अर्थमेटिक हो गया जो कि मैथमेटिक्स का एक ब्रांच है जिसमें नंबर्स की स्टडी की जाती है। तो उसी में जो है ना आज वो सिखाने वाला था इसको प्रॉपर फ्रैक्शंस को ऐड करना, लेकिन उससे पहले वो बोलता है कि कल का जो होमवर्क है वो जो है स्लॉट में डालो, ठीक है। मार्गी जो है अपना वर्क जो है डाल देती है स्लॉट में एक आह भरते हुए, लाइक नहीं होता है कि बहुत गहरी सांस लेकर छोड़ना। फिर वो पुराने वक्त के स्कूल के बारे में सोचने लग जाती है जिस वक्त में उसके ग्रैंडफादर के भी ग्रैंडफादर जो है एक छोटे बच्चे थे।
और वह सोचती है कि उस वक्त में बच्चे जो है स्कूल यार्ड में, स्कूल रूम में जो है एक साथ बैठते थे, खेलते थे, बातें करते थे और जो है छुट्टी होने के बाद एक साथ जो है घर जाते थे। इसके साथ वो सभी एक ही चीज़ें पढ़ते थे और जो है वो लोग एक दूसरे की मदद कर सकते थे होमवर्क करने में और उनके जो टीचर्स हुआ करते थे वो भी ह्यूमन बीइंग्स हुआ करते थे, ना कि रोबोट्स। तो यही ये सोचने लग जाती है और जो उस वक्त में जो है उसका जो मैकेनिकल टीचर रहता है वो फ्लैश कर रहा होता है स्क्रीन में fractions like one by two and one by four, ठीक है। तो उसका ध्यान कहीं और रहता है, उससे अलग रहता है। फिर वो सोचती है कि उस वक्त में जो बच्चे थे उनका स्कूल कितना अच्छा था, वो लोग एक साथ रहते, मतलब कि उसको जो है अपने स्कूल के कंपेयर में स्कूल बहुत ही अच्छा लग रहा था क्योंकि उसमें जो है और टीचर भी जो थे जो ह्यूमन बींग्स थे और सारे बच्चे जो एक जगह आके पढ़ते, खेलते, एक दूसरे की मदद भी किया करते थे। तो सिंपली कहा जाए तो वो सोचती थी उस वक्त में जो बच्चे थे जिनको जो है खुशी और आनंद मिलता था उसके बारे में, means the fun they had.
अब बढ़ते हैं चैप्टर टू पे, जिसका टाइटल है द साउंड ऑफ म्यूजिक.
इस पूरे चैप्टर में दो पार्ट दिया गया है जिसके अंदर दोनों ही पार्ट में अलग-अलग जो है म्यूजिशियंस के बारे में बात की गई है। पहले में बताया गया है इवलिन ग्लैनी के बारे में और दूसरे पार्ट में बताया गया है बिस्मिल्लाह खान के बारे में। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले जानते हैं इवलिन ग्लैनी के बारे में। तो यहाँ पे टॉपिक आता है Evelyn Glennie listens to sound without hearing it. बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है, तो आइए देखते हैं कि हमें इसमें क्या बताया गया है। तो यहाँ पे राइटर बताते हैं कि अंडरग्राउंड ट्रेन प्लेटफॉर्म पे जो है बहुत ज़्यादा भीड़ थी, वहाँ पे लोग जो एक दूसरे को धक्का दे रहे थे। उसी बीच में एक लड़की थी जो कि थोड़ी पतली थी और जिसका उम्र जो है सत्रह साल था, लेकिन देखने में जो है वो थोड़ी कम उम्र की लग रही थी। वो बहुत ज़्यादा नर्वस और एक्साइटेड फील कर रही थी क्योंकि आती हुई जो ट्रेन थी उसके वाइब्रेशंस को ये महसूस कर पा रही थी। यह इसका पहला दिन था famous Royal Academy of Music जो कि है लंदन में। ये जो है स्कॉटलैंड से वहाँ पर आई थी और हाँ बहुत ज़्यादा नर्वस भी फील कर रही थी। यह एक म्यूजिशियन बनना चाहती थी, लेकिन सबसे बड़ा चैलेंज जो ये फेस कर रही थी वो यह था कि ये सुन नहीं सकती थी। और ये जो इनका हियरिंग लॉस था ये हुआ था धीरे-धीरे। मतलब कि यहाँ पर जो इनकी माँ रहती है इवलिन ग्लैनी की, जिनका नाम रहता है इजाबेल ग्लैनी, ये कहती हैं कि मुझे अभी वो वक्त याद है जब ये आठ साल की थी और उस समय यह जो है पियानो जो है बजाने का इंतजार कर रही थी। तभी जो है मैंने इसको बुलाया, मीन्स इसके नाम से इसको पुकारा, लेकिन ये हिली भी नहीं। तब मुझे यह रियलाइज हुआ कि इसने लगता है कुछ सुना नहीं है। धीरे-धीरे जो इवलिन का हियरिंग लॉस होता चला जाता है, लेकिन वो किसी को बताती नहीं है, सबसे छुपा के रखती है। लेकिन जैसे ही वो ग्यारह साल की हो जाती है तो जो उनकी हेड मिस्ट्रेस रहती है वो एवलिन की माँ को बुलाकर बोलती है कि इसका हालत ख़राब होते गया है, मतलब ये सही से सुन नहीं पा रही है, आप इसको जो है स्पेशलिस्ट के पास ले जाइए। यहाँ पे जो डॉक्टर्स होते हैं ये कहते हैं कि ये जो इसका हियरिंग लॉस हुआ है यह हुआ है ग्रेजुअल नर्व डैमेज की वजह से। मतलब धीरे-धीरे जो नर्व्स हैं, मीन्स जो नसें हैं, ये डैमेज होते गई हैं और इसका जो हियरिंग लॉस है ये होता गया है।
इस पे वो कहते हैं कि इसको जो है हियरिंग एड लगाना चाहिए, जो कि एक मशीन है जो कि कानों में से लगाया जाता है। उसके बाद जो एडवाइस किया जाता है कि इसको जो है जो डीप जहाँ पर बच्चे जो कि सुनने से थे वो पढ़ा करते हैं वहाँ पर भेजने के लिए। इतना सब होने के बाद जो है इवलिन कहती है कि मानो एकदम से सभी चीज़ जो है ये ब्लैक दिखने लग गया, मतलब मानो अब कुछ है ही नहीं। यहाँ पर इवलिन जो है वो चाहती थी एक नॉर्मल लाइफ जीना और उनका इंटरेस्ट था म्यूजिक में, तो इन्होंने सोचा कि एक नॉर्मल लाइफ को जिएंगे और साथ में जो इनका इंटरेस्ट है म्यूजिक में ये इसको आगे बढ़ाएंगे। मतलब कि हियरिंग लॉस होने के बाद भी जो है ये हिम्मत नहीं हारी और इन्होंने ये ठान लिया कि इनका जिस चीज़ में इंटरेस्ट है ये इसको जारी रखेंगे। इसी तरह यह जो एक दिन देखती है एक लड़की को जाइलोफोन बजाते हुए, जैसा कि आप फोटो में देख सकते हो, तभी वो डिसाइड करती है कि वो भी इस चीज़ को बजाना सीखेंगी, बजाएंगी। लेकिन ज़्यादातर जो म्यूजिक टीचर्स थे वह इनको डिस्करेज कर दिया करते थे या बोल करके जैसे कि तुम तो सुन ही नहीं सकते हो, तुम कैसे बजा पाओगे वगैरह वगैरह। लेकिन जो परक्यूशनिस्ट रॉन फ्रॉप्स थे, परक्यूशनिस्ट का मतलब होता है जो तबला हो गया, ड्रम हो गया, ऐसे बजाते हैं, उन्होंने जो इनके पोटेंशियल को जो है पहचाना, लाइक जाना कि हाँ ये कर सकती हैं। इसके बाद जो है ये दो बड़े ड्रम्स को लेकर आते हैं जिसपे ये डिफरेंट नोट्स बजाते हैं, मतलब कि एक पे जोर से मारना, एक पे धीरे से मारना, इस तरह।
और फिर वो कहते हैं कि इसे अपने कानों से मत सुनो,
बल्कि इसको किसी और तरीके से जो है महसूस करो। इसी पर जो एवलिन रहती है वो कहती है कि ये जो ये हायर ड्रम्स है ना, यह इसको अपने कमर से ऊपर तक महसूस कर सकती है, वही जो लोअर ड्रम्स है उसको कमर से नीचे तक। इसी तरह और भी जो बॉडी पार्ट्स हो गया उससे जो है वो ड्रम्स के जो वाइब्रेशंस है इसको महसूस कर पा रही थी। इसी तरह जो है प्रैक्टिस करते करते उन्होंने अपने दिमाग को और अपने बॉडी को इस टाइप से बना लिया था कि वो जो है अब दूसरे भी साउंड जो है उनको जो है उनके वाइब्रेशन के थ्रू जो है महसूस कर पा रही थी। इसके बाद जो है वो कभी भी पीछे मुड़ के नहीं देखती है, मतलब हार नहीं मानती है, मेहनत करते जाती है। इसके बाद वह जो है यूनाइटेड किंगडम में जाती हैं यूथ ऑर्केस्ट्रा के साथ। ऑर्केस्ट्रा मतलब हो गया कि जो गाने बजाने वाले हैं उनके साथ। फिर ये जो है डिसाइड करती है कि ये जो है म्यूजिक को ही अपना लाइफ बना लेंगी। वह ऑडिशन देती है रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक जो कि है लंदन में, और वहाँ पर जो है वो जाइलोफोन बजाती हैं, जिसके बारे में हमने एकदम शुरुआत में भी पढ़ा था। तो पहले ये जो थी वो ऑर्केस्ट्रा के साथ मीन्स जो गाना बजाने वाले होते थे उनके साथ एक ग्रुप में काम किया करते थे, लेकिन धीरे धीरे जो है वो अपना सोलो परफॉर्मेंस करने लगे, मीन्स अकेले जो ये करने लग गई जब उन्हें लगा कि कॉन्फिडेंस उनके अंदर आ गया है तब। इसके बाद तीन साल के अंदर जो है ये ज़्यादातर टॉप अवार्ड जो है उसको अचीव कर लेती हैं। यहाँ पे अगर इन सब चीज़ों के लिए जो है कोई आदमी अगर कहता है कि ये एक हीरोइक अचीवमेंट है, तो वह कहते हैं कि नहीं, अगर आप जो है हार्ड वर्क करते हो और आप जान रहे हो कि आप किस दिशा में कर रहे हो, मीन्स आप क्या चाहते हो, तो आप जो इस चीज़ को पालोगे। और ऐसा ही जो है इन्होंने भी किया था और जो है इन्होंने लगभग थाउजेंड्स ऑफ इंस्ट्रूमेंट जो है उसमें मास्टरी कर ली थी और ये जो है वर्ल्ड में टॉप नंबर पर थी।
एविलिन जो ये सुन नहीं सकती हैं, लेकिन ये जो है एफर्ट्स देती हैं कि इस चीज़ को सीखने में जो प्रयास करती हैं और जो फंक्शंस करती हैं, तो वह जो है लोगों का मन पूरा मोह लेता है। यहाँ पर जो राइटर है जो कि इनसे लगभग दो घंटे तक बात कर, करते हैं, तो यहाँ पर ये बताते हैं कि ये जो है एक भी वर्ड जो है मिस नहीं करती हैं। इसके बाद जो एवेलिन है ये कहती हैं कि वहाँ पर जो कुछ लोग आपको दिख रहे हैं ना, उनके बुशी बियर्ड होने की वजह से जो है मुझे थोड़ा प्रॉब्लम हुआ, थोड़ा ट्रबल में आई। मतलब कि यहाँ पर ये बताना चाहती हैं कि ये जो है जब किसी से बात करती हैं तो ये लोगों के पूरे फेस को देखती है, सिर्फ लिप्स को नहीं, बल्कि उनके पूरे फेस को, उनके आईज, इन सबको, जिससे उसे पता चलता है उनके एक्सप्रेशन से कि आखिर लोग क्या कहना चाह रहे हैं। लेकिन उन लोगों की बुशी बियर्ड में झाड़ी जैसे दाढ़ी होने की वजह से जो है उनका लिप्स इनको नहीं दिख पा रहा था, इसलिए समझ नहीं पा रही थी सही से कि आखिर वो बोलना क्या चाह रहे हैं। इस वजह से ये कहते हैं कि उनको थोड़ा ट्रबल हुआ। इसके बाद राइटर कहते हैं कि बिना किसी गलती के जो है स्कॉटिश लिल्ट में बात कर ले रही थी, मतलब एक उस लय में, जैसे स्कॉटलैंड वाला बोलते हैं उसी तरह ये भी बोल रही थी उन्हीं के सेम लय में बिना किसी गलती के। इसी पर एवलिन कहती है कि मेरी आवाज़ साफ है और मैं सही से बोल पाती हूँ, क्योंकि जब तक मैं ग्यारह साल की थी तब तक मैं जो है सुन सकती थी, मतलब सुनते सुनते इन्होंने सीख लिया था। इसके अलावा एवलिन को फ्रेंच और बेसिक जापानीज भी आती थी, लेकिन यहाँ पर ये नहीं पता चल सका कि आखिर उन्होंने उस लैंग्वेज को किस तरीके से मैनेज करके जो है सीखा था। इसके बाद ये म्यूजिक के ऊपर कहती हैं कि जो म्यूजिक है ये मेरे बॉडी के हर पार्ट से बहता है, जैसे कि इनके स्किन हो गया, चिक बोन्स, हेयर एक्सेट्रा। यहाँ पर ये कहती है कि जब भी ये जाइलोफोन बजाती हैं तो स्टिक से जब वो बजाती है तो स्टिक से होता हुआ जो वाइब्रेशन है इनके फिंगर टिप तक जाता है, मतलब कि इनको जो है महसूस हो जाता है। इसके अलावा जब भी वो ड्रम्स बजाती तो उसके जो वाइब्रेशन है, जो साउंड है, उसको भी अपने बॉडी के थ्रू वो महसूस कर पाती। यहाँ पर ये बताती हैं कि जब भी वो किसी वुडन प्लेटफॉर्म पर जाती तो वहाँ पर अपने जूतों को वो निकाल देती, जिससे कि जो भी वो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजा रही हैं उसके वाइब्रेशंस को जो है वो अपने पैरों के थ्रू भी जो है महसूस कर पाए। ये चीज़ याद कर लीजिएगा क्योंकि एग्जाम में मेनली ये पूछ देता है, जैसे कि जब भी वो वुडन प्लेटफॉर्म पर जाती तो क्या करती या फिर वो जूते क्यों निकालती थी, इस तरीके से। अब यहाँ बताया जा रहा है कि इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था, इस वजह से जो है इनको 1991 में रॉयल फिलहार्मोनिक सोसाइटी, जो कि एक म्यूजिक सोसाइटी है, उसके द्वारा सोलोइस्ट ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला था। सोलोइस्ट मतलब होता है कि ऐसा आदमी जो कि अकेले गाना गाता है, ठीक है। इसके बाद master percussionist James Blade, percussionist का मतलब होता है जो कि तबला या फिर ड्रम बजाते हैं, वो कहते हैं कि भगवान ने भले ही इनका जो सुनने की शक्ति है उसको छीन लिया हो, लेकिन इनको बहुत ही खास चीज़ दिया है। और वो कहते हैं कि जिस चीज़ को हम लोग सुनते हैं उसको ये बहुत डीपली जो है महसूस कर पाती हैं, इसलिए जो है ये म्यूज़िक को इतने अच्छे तरीके से जो है एक्सप्रेस कर पाती हैं। इसके बाद एवलिन कहती हैं कि वो बहुत ही वर्कहॉलिक है, मतलब कि हमेशा काम में व्यस्त रहती थी। वो कहती हैं कि उनको ज़्यादा मेहनत करना पड़ता था बाकी जो क्लासिकल म्यूजिशियंस है उनके कंपेयर में, मतलब बाकी जो म्यूजिशियंस थे वो तो सुन सकते थे लेकिन ये सुन नहीं सकती थी। वो कहती है कि वह जो है रेगुलर कंसर्ट किया करती थी, उसके अलावा जो है वह जेलों में हो गया, हॉस्पिटल्स हो गया, वहाँ पर जाकर जो है फ्री कंसर्ट किया करती थी। और इसके अलावा जो बच्चे हुआ करते थे जो कि म्यूजिक सीखा करते थे उनको ये बहुत ज़्यादा जो है प्रायोरिटी देती थी, मतलब कि उनके ऊपर भी ध्यान ये दिया करती थी।
यहाँ पे बताया गया है कि Beethoven fund for deaf children जो कि एक संस्था है, जो कि डेफ बच्चों के लिए जो है फंड इकट्ठा करते हैं, उसके जो एन रिचलिन है वो बोलते हैं कि she is a shining inspiration for deaf children. मतलब कि वो एवलिन को बोलते हैं कि ये जो एक चमकती हुई इंस्पिरेशन मतलब कि प्रेरणा है डेफ बच्चों के लिए। अब अगर मैं एवलिन की बात करूँ तो वो अपनी एज के जितने भी लोग थे ना उनसे दो गुना जो है स्किल्ड या कुशल हो गए थे। मतलब कि अगर उनकी एज का कोई आदमी है जो कि म्यूजिशियन ही है तो उनसे दो गुना बेटर हो चुकी थी वो। इसी के साथ वह जो है ऑर्केस्ट्रा वाले लोग में जो गाना बजाने लोग हैं उनको सामने से टक्कर देते हुए यह दर्शाती है कि वो कितना अच्छा कर सकती हैं। और वैसा इसलिए करती हैं क्योंकि पहले के वक्त में जो है जब उन्होंने स्टार्ट किया था तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि तुम नहीं कर सकती हो, तुम तो सुन नहीं सकती हो, तुम म्यूजिक लाइन में कैसे जाओगी वगैरह वगैरह। तो वही यहाँ पर ये दर्शाती है कि ये कितना अच्छा कर सकती है, बल्कि बहुत ज़्यादा उन लोगों से भी अच्छा कर सकती हैं। और इसी तरह वह एक प्रेरणा बनी हैंडीकैप्ड मीन्स विकलांग लोगों के लिए, क्योंकि जब भी कोई लोग उनको देखता तो बोलता है कि जब आखिर ये कर सकती हैं तो आखिर मैं क्यों नहीं कर सकता। तो आप देख सकते हो कि उम्मीद जग जाता लोगों के अंदर। तो इस तरीके से इन्होंने कितने लोगों को जो है बहुत ज़्यादा प्रसन्नता दी, उनमें उम्मीद भी जगाई। तो यहाँ तक हमने जो है एवलिन ग्लेनी के बारे में पूरा देख लिया है। तो इस तरीके से ये जो पार्ट वन है ये होता है समाप्त। अब हम देखते हैं इसमें पार्ट टू। तो यहाँ पे जो पार्ट टू है इसमें आता है topic the shehnai of Bismillah Khan. तो यहाँ पर हम देखने वाले हैं बिस्मिल्लाह खान के बारे में और ये जानने वाले हैं कि आखिर ये किस तरीके से जो है शहनाई को एक ऊंचे स्थान पर ले गए। तो हाँ, देखते हैं कि इसमें हमें शुरुआत में क्या बताया गया है। तो यहाँ पे बताया गया है कि सम्राट औरंगजेब ने अपने पैलेस मीन्स महल में जो है उन्होंने पुंगी बजाने से बैन लगा दिया, मीन्स कोई भी जो है पुंगी नहीं बजाएगा। इसका रीज़न यह था कि जो पुंगी का आवाज़ था बहुत ही शार्प था और अनप्लेजेंट था, मीन्स बहुत खराब आवाज़ निकलता था। पुंगी का फोटो यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए पुंगी जो था वो एक कॉमन नेम था रीडेड नॉइस मेकर्स के लिए। रीडेड मतलब होता है जैसे जो वाइंड इंस्ट्रूमेंट होता है उसके आगे रीड लगा होता है, मतलब कि एक मटेरियल होता है जो कि वाइब्रेट करता है और साउंड निकलता है। लाइक बांसुरी जो हो गया उसके आगे आप देख सकते हो सबसे आगे वाला पार्ट, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली बताया जा रहा है कि जो पुंगी है वो एक जेनरिक मीन्स कॉमन नेम था ऐसे वाइंड इंस्ट्रूमेंट के लिए जिसके आगे रीड लगा हुआ है लेकिन उसमें से बहुत ही खराब आवाज़ निकलती है उसको बजाने पर। तो उस वक्त जो है कुछ लोग सोचते थे कि कभी ना कभी ये रिवाइव हो जाएगा, मतलब कि ये वापस यूज़ में आ जाएगा, लाइक इसको मॉडिफाई कर दे, इसको थोड़ा बदल दे। तो यहाँ पे बताया गया एक बार्बर जो कि प्रोफेशनल म्यूजिशियन के फैमिली से था, मीन्स उसके फैमिली में कोई म्यूजिशियन होगा, उसको जो है रॉयल पैलेस जो है उसमें आने की एक्सेस थी, मतलब कि उसके अंदर वो जा सकता था। तभी वो एक दिन सोचता है कि क्यों ना जो है ये पुंगी जो है इसके टोनल क्वालिटी मीन्स जो इसका आवाज़ जो है ना इसको सुधारा जाए। तो वो क्या करता है ना, एक पाइप लेता है जिसके अंदर नेचुरल हॉलो मीन्स वो नेचुरली खोखला हो, जैसे कि एक लकड़ी जो कि अंदर से खोखला हो और साथ ही पुंगी से जो है थोड़ा बड़ा और चौड़ा हो।
उसके बाद ये जो है उसमें सात होल करते और उसको बजाना शुरू करते। जब वो बजाते तो एक होल को बंद करते, दूसरे को ओपन करते, इस तरीके से। तो इस तरह जब बजाते वो तो उसमें से बहुत ही स्वीट साउंड निकलती। तो वो क्या करते, इसको ले जा करके कहाँ बजाते, तो राजमहल जो था वहाँ पर जाके इसको बजाना शुरू करते। और वहाँ के जितने भी लोग रहते हैं जब वो सुनते हैं तो बहुत ही उनको अच्छा लगता है। तो यहाँ पे ये जो इंस्ट्रूमेंट था ये मॉडिफाइड वर्जन था किसका, पुंगी का। लेकिन लोगों ने देखा कि ये बहुत ही अच्छा है पुंगी से, तो उन्होंने सोचा कि इसका कोई और नाम दिया जाए। तो उन्होंने देखा कि ये सबसे पहली बार जो है बजाया गया है शाह चैम्बर, मतलब जो सम्राट हो गए चैम्बर में, और ये एक नाई मीन्स बार्बर ने जो है बजाया है। ऐसे लोगों ने इसका क्या नाम रख दिया, तो सहनाई। देखिए तो आपको पता चला कैसे इसका नाम रखा गया। तो यहाँ पे आप फोटो देख सकते हैं सहनाई का। देखिए सहनाई जो है ना लोगों के द्वारा जो है बहुत ही शुभ माना गया, क्योंकि उसमें से बहुत अच्छा आवाज आता था। इसलिए लोगों ने क्या किया, उसको इस्तेमाल करना शुरू किया, लाइक टेम्पल्स हो गया, नॉर्थ इंडियन वेडिंग्स हो गया, वहाँ पर उसको इस्तेमाल किया करते थे। इसके साथ ही पास्ट में जो नौबत मीन्स होता है traditional assembles of nine instrument, उसमें से एक जो इंस्ट्रूमेंट था वो ये भी था, जो कि रॉयल कोर्ट जो हो गया वहाँ पर पाया जाता था। तो देखिए अभी देखा जाए तो जो ये सहनाई जो है उस समय इस्तेमाल किया जाता था टेम्पल्स और वेडिंग्स में सिर्फ। लेकिन बाद में एक व्यक्ति जो थे जिन्होंने इसको थोड़ा और हाई स्टेज पर एक क्लासिकल में सब बोल सकते हो थोड़ा प्रसिद्धि दिलाई इसको, वो थे उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, ठीक है। तो इनके वजह से क्या हुआ, तो ये और चर्चित हुआ ये सहनाई। यहाँ पे बिस्मिल्लाह खान के बारे में बताया गया है कि जब वो पाँच साल के थे तब वो गिल्ली डंडा खेल रहे थे एक पॉन्ड के पास, जो कि है डुमराव में, जो कि है बिहार में। वो वहाँ से जो है चले जाते थे बिहारजी टेम्पल में, जहाँ पर जा करके जो है वो चैत, जो कि एक भोजपुरी सॉन्ग टाइप है, उसको जो है वो वहाँ पर गाते थे। और फिर वहाँ से जो है लगभग 1.25 केजी जो है लड्डू उनको मिलता था। और ये दिया किसके द्वारा जाता था, तो वहाँ के लोकल महाराजा के द्वारा इनको दिया जाता था। अब यहाँ बताया जा रहा है कि ये तो 80 साल पुरानी बात है, मतलब इनके बचपन की, लेकिन जैसे ये बड़े हो जाते हैं तब जो है इनको हाईएस्ट सिविलियन ऑनर जो कि है भारत रत्न, वो इनको दिया जाता है। यहाँ पर पहले तो इनके बचपन की बात की जा रही है कि बिस्मिल्लाह खान जो थे वो ट्वेंटी फर्स्ट मार्च 1960 में जो है पैदा हुए थे और वो एक म्यूजिशियन फैमिली से थे जो कि बिहार में थे। उनके जो ग्रैंडफादर थे जिनका नाम था रसूल बख्श खान, वो एक सहनाई नवाज थे भोजपुर किंग्स कोर्ट में, मतलब बिहार के आप बोल सकते हो किंग के कोर्ट में सहनाई नवाज थे। इसी के साथ इनके जो पिताजी थे पैगंबर बख्श, ठीक है, वो भी जो है एक म्यूजिशियन थे जो कि सहनाई बजाते थे और उनके जो भी पूर्वज हो गए वो सब भी जो है सहनाई बजाते थे। अब यहाँ पर इनके बारे में बताया जा रहा है कि जब ये बहुत छोटे थे तभी से जो है इन्होंने अपने जीवन में जो है म्यूजिक को उतार लिया था। मतलब जब ये तीन साल के थे तब इनकी जो माँ थी इनको लेकर के इनके मामा के घर गई थी जो कि बनारस में है। तब ये वहाँ पर गए तो इन्होंने देखा कि इनके जो मामा थे वो प्रैक्टिस कर रहे थे सहनाई बजाने की, तो इनको ये बहुत अच्छा लगा। इनके मामा का नाम है मीन्स अली बख्श, जो कि विष्णु टेम्पल में जा करके, जो कि वाराणसी में ही है, वहाँ पर जा करके सहनाई बजाया करते थे। तो यहाँ पर इनको भी मतलब कि बिस्मिल्लाह खान जो है इनको भी जो है इंस्ट्रूमेंट बजाने का बहुत मन करता है। तो ये क्या किए, इसको प्रैक्टिस करना शुरू कर दिए। ये जो है जो बालाजी टेम्पल हो गया, मंगला मैया टेम्पल हो गया, या फिर जो गंगा किनारे जो है जा कर के वहाँ पर जो है एकांत में बैठ करके बहुत देर तक प्रैक्टिस किया करते थे।
और जो गंगा के बहते हुए जो पानी थे वो इनको प्रेरित करते कि ये जो है नए-नए राग जो है ये इन्वेंट करें, लाइक खुद से जो है प्रैक्टिस करते करते बनाएं। और जब ये चौदह साल के हो गए तब जो ये अपने अंकल के साथ गए इलाहाबाद म्यूजिक कॉन्फ्रेंस में, जहाँ पर जैसे ही गाना खत्म हुआ तो एक व्यक्ति जिनका नाम था उस्ताद फैय्ज़ खान, ठीक है, वो आए और इनका पीठ जो है थपथपाते हुए बोले कि हाँ इसी तरह तुम मेहनत करो और तुम जरूर कर लोगे, मीन्स जो तुम चाहते हो वो तुम्हें मिल जाएगा। उसके बाद क्या हुआ तो ऑल इंडिया रेडियो जो है लखनऊ में स्टार्ट हुआ 1938 में, और ये इनके लिए एक बहुत ही बड़ा अवसर था क्योंकि इनको मौका मिला था रेडियो पे आकर के शहनाई बजाने के लिए। और ये जो है पहले भारतीय बने जिन्होंने ग्रेट मीन्स अभिवादन किया नेशन मीन्स राष्ट्र का, वो भी अपने शहनाई को बजा करके अगस्त 15 1947 को। और उन्होंने जो है वहाँ पर राग काफ़ी बजाया था लाल किले से। वहाँ पे बहुत ही लोग थे, उन लोगों में जो है महात्मा गांधी और पंडित जवाहरलाल नेहरू जैसे भी लोग थे। जैसे ही इनका ये खत्म हुआ, जैसे ही शहनाई बजाना, उसके बाद जो है जवाहरलाल नेहरू जो है सामने आए और उन्होंने जो है एक ट्रिस्ट विथ डेस्टिनी जो है उस पर स्पीच दिया। तो इस चीज़ को याद कर लीजिएगा कि उस्ताद बिस्मिल्लाह खान के शहनाई बजाने के बाद से जो है इन्होंने मीन्स पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कौन सा स्पीच दिया, ठीक है, इसका नाम याद कर लीजिएगा। इसके बारे में थोड़ा सा बता दूं, ये जो स्पीच है ना इसके अंदर जो है इन्होंने बात किया था कि कैसे लोगों ने बहुत सेक्रीफाइस किए हैं आज़ादी के लिए, उसके बाद फ्यूचर में और क्या काम करना है, मतलब कि इन सब चीज़ों पे जो है ना इन्होंने बात किया था। तो ये था इनका ट्रिस्ट विथ डेस्टिनी, इसका नाम जो है पूरा याद ही कर लीजिएगा। तो यहाँ तक हमने इसको समझ लिया। अब आगे बताया जा रहा है कि देखिए बिस्मिल्लाह खान जो थे उन्होंने सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि विदेशों में जो है बहुत ही मेमोरेबल जो है परफॉर्मेंस दिया था। जैसे कि वो सबसे पहली बार विदेश जो गए थे वो कहाँ गए थे, तो अफगानिस्तान में गए थे। वहाँ पर वो गए थे, वहाँ के जो किंग थे, ठीक है, वो इतने ज़्यादा खुश हुए, जिनका नाम था किंग जाहिर शाह, कि उन्होंने जो है इनको पर्सियन कारपेट दिया और कुछ और भेंट जो होते हैं, यादगार चीज़ें जो होती है वो इनको दिया था। तो आप देख सकते हो कि जो दूसरे लोग थे उन लोगों को भी जो है बहुत ज़्यादा इनका जो म्यूज़िक था उससे आनंद आ रहा था। तो इसको भी उन्होंने देख लिया। इसके बाद सिर्फ ये इकलौते व्यक्ति नहीं थे जो कि इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए थे, इतना ज़्यादा प्रभावित हुए थे, बल्कि जो विजय भट्ट थे जो कि एक फिल्म डायरेक्टर थे, वो भी जो है इनके इतना ज़्यादा प्रभावित हुए इनके शहनाई प्ले से कि उन्होंने जो एक फिल्म जो है इसी इंस्ट्रूमेंट के नाम पर बना दिया जिसका नाम था गूंज उठी शहनाई। तो यहाँ पर जो ये फिल्म बहुत ज़्यादा हिट हुआ। उसके बाद एक गाना है दिल का खिलौना है टूट गया, जिसको गाया तो है लता मंगेशकर जी ने, लेकिन यहाँ पर जो इनका भी एक कॉम्पोजिशन था बिस्मिल्लाह खान जी का, ठीक है, इसमें भी बहुत ज़्यादा ये हिट हो गया। मतलब उस वक्त भी जो है इनका कॉम्पोजिशन जो था इस गाने का बहुत हिट हुआ, तो मानो इंडिया में जो है पूरा ज़्यादा ये फैल गया था। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है Bismillah Khan ventures in film music were limited to two. Venture का मतलब होता है एक ऐसा काम जिसमें रिस्क इन्वॉल्व हो। अब इस काम में रिस्क किस तरीके से इन्वॉल्व था ये तो बुक में मेंशन नहीं किया हुआ है, बट मैं गेस कर सकता हूँ कि लाइक इन्होंने भी जो है फ़िल्म इंडस्ट्री में गाना अपना दिया था तो एकदम नया था, तो जो भी नया चीज़ किया जाता है उसमें रिस्क इन्वॉल्व हल्का रहता है। लाइक ज़्यादा भी अगर आप सक्सेस हो जाते हो तो कुछ लोग को ईर्ष्या होने लग जाता है। या फिर हो सकता है कि फ़िल्म इंडस्ट्री में जो है अपना गाना जो है ये एकदम नया नया पर दे रहे थे, तो हो सकता है कि नए नए चीज़ में थोड़ा रिस्क इन्वॉल्व रहता है, इसलिए यहाँ पर वेंचर लिखा है। मतलब यहाँ पर डिटेल में लिखा नहीं गया, मैंने बस गेस किया है, ठीक है। और मैं बताया जा रहा है कि इनके जो गाने थे ये दो फ़िल्म के अंदर थे, जो कि है विजय भट्ट की गूंज उठी सहनाई में और दूसरा है विक्रम श्रीनिवास की कन्नडा वेंचर। वेंचर मतलब हो गया कि ये भी हो सकता है कि न्यू इंडस्ट्री हो, इसलिए लिखा गया है, जिसमें रिस्क इन्वॉल्व रहता है नए नए चीज़ में। तो सनोधी अपर्णा, तो इन दोनों में इनके गाने थे, तो इसको यहाँ पर देख लिया हमने। इसी पे जो बिस्मिल्लाह खान ये बोलते हैं कि मैं इस बनावटी और इस आकर्षक वाली मतलब जो फ़िल्मी दुनिया है इसके अंदर दोबारा नहीं आना चाहता, नहीं आ सकता। मतलब इस चीज़ को मना करते हैं कि वो उसमें हम नहीं जाएँगे। तो यहाँ तक हमने देख लिया। इसके बाद बताया गया है कि इनको बहुत सारे अवार्ड्स मिले, यहाँ तक कि ये पहले इंडियन बने जो कि लिंकन सेंट्रल हॉल जो कि यूएसए है वहाँ पर गए थे परफॉर्म करने के लिए। तो हाँ, बहुत बड़ी अचीवमेंट है ये भी। इसके साथ जो है ये गए थे वर्ल्ड एक्सपोजिशन इन मॉन्ट्रियल, जो कि एक्सपोजिशन मतलब एग्जीबिशन टाइप से आप कह सकते हो। तो मॉन्ट्रियल जो ये कनाडा में है। उसके बाद ये गए थे कैनेस आर्ट फेस्टिवल, जैसे कि आप मानो तो ये सारे एग्जीबिशंस की बात की जा रही है। तो ये जो कैनेस है ये है आपका फ्रांस में। उसके बाद ये गए थे ओसाका ट्रेड फेयर, ओसाका जो है आपका जापान में। इसके साथ ही तेहरान का एक ऑडिटोरियम, जिसको सिंपल में आप हॉल भी कह सकते हो, उसका जो नाम था वो इनके नाम पर था, जो कि है तहर मॉस्क्यू उस्ताद बिस्मिल्लाह खान। तो हाँ, ये भी आप देख सकते हो एक बहुत ही बड़ी बात है। तो हाँ, इसमें आप देख सकते हो कि ये जो है इंडिया के बाद भी जो है और भी बहुत सारे देशों में गए थे, जिनका नाम हमने एकदम शुरू से देख लिया है कौन कौन से थे। हो सके तो कुछ याद कर लीजिएगा। इनको जो है नेशनल अवार्ड जैसे कि पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण जो है ये भी मिले थे। इसके साथ ही इंडिया का जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है जो कि ये भारत रत्न, वो भी इनको मिला था 2001 में। इन्होंने कहा था कि अपने बच्चों को जो है म्यूजिक पढ़ाइए, क्योंकि ये जो है हिंदुस्तान का रिचेस्ट ट्रेडिशन है, मीन्स बोल सकते हो धनी बहुत बड़ा जो है ट्रेडिशन है। अब देखिए वेस्ट से मीन्स बाहर जो देश है उनसे भी जो है लोग यहाँ पर आते हैं म्यूजिक सीखने के लिए, तो बोलते हैं कि म्यूजिक बच्चों को सिखाने के लिए, मतलब इस चीज़ पे जोर डालते हैं। बिस्मिल्लाह खान जो थे वो लगभग दुनिया में हर जगह ट्रैवल कर चुके थे। एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा कि इनको लोग जो है खान साहब करके बुलाते थे। ये चाहे कहीं पर भी चले जाए, लेकिन इनको जो है दो ही जगह प्रिय थे, जो कि है बनारस और डुमराव। इसके बाद एक इंटरेस्टिंग सी बात बताई गई है कि एक जो स्टूडेंट था वो चाहता था कि जो बिस्मिल्लाह खान है वो यूएसए में आकर के जो सहनाई स्कूल है उसको हेड करें। उसने कहा कि वो वहाँ पर एक ऐसा एटमॉस्फेयर बना देगा जिससे उनको लगेगा कि वो बनारस में ही है। लाइक वो बोला कि मैं टेम्पल जो है वहाँ पर बनवा दूंगा जिससे आपको लगेगा कि आप बनारस में हैं। तो इस चीज़ में जो बिस्मिल्लाह खान रहते हैं वो बोलते हैं कि अच्छा तुम टेम्पल बना दोगे, लेकिन क्या तुम जो गंगा है क्या उसको भी तुम यहाँ पर ला पाओगे? तो इस तरीके से मतलब वो बोलना चाहते हैं कि उनको सबसे ज़्यादा प्रिय कौन है, तो गंगा नदी जो है वो प्रिय है, क्योंकि वहाँ पर बैठ करके वो घंटों जो है पहले प्रयास किया करते थे। तो इस बात को वो कहते हैं। वो कहते हैं कि वो जो है चाहे कहीं पर भी विदेश में चले जाएं, लेकिन हमेशा इच्छा रखते हैं कि कब जो है वो वापस हिंदुस्तान जाएंगे, क्योंकि उनका जो है डुमराव जो गया, बनारस जो गया और जो गंगा नदी है उससे बहुत ज़्यादा लगाव था।
एक बार जो इनसे पूछा जाता है कि जब पार्टीशन हुआ, मैं जब इंडिया पाकिस्तान अलग हुआ, तो क्या आप और आपके फैमिली ने ये सोचा नहीं पाकिस्तान जाने का? तो यहाँ पर बिस्मिल्लाह खान जो है ये कहते हैं कि गॉड फॉरबिड मी, अल्लाह मुझे माफ़ करे, बनारस छोड़ना कभी नहीं। मैं पाकिस्तान एक बार गया था, बट सिर्फ ये कहने के लिए कि मैं पाकिस्तान गया हुआ हूँ। और वो कहते हैं कि वहाँ पर जो है वो सिर्फ एक घंटे रुके। फिर उन्होंने कहा कि मैं जो हूँ पाकिस्तानीज को नमस्कार और भारतीयों को सलाम वालेकुम जो है कहा। उसके बाद जो है वो थोड़ा सा हंसे। इसके बाद कहा जाता है कि जो उस्ताद बिस्मिल्लाह खान है ये परफेक्ट एग्जाम्पल है rich culture heritage of India के। मतलब कि कल्चर हेरिटेज मतलब होता है कि जो पास्ट की चीज़ों को भी जो है मानते हो, लाइक ट्रेडिशन, रिचुअल्स, इन सब चीज़ को उसको भी आगे फॉलो करते हो। ठीक है, तो यही यहाँ पे बताया जाए जैसे कि इन्होंने म्यूजिक को किया। उसके बाद वो कहते हैं कि उनके जैसा कोई भी मुस्लिम जो है वो नेचुरली मीन्स प्राकृतिक रूप से या फिर आप कहो नॉर्मल वे में जो है आराम से जा करके काशी विश्वनाथ टेम्पल में जो है हर सुबह शहनाई बजा सकता है। तो ये था पूरा इस चैप्टर में, हमने पार्ट वन और पार्ट टू भी देख लिया।
तो इस तरह एक बड़ा चैप्टर खत्म होता है। अब आते हैं चैप्टर थ्री पर जो है द लिटिल गर्ल।
इसके अंदर हमें एक छोटी सी बच्ची जिसका नाम रहता है केजिया, उसके बारे में बताया गया है कि वो जो छोटी सी बच्ची रहती है वो अपने पिता से बहुत ज़्यादा डरती है, क्योंकि उसके जो पिता रहते हैं वो हर वक्त सीरियस मूड में रहते हैं और बहुत ही स्ट्रिक्ट रहते हैं। लेकिन एक वक्त जो है उसका ये जो डर रहता है अपने पिता के प्रति, ये जो है प्यार में बदल जाता है। तो आखिर ऐसा क्या होता है और ये डर कैसे प्यार में बदल जाता है उसके बारे में हमें इसमें बताया गया है। तो चलिए चैप्टर को जो है स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि केजिया के लिए उसके जो पिता थे वो एक डर का रूप थे, मतलब जिससे जो है वो डरा करती थी और इस वजह से वो अपने पिता को अवॉइड करती, मतलब उनसे दूर रहती थी, उनसे बचकर रहा करती थी। जब भी सुबह उसके पिता जाया करते थे ऑफिस, तो वो जो है केजिया के पास आकर के उसे जो एक कैजुअल किस करते थे, मतलब एक नॉर्मल सा जो है किस करते थे और फिर जाने लग जाते थे। इसी पर केजिया जो है अपने पिता को बोलती थी गुड बाय फादर। और जैसे ही उसके पिता जाने लग जाते हैं, मतलब कि वो जब गाड़ी से जाते हैं और गाड़ी का आवाज़ जैसे जैसे धीमा होता ना, मतलब ये गाड़ी जैसे जैसे घर से दूर जाने लग जाती है, वैसे वैसे जो है केजिया को बहुत ज़्यादा रिलीफ, मतलब कि राहत जो है महसूस होता था। शाम के वक्त में केजिया के पिता जो रहते थे वो वापस अपने घर पर आते थे। उस समय केजिया जो है वो एक सीढ़ी के पास खड़े होकर के अपने पिता की जो तेज आवाज़ रहती है उसको सुन रही होती है। उसके पिता कहते हैं कि मेरी जो चाय है उसको ड्राइंग रूम में लेकर आओ, क्या मेरा जो पेपर है वो अभी तक नहीं आया? फिर वो कहते हैं मदर, देखो यहाँ पे इस पूरे चैप्टर में जो मदर वर्ड है ये केजिया की माँ के लिए कहा जा रहा है। तो वो कहते हैं कि केजिया की माँ जाइए और देखिए कि जो मेरा न्यूज़पेपर है वो बाहर तो नहीं है और मेरे चप्पल जो है वो लेते आइएगा। इसी बीच जो केजिया की माँ रहती है वो कहती है कि केजिया अगर तुम एक अच्छी बच्ची हो तो नीचे आ करके अपने पिता के शूज़ को निकाल दो। अब केजिया जो है एकदम डरी हुई रहती है, वो धीरे धीरे नीचे आती है। उसके पिता जो रहते हैं वो चश्मा पहने हुए रहते हैं और उसकी तरफ देखते हैं तो उसको और ज़्यादा डर लगता है कि कहीं वो गुस्सा वगैरह तो नहीं ना है। वो नीचे आती है, अपने पिता के शूज़ को निकाल रही होती है तो उसके पिता पूछते हैं कि क्या तुम आज एक अच्छी बच्ची बनकर रही? तो जो केजिया है वो बहुत रुक रुक कर बोलती है कि मुझे नहीं पता। तभी उसके पिता बोलते हैं कि तुम्हें नहीं पता, और फिर वो बोलते हैं कि अगर तुम इसी तरीके से रुक रुक कर बोलोगी तो तुम्हारी माँ को तुम्हें जो है डॉक्टर के पास ले जाना होगा।
तो बात तो ये था कि वैसे केजिया कभी रुक रुक कर बोलती नहीं थी, लेकिन उसको अपने पिता से बहुत ज़्यादा डर लगता था, इस वजह से वो सही से बोल नहीं पा रही थी। उसके बाद उसके पिता बोलते हैं कि आखिर क्या बात है, तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो? तो केजिया के इस घबराहट को और डर को देखते हुए केजिया के जो पिता है वो केजिया की माँ से कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि आप इसे ये सिखाओ कि ये जो है कभी सुसाइड जैसे कदम ना उठाए। फिर केजिया के पिता जो है केजिया को कहते हैं, केजिया ये लो टी कप, मतलब चाय का प्याला, और इसको ले जा करके सावधानी से टेबल पर रख दो। इसके बाद यहाँ बताया गया है कि केजिया कहती है कि उसके लिए उसके पिता को देखना मतलब कि एक दानव जो है उसकी कल्पना करना उसको देखने के बराबर था। मतलब कि यहाँ पर वो जो अपने पिता से इतना ज़्यादा डरती थी इसलिए ऐसा ही कह रही है। फिर एक बार संडे के दिन जो केजिया की दादी रहती है वो दोपहर के वक्त में केजिया को बुलाती है और बोलती है कि जा करके अपने माता पिता से कुछ अच्छी अच्छी बातें करो। जब केजिया जाती है अपने माता पिता के पास तो वो देखती है कि उसकी जो माँ है वो कुछ पढ़ रही होती है, वही जो उसके पिता रहते हैं वो आराम से अपने मुंह पर जो है एक रुमाल रखे हुए, अपने पैर को एक तकिया के ऊपर रखे हुए जो है सो रहे होते हैं। इसलिए केजिया जो है वहां पर जो स्टूल रहता है उसी पर बैठ जाती है और अपने पिता की तरफ जो है देखने जाती है। जैसे ही केजिया के पिता जो है सो करके उठते हैं तो वो केजिया को देख करके बोलते हैं कि केजिया इस तरीके से मत देखो, लग रहा है जैसे मानो कोई एक छोटा सा ब्राउन आउल जो है वो मेरी तरफ देख रहा हो। तो केजिया जो है फिर अपने माता पिता से उस दिन बात नहीं कर पाती है। अब एक दिन जो केजिया के ग्रैंड मदर रहती है वो केजिया को बोलती है कि तुम्हारे पिता का जो है नेक्स्ट वीक बर्थडे है, इसलिए तुम जो है उन्हें एक पिन कुशन दो येलो सिल्क का। देखो नॉर्मली जो पिन कुशन है ना इसका मतलब होता है कि ऐसा छोटा सा तकिया जिसके अंदर जो है पिन को घुसा करके रखा जाता है। तो केजिया जो है बहुत ही मेहनत से जो कॉटन क्लॉथ रहता है उसको तीन साइड से सिल देती है। अब यहाँ पर हो सकता है कि उसको जो है येलो सिल्क क्लॉथ ना मिला इसलिए वो कॉटन क्लॉथ इस्तेमाल कर रही है। तो जब वो तीन साइड से सिल देती है तो अब उसके दिमाग में क्वेश्चन आता है कि इसके अंदर आखिर भरे तो भरे क्या। तो वो जो है अपने ग्रैंड मदर को ढूंढती है, तो जो ग्रैंड मदर रहती है वो रहती है गार्डन में, इसलिए वो जो है अपनी माँ के रूम में चली जाती है। जब अपने माँ के रूम में जाती है तो वो टेबल पर जो है बहुत ही ज़्यादा मतलब पेपर्स को देखती है। तो वो उन पेपर्स को जो है लेकर के छोटे-छोटे टुकड़ों में जो है फाड़ करके उस तकिए के अंदर डाल करके जो चौथा साइड रहता है उसको भी सिल देती है। अब देखो यहाँ पर आता है ट्विस्ट। ये जो केजिया ने जिस पेपर को इस्तेमाल किया था, ये जो पेपर्स थे ये इसके पिता के थे। अब जैसे ही रात होती है तो एकदम शोरगुल जो है पूरे घर में मच जाता है। जो केजिया के पिता रहते हैं उन्होंने जो है पोर्ट अथॉरिटी के जो पेपर्स पे लिखा था स्पीच, वो पेपर्स ही गायब थे। इसी वजह से जो पूरे रूम्स थे उनके अंदर पेपर जो है ढूंढे जा रहे थे, जो सर्वेंट्स थे उनसे पूछा जा रहा था। और आखिरकार जो केजिया की माँ रहती है वो केजिया के रूम में आकर के बोलती है कि क्या तुमने तो उन पेपर्स को नहीं देखा जो हमारे रूम में टेबल पर रखे हुए थे। अब केजिया कहती है कि हाँ मैंने देखा है, मैंने जो है उनको फाड़ दिया है जिससे कि मैं जो है एक सरप्राइज जो है ये बना सकूँ। इसी पर केजिया की माँ जो है गुस्सा करके केजिया को बोलती है कि तुम जल्दी से नीचे डाइनिंग रूम में आओ। अब जो है केजिया के पिता उसे बोलते हैं केजिया क्या तुमने ये किया है? तो केजिया जो है रुक रुक कर जो है धीरे से बोलती है नहीं। तभी जो है केजिया के पिता केजिया को माँ को बोलते हैं कि जाइए आप इसके रूम में जा कर के देखिए, जो पेपर्स जो है फटे हुए उनको लेकर के आइए।
केजिया बहुत ज़्यादा रो रही थी, इसलिए वो जो है कुछ एक्सप्लेन नहीं कर पा रही थी कि आखिर उसने पेपर्स क्यों फाड़े थे। वो एक अंधेरे रूम में रहती है जहाँ पर जो है इवनिंग लाइट आ रहा होता है थोड़ा बहुत, जिससे जो है फर्श पर कुछ पैटर्न्स बन रहे होते हैं, उसी को वो देख रही होती है। कुछ ही देर बाद केजिया के फादर जो है हाथ में एक छड़ी लेकर के आते हैं और केजिया को बोलते हैं कि तुम अपना हाथ जो है उसको बाहर निकालो। केजिया बहुत डर जाती है, वो जो है बिस्तर के नीचे छुपने की कोशिश करती है, लेकिन वो जो उसको बाहर निकाल लेते हैं और बोलते हैं कि अपने हाथ को बाहर निकालो। फिर वो कहते हैं कि तुम्हें मार पड़नी ही चाहिए जिससे तुम्हें ये पता चल सके कि बाद में तुम उन चीज़ों को कभी ना छुओ जो तुम्हारी ना हो। उसके बाद जो है तभी केजिया बोलती है कि ये जो है आपके बर्थडे के लिए था, बट उसी वक्त जो है उसको हाथ पर छड़ी से जो है मार पड़ जाती है। कुछ ही घंटों के बाद जो केजिया की दादी रहती है वो आती है उसके पास और उसे एक शॉल में लपेट लेती हैं और अपने रॉकिंग चेयर पर लेकर चली जाती हैं। रॉकिंग चेयर मतलब जो आराम से मूव करता रहता है वैसा चेयर। वहाँ पर जो है केजिया अपनी दादी से पूछती है कि आखिर भगवान ने फादर्स को क्यों बनाया है, मतलब ये जो पापा लोग होते हैं इन्हें भगवान ने क्यों बनाया। तभी केजिया की दादी उसको एक साफ रुमाल देते हुए बोलती है कि इससे अपने नाक को साफ कर लो और जा कर के तुम सो जाओ, अगले दिन तक जो है तुम सब कुछ भूल जाओगी। फिर दादी कहती है कि मैंने तुम्हारे पिता को समझाने की कोशिश की थी, लेकिन अभी वो इतने ज़्यादा नाराज़ है कि वो कुछ सुनना ही नहीं चाहते हैं। उसके बाद जो केजिया की दादी रहती है वो केजिया को सुला देती हैं। लेकिन देखो केजिया जो है वो कभी भी इस बात को नहीं भूल पाती है किस तरीके से उसके पिता ने उसको मारा था। इसलिए जब भी वो अपने पिता के सामने आसपास होती तो वो क्या करती कि अपने जो हाथ रहते हैं उसको जो है पीछे छुपा लेती और उसी वक्त उसके जो गाल हैं उसके ऊपर एक रेड कलर आ जाता, मानो कि थोड़ा डर के मारे जो है उसको रेड उसका पूरा गाल जो है लाल होने लग जाता था। अब मैं यहाँ पर जो है केजिया के पड़ोसी के बारे में बताया गया है जिनका नाम रहता है मैकडोनाल्ड, जो कि केजिया के जस्ट घर के बगल में ही रहते हैं। मैकडोनाल्ड के फाइव चिल्ड्रंस थे। यहाँ पर जो केजिया रहती है वो फेंस, जैसे कि आप देख सकते हो बीच में फेंस बना हुआ है, इससे देख रही होती है उन सभी लोगों को। तो वो देखती है कि जो मैकडोनाल्ड रहते हैं वो एक छोटी सी बच्ची जिसका नाम रहता है माओ, उसको अपने कंधे पे बैठाए हुए रहते हैं। दो छोटी छोटी और लड़कियां रहती हैं जो कि मैकडोनाल्ड के जो पॉकेट्स होते हैं कोट के, उनके पास जो है रहती हैं और जो है यहाँ वहाँ जो है फ्लावर जो रहता है उसके पास घूम रही होती है। और सभी बच्चे जो रहते हैं वो सभी बहुत ही खुश रहते हैं, हंस रहे होते हैं। बीच में केजिया देखती है कि जो दो लड़के रहते हैं ना, वो जो पाइप रहता है उससे पानी अपने पिता पे छिड़क देते हैं और उसके जो पिता रहते हैं वो हंसते हंसते जो है उन बच्चों को पकड़ने का प्रयास करते हैं। फिर जो केजिया है ना वो अपने पिता को देख करके और इन पांच बच्चों के पिता को देख करके यह डिसाइड कर लेती है कि पिता भी अनेक प्रकार के होते हैं, मतलब ऐसा ये मान लेती है। अब देखो एक दिन क्या होता है कि जो केजिया की माँ रहती है उनका तबीयत खराब हो जाता है और इस वजह से केजिया की माँ और जो उसकी ग्रैंड मदर रहती है दादी, वो दोनों ही चले जाते हैं हॉस्पिटल में। अब केजिया जो है घर पर अकेले हो जाती है अपने कुक जिसका नाम होता है एलाइस। तो दिन के वक्त में तो सब कुछ सही रहता है, लेकिन जैसे ही रात होती है और जब एलाइस जो है केजिया को ले जाकर के उसके बिस्तर पे लिटाती है तो केजिया बोलती है कि क्या करूंगी मैं जब मुझे बुरे सपने आए तो। और फिर केजिया बोलती है कि मुझे अक्सर बुरे सपने आते हैं, तब मेरी जो दादी है वो मुझे अपने साथ ले जाकर के अपने बिस्तर पर सुला लेती हैं, क्योंकि मैं जो हूँ अंधेरे में नहीं रह पाती हूँ, मुझे आवाज़ें सुनाई देने लग जाती हैं।
तभी एलाइस जो है केजिया के सॉक्स को उतारते हुए बोलती है कि तुम जा करके सो जाओ और हाँ चिल्ला करके अपने पिता को उठा मत देना। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है पुअर पा, पुअर मतलब यहाँ पर गरीब नहीं बताया जा रहा है, इसका मतलब बेचारा, क्योंकि इनके पिता जो है दिन भर काम करते हैं इसलिए वो थक जाते हैं, इसलिए यहाँ पे बोला जा रहा है पुअर पा मतलब अपने बेचारे पिता को उठा मत देना। केजिया जो है वो सो तो जाती है लेकिन उसे वापस से वही पुराना डरावना सपना आता है जिसमें वो देखती है कि उसके पीछे एक बच्चा में से कसाई जो है वो चाकू और रोप लेकर आ रहा है। वो जो है हिल नहीं पाती है, वो एकदम डर करके जो है ग्रैंडमा ग्रैंडमा चिल्लाने लग जाती है और वो एकदम से जो है कांपते हुए उठती है और देखती है कि उसके पिता रहते हैं वो बेड के पास जो है हाथों में कैंडल लिए हुए खड़े रहते हैं। केजिया के पिता जो है उसे पूछते हैं कि आखिर तुम इतनी डरी हुई क्यों हो, मतलब क्या बात है। तो केजिया जो है बोलती है एकदम डरते डरते कि एक बच्चा था, एक नाइफ था, और फिर वो बोलते हैं कि मुझे जो है ग्रैनी चाहिए। देखो यहाँ पर जो ग्रैनी है इसका मीनिंग है ग्रैंड मदर, ठीक है। तो वो बोलते हैं कि मुझे दादी चाहिए। अब केजिया के पिता क्या करते हैं, कैंडल को बुझा देते हैं और नीचे बैठ जाते हैं। फिर वो केजिया को अपने बाहों में उठा करके उसे अपने बेडरूम में ले जाते हैं, जहाँ पर उनका न्यूज़पेपर उनके बेड पर पड़ा हुआ रहता है। वह उस न्यूज़पेपर को हटा देते हैं और वहाँ पर जो है केजिया को सुला करके उसे सही से ढक देते हैं, जैसे कि कंबल वगैरह से, और वो केजिया के बगल में सो जाते हैं। केजिया भी आधी नींद में रहती है, तभी उसको ऐसा लगता है मानो चारों तरफ जो है बच्चा स्माइल कर रहा हो। वह अपने पिता के और पास में आ जाती है और उनके बाहों के नीचे अपना सिर रख लेती है और उनके शर्ट को जो है टाइटली पकड़ लेती है। तभी उसके पिता बोलते हैं कि केजिया अगर तुम्हें डर लग रहा है तो तुम जो है अपने पैरों को मेरे पैर से जो है रब करके उन्हें थोड़ा गर्म कर लो, जिससे तुम्हें जो है थोड़ा अच्छा फील होगा। और ये कहने के बाद केजिया के पिता जो कि बहुत ही थके हुए रहते हैं वापस से केजिया के पास सो जाते हैं। अब केजिया ये सोचती है कि उसके पिता की देखभाल करने के लिए कोई भी नहीं है, क्योंकि उसके पिता को ही जो है सबकी देखभाल करनी पड़ती है और इसलिए वो जो है जॉब करने जाते हैं, इतनी कड़ी मेहनत करते हैं। फिर केजिया ये भी महसूस करती है कि जो उसके पिता का शरीर था वो उसकी दादी के शरीर के मुकाबले जो है थोड़ा सख्त था, थोड़ा हार्ड था, लेकिन फिर भी जो है केजिया को ये हार्डनेस जो था ये बहुत अच्छा लग रहा था। वो ये सोचती है कि उसके पिता को हर दिन जो है काम पर जाना पड़ जाता है, इसलिए वो इतना ज़्यादा थक जाते हैं कि वो जो है मिस्टर मैकडोनाल्ड की तरह नहीं बन पाते हैं। मतलब कि इतना ज़्यादा उनके पास काम रहता है कि वो थक जाते हैं और इस वजह से वह जो है केजिया के साथ टाइम स्पेंड नहीं कर पाते हैं और मैकडोनाल्ड की तरह जो है केजिया के साथ खेल नहीं पाते हैं। फिर केजिया ये सोचती है कि उसने जो है उसके पिता के लिखे हुए जो राइटिंग्स थे, मतलब कि जो उसके पिता ने स्पीच तैयार किया था उसको उसने फाड़ दिया, और ये सोचते हुए वह जो है थोड़ी सी हिलती है आ भरते हुए। तभी उसके पिता बोलते हैं कि क्या बात है, क्या तुम्हें कोई दूसरा सपना आया? तभी केजिया बोलती है ओह मेरा जो सिर है वो आपके दिल के पास है, इसलिए मैं उसकी धड़कन को सुन पा रही हूँ। और फिर वह कहती है कि आपका कितना बड़ा दिल है मेरे प्रिय पिताजी। और इसके बाद जो है वो सो जाती है। अब देखो यहाँ पे चैप्टर होता है खत्म, और चैप्टर के लास्ट में आप देख सकते हो कि जो बच्ची है उसको अपने पिता से जो है प्रेम हो गया है। पहले वही अपने पिता से वो बहुत डरती थी, लेकिन अब उसे अपने पिता से बहुत लगाव हो गया है। तो एट लास्ट इस चैप्टर के मोरल को देखें या फिर हम लोग देखें कि इस चैप्टर के द्वारा हमें क्या बताया गया है, तो हमें यहाँ पे पता चलता है कि जितने भी बच्चे हैं उनके जो पेरेंट्स होते हैं उनमें से कुछ बच्चों के जो पेरेंट्स होते हैं वो थोड़ा ज़्यादा सीरियस या ज़्यादा गुस्से वाले होते हैं, कुछ के थोड़े कम सीरियस या कम गुस्से वाले होते हैं। तो देखो ये सब गुस्सा या फिर जो सीरियसनेस होता है ये सब जो है डिपेंड करता है सिचुएशन पे, उनके वर्कलोड पे।
लाइक देखो कुछ बच्चे के पिता के ऊपर ज़्यादा वर्कलोड होता है, इस वजह से वो थोड़ा ज़्यादा सीरियस रहते हैं, गुस्से में रहते हैं और इस वजह से वो अपने बच्चों के साथ जो है ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर पाते हैं। वही जिस बच्चे के पिता के पास थोड़ा कम लोड होता है तो वो अपने बच्चे के साथ थोड़ा ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं और खेलते कूदते हैं। तो एक लास्ट हम लोग पूरा देखें ना तो जितने भी पेरेंट्स होते हैं ना बच्चों के, वो अपने बच्चों से प्यार तो बहुत करते हैं और चाहते भी हैं कि अपने बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करें, उनको वक्त दें, उनके साथ खेले कूदें, बट उनका सिचुएशन ही ऐसा होता है, उनके ऊपर इतना ज़्यादा वर्कलोड ही होता है कि वो ऐसा कर नहीं पाते हैं। अब अगर हम लोग ये देखते हैं कि कोई बच्चा जो है गलती करता है कोई, तो उसके जो पेरेंट्स होते हैं वो गुस्सा करते हैं या फिर उसको पनिश करते हैं। तो ये जो गुस्सा करना या फिर जो पनिशमेंट देना जो है वो इसलिए ऐसा करते हैं ताकि उनका बच्चा जो है समझ सके कि उसने जो किया है वो गलत किया है और फ्यूचर में वो जो है कभी ये गलती ना कर सके। तो सिंपली देखा जाए तो वो लोग ऐसा इसलिए करते हैं ताकि बच्चा जो है डिसिप्लिन में रह सके और फ्यूचर में एक अच्छा इंसान बने। तो सिंपली अगर देखा जाए तो कुछ बच्चों के जो पेरेंट्स होते हैं वो थोड़ा ज़्यादा गुस्से में होते हैं या फिर ज़्यादा सीरियस होते हैं। वहीं कुछ बच्चों के पेरेंट्स थोड़ा कम गुस्से में या थोड़ा कम सीरियस होते हैं और ये होता है उनके वर्कलोड या फिर किसी सिचुएशन की वजह से। तो इस चैप्टर में बताया गया है कि जिन बच्चों के पेरेंट्स ज़्यादा गुस्से में रहते हैं या फिर ज़्यादा सीरियस होते हैं और अपने बच्चों के साथ टाइम स्पेंड नहीं कर पाते हैं, तो इसका ये मतलब नहीं कि वो अपने बच्चों से प्यार नहीं करते हैं। वो तो बस अपने प्यार को व्यक्त नहीं कर पाते क्योंकि उनका सिचुएशन ही ऐसा होता है कि उनको वक्त ही नहीं मिल पाता है कि वो जो अपने बच्चों के साथ खेल कूद सकें या फिर उनके साथ वक्त जो है बिता पाएँ। तो सिंपली कहें तो जितने भी पेरेंट्स होते हैं सभी अपने बच्चों से बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं।
तो हमने तीन चैप्टर खत्म कर दिए, अब आते हैं चौथा चैप्टर पे जो है अ ट्रूली ब्यूटीफुल माइंड।
ये जो पूरा चैप्टर है इसके अंदर हम लोग एल्बर्ट आइंस्टाइन के बारे में पढ़ने वाले हैं। चैप्टर के स्टार्ट करने से पहले हमसे कहा गया है कि जब हम लोग वर्ड जीनियस को सुनते हैं तो हम क्या सोचते हैं कि आखिर कौन है जीनियस और आखिर एक जीनियस के अंदर कौन-कौन सी खूबियां होती हैं। तो इसी पे कहा जा रहा है कि एक जवान व्यक्ति जो कि जर्मनी में रहते थे वो जो है सौ साल पहले इस दुनिया को आंधी के रफ्तार से आगे की ओर लेकर गए थे। यहाँ पर कहने का मतलब हुआ कि कुछ नए कॉन्सेप्ट्स को लाना, जैसे कि ये जो व्यक्ति थे इन्होंने साइंस में नए नए कॉन्सेप्ट्स को बताया। जो यहाँ पे फोर ग्राउंड ब्रेकिंग पेपर्स थे, जिसे आप कहते थे कि बहुत बड़े मुद्दे थे और जिससे दुनिया में बहुत कुछ बदल गया, बहुत सारे साइंटिस्ट को नए नए चीज़ जानने को मिले। उनमें से जो पहला जो था वो था लाइट के बारे में मैंने बताया। दूसरा हो गया मोशन ऑफ पार्टिकल्स, जैसे कि एटम हो गया, ठीक है, फिर उसके अंदर और भी सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं जिसको आप आगे पढ़ेंगे। तीसरा इलेक्ट्रोडायनेमिक्स ऑफ मूविंग बॉडी, जिसके अंदर इलेक्ट्रिक करंट, मैग्नेटिक फील्ड और भी कुछ टॉपिक्स आते हैं, वो भी आपको हायर क्लास में पढ़ना है। और चौथा है एनर्जी, तो इन सब के बारे में उन्होंने बताया था। और जैसे जैसे आप जो है हायर क्लास में जाओगे तो आप भी इनके बारे में पढ़ोगे। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि इनका जो ये वर्क था, जो भी मतलब इन्होंने चीज़ों के पता लगाया था, लाइट हो गया, मौसम पार्टिकल्स और भी चीज़ों के बारे में, तो ये जो वर्क था ये साइंटिफिक जर्नल, साइंटिफिक जर्नल का मतलब हुआ है जिसके अंदर साइंस का कोई भी अगर नया रिसर्च होता है तो वो सब लिखा जाता है। तो उसमें जब इन्होंने अपने वर्क को लिखा तो वो बहुत ही कम पेजेस में मतलब हो गया, मतलब कि इनका पूरा कंप्लीट हो गया। तो ये कम पेजेस में इनका वर्क तो आ गया, बट ये जो कुछ पेजेस थे इन्होंने जो है लोगों के अंडरस्टैंडिंग को बदल दिया। उनका जो अंडरस्टैंडिंग था स्पेस को लेकर के, टाइम को लेकर के और एंटायर कॉस्मोस, मतलब ये जो पूरा यूनिवर्स को लेकर के, उसको पूरा बदल दिया।
और तभी से जो आइंस्टाइन का नाम है वह सिनोनिम बन गया किसी जीनियस के लिए। मतलब कि अगर मान लेता हूँ कि कोई लड़का या लड़की है, उसको हम लोग बोलते हैं कि यार उसका दिमाग आइंस्टाइन की तरह है, तो सिंपली हम ये कहना चाहते हैं कि वो लड़का या लड़की कैसा है, तो जीनियस है। अब एक चीज आप ध्यान दो, यहाँ पर लिखा गया है कि आइंस्टाइन के मरने के 50 साल बाद भी, मतलब कि ये जो चैप्टर है ये आइंस्टाइन के मरने के लगभग 50 साल बाद लिखा गया है और उस वक्त की बात की जा रही है कि उस समय भी जो है अल्बर्ट आइंस्टाइन एक जीनियस है, यह बात जो है बरकरार है। अभी अगर मैं कहूँ तो अभी तक जो है आइंस्टाइन के मरने से लगभग पैंसठ साल से ऊपर हो गए हैं और अभी भी आइंस्टाइन एक जो है जीनियस है, यह बात जो है बरकरार है। मतलब कि यहाँ पे पचास साल से लिखा गया है क्योंकि बुक उस वक्त में लिखा गया था जिस वक्त आइंस्टाइन जो है उनके मरने का पचास साल पूरा हुआ था, मतलब लगभग 2005 के करीब में। तो इसको भी हमने समझ लिया। अब यहाँ पे हमें आइंस्टाइन के बारे में बताया गया, अब इसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि आइंस्टाइन का जन्म हुआ था 14 मार्च 1879 को जर्मनी के उल्म सिटी में, और बिना कोई इंडिकेशन के कि वो जो है फ्यूचर में जाकर के कोई बहुत ही महान काम करेंगे। इसके विपरीत जो है उनकी जो माँ थी आइंस्टाइन की, उनको देखकर लगता था कि जो आइंस्टाइन है वह एक फ्रीक है। यहाँ पर फ्रीक का मतलब हुआ कि अनयूजुअल दिखना फिजिकली, मतलब कि उनकी जो माँ थी उनके लिए आइंस्टाइन का जो सर था ना वो बाकी लोगों के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा लार्ज दिखता था। जब Einstein two and half years के हुए तब भी वह जो है किसी से बात नहीं किया करते थे, लेकिन जैसे ही फिर उन्हें बोलना सिखाया गया तो वह एक चीज़ को दो दो बार बोल दिया करते थे। इसके साथ ही आइंस्टाइन जब जो है बाकी दूसरे बच्चों के साथ रहते तब उन्हें समझ ही नहीं आता कि आखिर उनको उन बच्चों के साथ क्या करना चाहिए। इस वजह से उनके जो दोस्त थे या फिर आपको वो जो बच्चे थे वह इनको ब्रदर बोरिंग कहते थे। अब इस वजह से आइंस्टाइन जो थे वो अपने साथ ही ज़्यादातर टाइम बिताते थे, मतलब अकेले में ही खुद से जो है खेलते थे। आइंस्टाइन को मैकेनिकल टॉयज बहुत पसंद थे। जब वह अपनी न्यू बॉर्न सिस्टर जिसका नाम था माजा उसको देखते तो वह मानो ऐसा कहते कि fine but where are her wheels, मतलब अच्छा है बट उसके व्हील्स किधर हैं। लाइक नहीं होता है टॉयज में भी व्हील्स लगे रहते हैं, तो वो भी उसको देख के कहते हैं कि आखिर इसके व्हील्स किधर हैं। यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बताई गई है कि ओटो न्यूगीब्योर जो कि एक हिस्टोरियन थे एंशिएंट मैथमेटिक्स के, मतलब आप बोल सकते हो कि एंशिएंट मैथमेटिक्स जो है उसके बारे में जानना, तो उन्होंने एक कहानी सुनाई थी एक लड़का जो था आइंस्टाइन उसके बारे में, और कहा था कि वह जो लड़का है वह एक लेजेंड है। और यह बात जो है विश्वास करने योग्य भी लगती है क्योंकि देखो जो आइंस्टाइन थे वह एक लेट टॉकर थे। जैसे कि छोटे-छोटे बच्चे होते हैं जब उनको बोलना सिखाया जाता है तो वो धीरे-धीरे फिर बोलना शुरू कर देते थे। लेकिन जब आइंस्टाइन उतने छोटे थे तो वह उस समय जो है बोला नहीं करते थे, मतलब शांत रहते थे, इसलिए यहाँ पर उनको लेट टॉकर कहा गया। अब देखो कहा गया है कि एक वक्त जो है आइंस्टाइन आराम से जो है डिनर कर रहे थे, तो जब उन्होंने सूप पिया तो उनको बहुत गर्म लगा, तो उन्होंने कहा the soup is too hot. और उसी बीच उनके जो पेरेंट्स थे वह एकदम से पूछते हैं उनसे कि आखिर तुमने इससे पहले एक भी वर्ड क्यों नहीं कहा था। तो आइंस्टाइन कहते हैं कि इससे पहले जो है सब कुछ एकदम ऑर्डर में था, मतलब एकदम सीक्वेंस में था। तो इससे आप एक चीज़ समझ सकते हो कि आइंस्टाइन उतने छोटे हैं भी मतलब एकदम बड़े समझदार लोगों की तरह बात कर रहे हैं और कितना डीप जो है वो अपना थिंकिंग रखते हैं कि भाई जब बोलने की जरूरत ही नहीं है तो आखिर क्यों बोलना।
तो ये था बॉक्स के अंदर की बात। अब यहाँ पर वापस से चैप्टर में बताया गया है कि एक बार आइंस्टाइन के हेड मास्टर जो है आइंस्टाइन के पिता को बुलाते हैं और कहते हैं कि आइंस्टाइन चाहे कोई भी प्रोफेशन चुन ले, वो किसी में भी जो है सक्सेस नहीं हो पाएगा। अब आप यहाँ पर खुद भी समझ सकते हो कि आखिर ये लाइन हमें क्यों बताया जा रहा है, क्योंकि आइंस्टाइन जब बड़े हो गए तो उन्होंने जो है बहुत ज़्यादा ही सक्सेस प्राप्त किया। तो बस इसी वजह से यहाँ पे ये लाइन दिया गया है कि उनके हेडमास्टर ने कहा, फिर भी वो फ्यूचर में बहुत ज़्यादा जो है तरक्की करते हैं। अब इसी के साथ कहा जा रहा है कि जब आइंस्टाइन छः साल के हो गए तब वह जो है वायलिन बजाना सीखते हैं, क्योंकि उनकी माँ चाहती थी कि वह वायलिन बजाए। और फिर धीरे धीरे बाद में जो है बहुत ही अच्छा वायलिन बजाने लग जाते हैं, मतलब आप बोल सकते हो कि बहुत अच्छा उनका स्किल बन जाता है। और ये जो इनका स्किल रहता है इसको वो लाइफ लॉन्ग जो है एकदम मेंटेन करके रखते हैं, मतलब कि फ्यूचर में भी कभी भी चाहे वो बड़े भी जाते हैं तो वो वायलिन बजाना नहीं छोड़ते हैं। अब एक चीज़ आप ध्यान दीजिए, हमने कुछ देर पहले ही पढ़ा है कि जो आइंस्टाइन है उनका जन्म उल्म सिटी में हुआ था। तो जब उनका जन्म हुआ उसके पंद्रह महीने बाद जो है आइंस्टाइन की पूरी फैमिली मुनिच में आ गई और मुनिच में जो है आइंस्टाइन हाई स्कूल के लिए जाते हैं। आइंस्टाइन जो थे वो एक बैड पुपिल नहीं थे, मतलब एक बैड स्टूडेंट नहीं थे, वो एक बहुत ही अच्छे स्टूडेंट थे और लगभग हर सब्जेक्ट में उनके बहुत ही अच्छे मार्क्स आया करते थे। आइंस्टाइन को स्कूल के रेजिमेंटेशन से नफरत था। रेजिमेंटेशन का मतलब हुआ कि जो डिसिप्लिन बनाए जाते हैं लेकिन एकदम एक्सट्रीम लेवल पर, कि बहुत ज़्यादा हद में जो है डिसिप्लिन दिया जाता है, तो उससे उनको नफरत था। और इस वजह से वह जो है अपने टीचर से भी क्लैश कर जाना, मतलब कि थोड़ा वाद विवाद भी उनका हो जाया करता था। जब वो पंद्रह साल के हुए तब जो है उनको स्कूल के अंदर जो है घुटन से महसूस होने लगे, इस वजह से उन्होंने जो है स्कूल को छोड़ दिया। और यहाँ पे कहा जा रहा है कि पिछले साल ही जो है आइंस्टाइन के पेरेंट्स मिलान चले गए थे, मतलब कि आइंस्टाइन ने जिस साल जो स्कूल छोड़ा उससे एक साल पहले ही उनके जो पेरेंट्स थे वह मिलान चले गए थे और उन्होंने जो है आइंस्टाइन को अपने रिलेटिव्स के पास छोड़ दिया था। अब जो है आइंस्टाइन चाहते थे कि वह जो है जर्मन स्पीकिंग स्विट्जरलैंड में जाए, मतलब स्विट्जरलैंड में सिक्सटी परसेंट लोग जो है वो जर्मन जो है लैंग्वेज बोलते हैं, तो वो चाहते कि वो स्विट्जरलैंड के एक ऐसे शहर में जाए जहाँ पर लोग जर्मन बोलते हो, क्योंकि जो स्विट्जरलैंड था वह मुनिच से ज़्यादा लिबरल था। यहाँ पर लिबरल की बहुत मीनिंग आई है, लेकिन आप समझ सकते हो लिबरल का मतलब कि किसी का रिस्पेक्ट करना, किसी का ओपिनियन का जो है रिस्पेक्ट करना। तो इसलिए वो सोचते थे कि मुनिच से ज़्यादा लिबरल है स्विट्जरलैंड, इसलिए वो वहाँ पर जाना चाहते थे पढ़ने के लिए। अब कहा जा रहा है कि आइंस्टाइन जो थे वो बहुत ज़्यादा जो है अच्छे थे मैथ में और जो है फिजिक्स में। जब उन्होंने अपना स्कूल पूरा कर लिया तो उसके बाद जो है वह जुरिच चले गए। जुरिच कहाँ पर है? तो जुरिच जो है स्विट्जरलैंड में है। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि सिर्फ साइंस ही वो चीज़ नहीं थी जो कि एक ऐसे डैशिंग यंग मैन जिसके पास वेलरस मस्टेज, वेलरस मस्टेज का मतलब हो गया वेलरस हुआ लार्ज, ठीक है, मीन्स बड़ी, मस्टेज मतलब मूछ, तो ऐसे व्यक्ति को आकर्षित करती हो। यहाँ पर बताया जा रहा है कि उनको जो है कुछ इंटरेस्ट था एक ऐसी स्टूडेंट जिसका नाम था मेलिवा मैरिक, और आइंस्टाइन ने पाया कि वह जो एक बहुत ही क्लेवर क्रिएचर है, मतलब मतलब कि चतुर प्राणी है, मतलब कि किसी चीज़ में थोड़ा तेज होना।
यहाँ पे कहा जा रहा है कि दिस यंग सर्ब, ये जो सर्ब है ना, सर्ब वर्ड यूज किया जाता है ऐसे लोग जो कि सर्बिया से होते हैं, एक प्लेस है, ठीक है। तो ये जो सर्बिया से आए थे यहाँ पर स्विट्जरलैंड में ताकि यह जो है पढ़ सके इस यूनिवर्सिटी में, जो कि कहाँ पर था, जुरिच में, क्योंकि जुरिच यूरोप की उन जगहों में से एक था जहाँ पर वीमेन जो है वो भी डिग्री ले सकती थी। अब जो आइंस्टाइन है वह मेलीवा के अंदर जो है अपने एक दोस्त को पाते हैं, अपने एक साथी को पाते हैं, क्योंकि दोनों ही जो थे वह फिलिस्टीन्स के अगेंस्ट में थे। अब फिलिस्टीन्स ऐसे लोग होते हैं जो कि आर्ट, म्यूजिक और लिटरेचर को पसंद नहीं करते हैं। तो यहाँ पर जो अल्बर्ट आइंस्टाइन है और मेलीवा मैरिक जो है, इन दोनों को ये चीज़ें पसंद थी, इसलिए ऐसे लोग जो कि नापसंद किया करते थे उनको, उनसे ये अगेंस्ट में रहते थे। यहाँ बताया गया है कि जो आइंस्टाइन है उनके फैमिली में जैसे कुछ लोग थे जो कि इन सब चीज़ों को नहीं पसंद किया करते थे। इसी तरह यूनिवर्सिटीज़ में भी ऐसे लोग थे जो कि इन सब चीज़ों को पसंद नहीं करते थे, इसलिए ये लोग उनके भी अगेंस्ट रहते थे और उनसे थोड़ा ऑड रहते थे। यहाँ पर अब ये दोनों ही देखते हैं कि ये दोनों ही सेम है, ये दोनों ही जो है म्यूजिक को, लिटरेचर को, ठीक है, और आर्ट को पसंद करते हैं, इसलिए अब ये दोनों क्या हुआ था, दोनों ही पड़ गए लव में। अब यह कहा जा रहा है कि उनके जो लेटर्स थे वो अब भी सर्वाइव है, मतलब अभी भी बोल सकते हो कि मौजूद है इस वक्त में, जिसमें वह जो है अपने अफेक्शन, अपने प्यार को जो है वर्ड्स में उतारते थे और जो है थोड़ा बहुत साइंस को भी जो है मिक्स करते थे टेंडरनेस के साथ, मतलब कि बोल सकते हो हल्का फुल्का जो है साइंस को भी उसमें मिला देना। जैसे कि यहाँ पे आइंस्टाइन जो है वह लिखे थे एक बार, how happy and proud I shall be when we both have brought our work on relativity to a victorious conclusion. यहाँ पे आप सिंपली समझ सकते हो कि यह रिलेटिविटी मतलब साइंस के कुछ टर्म से बात कर रहे हैं, जिसमें बोल रहे हैं कि एक साथ मिलकर अगर हम काम करेंगे जिससे कि हम एक विक्टोरियस मतलब कि जो हम पाना चाहते हैं वो पा लेंगे। तो इसी तरह ये जो है कुछ लेटर्स अपने लिखा करते थे, उसका एग्जाम्पल यहाँ पर एक दे दिया गया है। अब बताया जा रहा है नाइन्टीज़ में जब उनका एज 21 हो गया तो जो अल्बर्ट आइंस्टाइन थे यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट हो गया बट अनएम्प्लॉयड थे, मतलब अभी भी वो नौकरी नहीं कर रहे थे। फिर वह जो है काम करना शुरू किए टीचिंग असिस्टेंट के तौर पर। फिर वह जो है gave private lesson and finally secure job. उसके बाद जो है प्राइवेट लेसन दिया करते, जैसे कि टीचर हम लोग बोल सकते हैं ना, ट्यूशन टीचर, उस टाइप से। फिर 1902 में जो है उनको पेटेंट ऑफिस में टेक्निकल एक्सपर्ट का जो है जॉब मिलता है, जो कि होता है बर्न में। अब देखो ये जो पेटेंट है ना, इसका मतलब होता है कि अगर कोई जो है इन्वेंटर कुछ इन्वेंट करता है तो वो उस चीज़ को जिसको उसने इन्वेंट किया उसको अपने नाम पर करा सके, ताकि उसको उसका राइट मिल जाए कि हाँ उसने इस चीज़ को पहली बार जो है इन्वेंट किया है। अब जैसा कि हमने देखा कि आइंस्टाइन टेक्निकल एक्सपर्ट है, तो उनसे यह सब पूछ किया जा रहा था कि वह जो है दूसरे के इन्वेंशंस जो है उसको एनालाइज करें, लेकिन इसके साथ ही आइंस्टाइन जो है वह अपना नया आइडिया भी डेवलप कर रहे थे सीक्रेटली, मतलब कि जैसे अपना भी जो है कुछ उनके दिमाग में अगर आइडिया आता तो उस पर भी वो काम करते। और वह जो है अपने डेस्क ड्रॉअर को ब्यूरो ऑफ थ्योरेटिकल फिजिक्स कहते थे।
तो ये चीज़ ध्यान दे देना कि वो अपने डेस्क ड्रॉवर को क्या कहते थे, क्योंकि एग्जाम में ये पूछ देता है, ठीक है। तो यह क्या था, ब्यूरो ऑफ थ्योरेटिकल फिजिक्स। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि 1905 में आइंस्टाइन की स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी जो है वह एक न्यूज़पेपर में छपी थी और वह उस समय का one of the famous newspaper था, मतलब उस समय का बहुत ज़्यादा फेमस न्यूज़पेपर में से एक था। तो आइंस्टाइन ने अपने स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में यह बताया था कि जो टाइम और डिस्टेंस है वह एब्सोल्यूट नहीं है। एब्सोल्यूट का मतलब होता है कि ऐसी चीज़ जो किसी चीज़ पर निर्भर ना करती हो, और नॉट एब्सोल्यूट मतलब कि जो किसी चीज़ पर निर्भर करती हो। तो ये जो कॉन्सेप्ट है यह आपको शायद ट्वेल्थ में अगर आप आईआईटी लेते हैं, ठीक है, आप उसकी तैयारी करते हैं तब पढ़ने को मिलेगा, इस तरह नहीं मिलेगा। तो इसमें इन्होंने यहाँ पर सिंपल एग्जांपल दिया है कि अगर हम लोग टू परफेक्टली एक्यूरेट क्लॉक्स लेते हैं, जिसका दोनों का मानो सेम टाइम हमने कर दिया, फिर जो है दोनों को जैसे वो बोल सकते हो कि एक जर्नी पर ले जाए, लाइक एक जो है एक रॉकेट से बाँध दिए एक को, वो धीरे धीरे एक रॉकेट उसका बढ़ रहा है, और एक रॉकेट जो है उसका बहुत तेज स्पीड है, उसको मैंने बांधा, वो एकदम तेजी में गया गया गया, फिर वो पूरा लाइक मानो सोलर सिस्टम में जा करके सैटर्न इन सब के पास से घूम के अर्थ पर आया। दोनों जब एक पास आते हैं ना, मान लेते हैं एक का स्लो रहता है, एक का फास्ट स्पीड से जाता है, तो दोनों का फिर हम टाइम देखेंगे तो दोनों का टाइम अलग अलग होगा। अब ये अलग क्यों होता है तो ये तो मैंने आपको बताया कि ये थोड़ा बड़ा कॉन्सेप्ट है, बट इतना समझ जाओ कि ये सब भी जो है डिपेंड करता है इन सब चीज़ पे। तो यही इन्होंने बताया कि ये दोनों जो है थोड़ा अलग हो जाएगा। इसी चीज़ से वर्ल्ड का मोस्ट फेमस फॉर्मूला निकला जो कि मास और एनर्जी का रिलेशन बताता है, जो कि है ई फॉर एनर्जी और इज इक्वल टू मास, ठीक है, एम फॉर मास और सी स्क्वायर। सी स्क्वायर जो है, सी का मतलब हो गया speed of light in vacuum, और स्क्वायर मतलब कि जो वैल्यू है उसको उसका स्क्वायर। तो ये जो टॉपिक है बहुत ही डीप है, इसलिए अभी इसके बारे में ना सोचें। जैसे ही आप आगे जाते हो, अगर आप आईआईटी लेते हो, ठीक है, या फिर मन करता है अगर आप जैसे हाई क्लास में जाते हो तो आप इसके बारे में पढ़ सकते हो। इन्होंने जो एक बेसिक सा और एग्जाम्पल दिया है, ठीक है, जिसमें इन्होंने कहा है कि अगर आप एक अच्छे लड़के के पास बैठते हो तो दो घंटे भी दो मिनट के बराबर लगते हैं, वही अगर आप एक गर्म रूम में जाते हो तो दो मिनट भी दो घंटे के बराबर लगते हैं। तो ये इन्होंने एक बोला कि एक रिलेटिविटी के तौर पे इन्होंने बताया। वैसे अगर साइंस के तौर पे देखा जाए तो ये और भी ज़्यादा डीप है, बट यहाँ पर इन्होंने एक सिंपल सीक्वेंस में यहाँ पर इसको बताया गया। तो ये तो हमें 1905 की बात बता दी गई, जिस वक्त आइंस्टाइन जो थे उन्होंने स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी निकाला था। लेकिन अब वापस से हमें पीछे ले जाकर के बताया जा रहा है, मीन्स नाइन्टीज़ के वक्त में, जिस वक्त वो जो है फिजिक्स के कुछ मोस्ट डिफिकल्ट प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे थे। तो यहाँ पे फिर हमें बताया जा रहा है कि जिस वक्त आइंस्टाइन मतलब ये सब प्रॉब्लम्स को सोच रहे थे, इसको सॉल्व कर रहे थे, तो उस समय उनका जो प्राइवेट लाइफ था वह जो है फेल होता जा रहा था, क्योंकि जो आइंस्टाइन थे वो चाहते थे मिलेवा से शादी करना, और वो भी अपने स्टडीज़ को फिनिश करने के बाद। लेकिन आइंस्टाइन की जो माँ रहती है वह इसके विरोध में रहती है। वो बोलती है कि नहीं, तुम मिलेवा से शादी नहीं कर सकते हो क्योंकि वह तुमसे तीन साल बड़ी है और यह एज जो है बहुत ज़्यादा होता है, मतलब तीन साल ज़्यादा होता है। फिर वो बोलती है कि उसको जो है मतलब मिलेवा का इंटेलिजेंस पसंद नहीं है क्योंकि वो भी आइंस्टाइन की तरह एक बुक है, मतलब दोनों ही जो है मतलब पढ़ाई में ज़्यादा ये रहते हैं, मतलब इन्वॉल्व रहते हैं।
तो इसी बात से जो आइंस्टाइन रहते हैं वो वेडिंग का जो ख्याल रहता है वो कुछ वक्त लिए छोड़ देते हैं। लेकिन 1903 में दोनों की शादी हो जाती है और उनके दो बेटे होते हैं। कुछ साल बाद ही जो है उन लोग का जो मैरिज रहता है वो फेल होना शुरू हो जाता है, क्योंकि मेलीवा जो है वह अपना इंटेलेक्चुअल एम्बिशन जो है लूज कर रही थी। मतलब उसका पहले जिस चीज़ में लाइक इंटरेस्ट था वो चीज़ सबसे ज़्यादा चाहती थी कि लाइक उसको लाइफ में ये करना है, उस चीज़ में उसका इंटरेस्ट कम होता जा रहा था। उसके बाद उसका जैसे आर्ट हो गया, लिटरेचर हो गया, म्यूज़िक हो गया, इसके अंदर भी इंटरेस्ट कम होते जा रहा था। इस तरह वह जो एक अनहैप्पी हाउसवाइफ बनते जा रही थी। फिर जो है इन दोनों के बीच में मीन्स एल्बर्ट आइंस्टाइन और मेलीवा जो है इनके बीच में लड़ाई होती रहती है और फिर 1919 में ये लोग डिवोर्स ले लेते हैं। और एक चीज़ और ध्यान देना, आइंस्टाइन उसी साल मीन्स 1919 में जो है अपनी कजिन से जो है जिसका नाम रहता है एल्सा, उससे शादी कर लेते हैं। तो ये तो हो गई आइंस्टाइन के घर की बात। अब हम लोग देखते हैं आइंस्टाइन के वर्क की बात को। तो जैसा कि हमने देखा था 1905 में आइंस्टाइन ने स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी जो है उसके बारे में कहा था। इसके बाद जो है उन्होंने एक और जो है बात बताई 1915 में, जो कि पहले की तरह जो है पूरा वर्ल्ड फेम में जो है मतलब राइज हो, मतलब फैला आप कह सकते हो। इन्होंने इस वक्त जो है जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी दी थी। उस समय स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी और इस बार जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। तो इस बार इन्होंने जो है ग्रेविटी का एक न्यू इंटरप्रिटेशन, यहाँ पर इसका मतलब हुआ कि एक मीनिंग देना या फिर उसको एक नए तरीके से डिफाइन करना। तो उन्होंने ग्रेविटी को एक नए तरीके से डिफाइन किया और इन्होंने जो भी डिफाइन किया वह जो है जब 1919 का इक्लिप्स आया मतलब ग्रहण हुआ तब प्रूफ भी हो गया था कि वह चीज़ सही है जो इन्होंने बताया। और जो आइंस्टाइन थे उन्होंने पहले से ही यह करेक्टली कैलकुलेट किया हुआ था कि लाइट किसी फिक्स स्टार से, लाइक उन्होंने देखा था कि ये ये स्टार है, तो उन्होंने देखा कि ये जो फिक्स स्टार है इनका जो लाइट आ रहा है यह सन के ग्रेविटेशनल फील्ड के पास जाते ही जो है डिफ्लेक्ट करेगा, मतलब कि वहाँ से मुड़ जाएगा। और ये बात जब न्यूज़ में आई तब जो है लिखा गया न्यूज़ में और साइंटिफिक रेवोल्यूशन। जैसे कि हमने देखा कि आइंस्टाइन जो थे वो कैसे कैसे नई नई चीज़ों को बता रहे थे, जैसे पहले दिए स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, उसके बाद फिर जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। तो इस वजह से मतलब कि बोला गया कि यह साइंटिफिक रेवोल्यूशन है, क्रांति है, मतलब जिस तरह से साइंस में नए नए चीज़ों को ये बता रहे थे, पता चल रही थी। इसके बाद आइंस्टाइन जो थे उनको नोबेल प्राइज मिला फिजिक्स में 1921 को। फिर जो है उनको बहुत ज़्यादा सम्मान मिलने लग गया, इन्विटेशंस आते थे ऑल ओवर वर्ल्ड से, जो प्रेस वाले लोग होते थे वो भी उनकी बहुत ज़्यादा प्रशंसा करते थे। इसके बाद बोला गया है कि जब नाजी आया पावर में तो जर्मनी में आ गया, ठीक है, 1933 में, और आइंस्टाइन जो थे वो उस वक्त जो है फिर यूनाइटेड स्टेट्स में चले गए। पाँच साल वहाँ पे रहे। फिर उन्होंने जो है न्यूक्लियर फिजन जो है उसका डिस्कवरी किया बर्लिन में। इस बात से जो अमेरिकन फिजिसिस्ट थे, ठीक है, मतलब जो फिजिक्स के स्टूडेंट थे या फिर उसमें एक्सपर्ट थे, वो लोग जो है अप्रोर में हो गए, मतलब कि वो लोग उदास हो गए, क्योंकि उनमें से जो ज़्यादातर लोग थे वह जो है फेसिज्म जो था उससे फीड होकर आए थे, मतलब कि वहाँ से भाग करके आए थे, जैसे कि आइंस्टाइन आए थे। यहाँ पर फेसिज्म का मतलब हुआ कि ऐसा जगह जहाँ पर जो है डिक्टेटर रूल करता हो, यहाँ पर डिक्टेटरशिप होती हो, ठीक है। ये डिटेल में नहीं है, सिंपली आप समझ जाओ कि जहाँ पर डिक्टेटरशिप होती हो, जैसे कि जो नाजीज आया था तो वो जो है जर्मनी में डिक्टेटरशिप लागू कर रहा था उस टाइप से। तो यहाँ पर इसी वजह से ये लोग भाग के आए थे। अब इनको डर लगने लग गया कि अगर नाजी के पास ये चला गया तो इस तरीके से वह जो है एटॉमिक बॉम्ब बना सकता है। तभी जो है आइंस्टाइन के कलीग जो थे वह आइंस्टाइन से प्रार्थना करते हैं, उसे कहते हैं कि आप जो है इसको रोकिए। तो आइंस्टाइन जो है फिर अमेरिकन प्रेसिडेंट को जो है, जो कि फ्रैंकलिन डे रूजवेल्ट थे, उनको जो है लेटर लिखते हैं अगस्त टू 1939 को, और उनको वार्न करते हैं कि अगर ऐसा सिंगल बॉम्ब भी बन गया और वह जो है किसी पोर्ट पे, मतलब लाइक कोई भी पोर्ट हो गया, जैसे सी पोर्ट हो गया, एयरपोर्ट है, किसी भी जगह पर वो जो है अगर फेंक दिया गया तो वह जो बॉम्ब है वो उस पूरे पोर्ट को जो है बर्बाद कर सकता है। इसके साथ ही अगर उसके आसपास में कोई टेरिटरी है, मतलब कोई अगर राष्ट्र है, तो उसको भी कुछ नुकसान दे सकता है, मतलब अगर पास में तो उसको भी कुछ हद तक बर्बाद कर सकता है। अब यहाँ पर जो है इनका जो बात था यह इफेक्ट डालने में फेल नहीं हुआ, मतलब इन्होंने जिस तरह से बताया कि इतना ज़्यादा पावरफुल है ये सब इन्होंने कहा, तो अमेरिकन जो थे अब क्या किए इस बात को सुनते हैं उन्होंने क्या किया कि और वह जो है एटॉमिक बॉम्ब को बनाना शुरू कर दिया एज अ सीक्रेट प्रोजेक्ट। फिर जो है ड्रॉप कर दिया गया था Japanese city of Hiroshima and Nagasaki in August 1945। Means 1945 में हिरोशिमा और नागासाकी पे जो है ड्रॉप कर दिया गया था। और जब आइंस्टाइन को इस डिस्ट्रक्शन के बारे में पता चला तो वो अंदर से पूरा कांप गए थे। इस बार जो आइंस्टाइन थे उन्होंने जो एक पब्लिक मिसिव, मिसिव मतलब एक लंबा चौड़ा लेटर, और पब्लिक मिसिव मतलब एक ऐसा लेटर जिसके अंदर जैसे कोई चीज़ का एडवाइस दिया जा रहा हो, तो उन्होंने जो है यूनाइटेड नेशन को लिखा और उस लेटर के थ्रू जो है वह वर्ल्ड गवर्नमेंट फॉर्मेशन करने की एडवाइस करते हैं, बट उनका कोई बात नहीं सुना जाता है। उसके बाद फिर जैसे ही कुछ साल बीतते हैं और 10 साल जैसे ही बीत जाता है तो उस बीच जो है आइंस्टाइन बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं पॉलिटिक्स में, और फिर वह जो है अपने पॉपुलैरिटी का इस्तेमाल करते हैं कैंपेन करने के लिए पीस एंड डेमोक्रेसी। मतलब ये चाहते हैं कि हर जगह जो है शांति रहे और डेमोक्रेसी मतलब सबको जैसे राइट्स जो उनके रहते हैं नागरिक के वो सब भी उनको मिले। इसके बाद जो है जब आइंस्टाइन 1955 में जो है मर जाते हैं at the age of 76, तब वो जो दिन रहता है उस दिन visionary and world citizen as much as as a scientific genius के रूप में जो है मनाया गया था। देखो विजनरी कहने का मतलब हुआ कि भविष्य जो देख सकता हूँ, मतलब कि इन्होंने जो काम किया था, जो चीज़ों को इन्होंने बताया था, वो फ्यूचर में भी बहुत ज़्यादा काम आया, बहुत सारी चीज़ों को समझने के लिए, जानने के लिए। तो अब आप जो है कमेंट बॉक्स में यह बताइएगा कि आपको इस चैप्टर में सबसे अच्छी बात क्या लगी आइंस्टाइन की। अब आते हैं चैप्टर नंबर 5 पर, जो कि एक फनी चैप्टर जो आपके सारे स्ट्रेस को दूर कर देगा। इस चैप्टर का नाम है the snake and the mirror. इस कहानी के अंदर वो देखने वाले हैं एक डॉक्टर के बारे में जो यह बताते हैं कि उनके घर में जो है एक बार सांप आ जाता है, उसके बाद जो है क्या-क्या होता है उन सारी चीज़ों को यहाँ पर इस चैप्टर में उन्होंने बताया है। और ये जो चैप्टर है बहुत ही फनी है, इसलिए आपको जो इस चैप्टर में बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है। तो यहाँ पे चैप्टर स्टार्ट करने से पहले पूछा गया है कि क्या आपको अपने आप को शीशे में देखना पसंद है, और जिस वक्त आप शीशे में देखते हो तो उस वक्त आप क्या सोचते हो।
इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आपने कभी किसी डॉग, कैट या बर्ड को जो है शीशे में देखते हुए देखा है, और आपको क्या लगता है कि जब वो शीशे में देखते हैं तो वो क्या चीज़ देखते हैं? तो ये तो कुछ क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, तो इसके सवाल के जो जवाब है आप चाहे तो कमेंट में दे सकते हैं। तो चलो अब जो है कहानी को शुरू करते हैं। तो कहानी के शुरुआत में बताया गया है कि कुछ लोग जो थे वो आपस में बात कर रहे थे। तभी उनमें से एक व्यक्ति कहता है कि क्या कभी किसी सांप ने आपके शरीर के किसी भी हिस्से पर कॉइल्ड, कॉइल्ड का मतलब कुंडली मारना, मतलब शरीर के हिस्से को कभी भी जकड़ा है, और वो भी एक full blooded cobra. Full blooded के यहाँ पे मतलब हुआ कि एक बड़े से काले नाग ने। अब ये सुनते ही राइटर कहते हैं कि वो और उनके साथ जो भी लोग वहां पर थे सभी एकदम शांत हो गए। ये जो क्वेश्चन था यह जो है किया गया था एक होम्योपैथ, मतलब एक डॉक्टर के द्वारा किया गया था। तो जो डॉक्टर आता है वह यह क्वेश्चन इसलिए पूछता है क्योंकि उस समय जो है वहां पर जितने भी लोग थे वो सब सांपों के बारे में बात कर रहे थे। फिर राइटर कहते हैं कि वो जो डॉक्टर था वह कहानी सुनाना शुरू करता है, इसलिए वे लोग जो थे वे ध्यानपूर्वक उस डॉक्टर की कहानी सुनते हैं। तो डॉक्टर जो है कहानी शुरू करते हैं और कहते हैं कि वह समर सीजन की गर्म रात थी और लगभग दस बजे हुए थे। मैं रेस्टोरेंट से खाना खा करके अपने घर वापस जा रहा था। फिर जो अपने ये घर के गेट को खोल रहे होते हैं तभी जो है इनको घर के ऊपर से कुछ आवाज आता है। इनको लगता है कि ये जो आवाज़ है कुछ जाना पहचाना है, क्योंकि ये कहते हैं कि इनके घर में जो इनके साथ बहुत सारे चूहे भी रहते थे, मतलब इनके घर में बहुत ज़्यादा चूहे थे। फिर ये घर के अंदर जब जाते हैं तो ये जो एक माचिस का डिब्बा निकालते हैं, उसके बाद एक केरोसिन लैंप को लाइट करते हैं, मतलब उसको जलाते हैं। वो बताते हैं कि वो जो घर था वह इलेक्ट्रीफाइड नहीं था, मतलब उसमें बिजली जो है अभी नहीं लगी थी, बिजली का साधन नहीं था, और उन्होंने जो एक छोटा सा कमरा जो है रेंट पर लिया हुआ था। वो कहते हैं कि उन्होंने हाल ही में जो है मेडिकल प्रैक्टिस मतलब डॉक्टरी करनी शुरू की थी, इसलिए उनका जो अभी अर्निंग था वो बहुत ही मीगर, मीगर मतलब हुआ बहुत ही कम था, बहुत ही थोड़ा था। उनके पास जो है सिर्फ सिक्सटी रुपीज़ जो है उनके सूटकेस के अंदर रखा हुआ था। इसके साथ वहां पर जो है कुछ शर्ट्स और धोतीज रखे हुए थे। इसके साथ ही उनके पास एक सॉलिटरी, सॉलिटरी मतलब हुआ सिंगल, एक अकेला जो है ब्लैक कोट भी था जो कि वह पहने हुए थे। फिर वो रूम में जाने के बाद अपने ब्लैक कोट को, अपने व्हाइट शर्ट और नॉट सो व्हाइट वेस्ट, मतलब थोड़े से गंदे वेस्ट मतलब होता है बनियान जिसको गंजी भी कहा जाता है, ठीक है, उसको उतार करके टांग देते हैं। फिर अपने रूम के जो है दो विंडोज को खोल देते हैं। इनका ये जो कमरा था ना, यह आउटर रूम था, मतलब बोल सकते हो कि किनारे वाला रूम था, बाहर की तरफ वाला। ये जो कमरा था इसका एक दीवार खुले मैदान के सामने था, मतलब कि बोल सकते हो कि बाहरी वाला कमरा था, इसका एक दीवार जो है उसके जस्ट पीछे की तरफ जो है पूरा एकदम खुला मैदान था। इस घर के छत पर जो है टाइल्स लगे हुए हैं, जैसा कि यहाँ पर आप किनारे किनारे पर देख सकते हो। और ये जो टाइल्ड रूफ है, मतलब ये जो छत जो है इस घर का, वह सपोर्ट किससे लिया हुआ है, तो इस गेबल से। गेबल मतलब जो बाहरी दीवार हो गई, इस दीवार पर जो है वह टिका हुआ है। और ये जो दीवार है यह नीचे का जो बीम है, ये जो मोटा सा आपको दिख रहा है लाइनिंग, ठीक है, इसके ऊपर जो है वह टिका हुआ है। फिर ये कहते हैं कि इनके घर में जो है सीलिंग नहीं था। यहाँ पर सीलिंग जो है उसको कहा जाता है रूम का अंदर का सबसे ऊपरी हिस्सा होता है उसको, ठीक है। ये बोलते हैं कि वहां पर जो है बीम्स थे जिसके ऊपर से जो है रैट मतलब जो चूहे हैं वो आते जाते रहते हैं।
ये अपने बिस्तर को जो है खींच करके एक दीवार के पास लेके चले जाते हैं और वहाँ पर लेट जाते हैं, लेकिन इनको नींद नहीं आता, इसलिए ये जो है बरामदे में चले जाते हैं जहाँ पर ये कुछ जो है हवा ले सकें। ये बरामदे में चले तो जाते हैं लेकिन हवा बिल्कुल भी नहीं चल रहा होता है। तो ये ऐसा सोचते हैं कि मानो हवा के देवता जो है उन्होंने छुट्टी ले ली हो। तो ये जो है वापस चले जाते हैं अपने रूम में और अपने चेयर पर बैठ जाते हैं। फिर ये जो है टेबल के नीचे रखी बुक को निकालते हैं जिसका नाम रहता है मैट्रिया मेडिका। उस बुक को जो है टेबल के ऊपर रख कर वो खोलते हैं। टेबल पर ही जो है लैंप रहता है और एक बड़ा सा जो है मिरर रहता है। उस मिरर के बगल में ही जो है एक कॉम्ब मीन्स कंघी जो है वो रखी रहती है। ये कहते हैं कि जब सामने शीशा रखा हो तो उसमें देखने का मन करता है। ये जो है शीशा में देखना शुरू करते हैं। फिर ये बताते हैं सभी लोगों को कि उन दिनों जो है ये बहुत ही शौकीन थे, मतलब शीशे में देख करके खुद की सुंदरता की जो है खुद ही बड़ाई करने की। और वो जो है अपने आप में यह विश्वास रखते थे कि वह जो है अपने आप को देखने में और हैंडसम बनाए, मतलब वो तो और सुंदर बनाए। वो कहते हैं कि उस वक्त जो है उनकी शादी नहीं हुई थी और वह एक डॉक्टर थे, इसे सोचते हैं कि भाई मैं एक डॉक्टर हूँ तो यहाँ पे थोड़ा सा लगना चाहिए उसकी तरह। फिर वो शीशे के पास पड़ी कंघी को उठाते हैं और अपने बाल को जो है कंघी करने लग जाते हैं, जिससे कि उनका जो बाल है वो एकदम सीधा और साफ सुथरा जो है दिखे। तभी वापस से जो है उनको ऊपर से पहले वाली आवाज़ सुनाई देती है। मैं जब वो पहले घर में घुस रहे थे उस वक्त जो सुनाई दिया था वैसे ही आवाज़ इस वक्त भी उन्हें सुनाई देता है। फिर ये जो है वापस से एकदम ध्यान से अपने चेहरे को शीशे में देखना शुरू करते हैं और वह जो यह डिसाइड करते हैं कि वो जो है अब हमेशा मतलब डेली जो है सेव करेंगे, दाढ़ी बनाएँगे और एकदम पतला सा जो है मूंछ रखेंगे, जिससे कि वो और ज़्यादा जो है सुंदर दिख सके। फिर वो कहते हैं कि आखिरकार उस वक्त जो है वो एक बैचलर थे, मतलब उनकी शादी नहीं हुई थी, उसके साथ ही वो एक डॉक्टर भी थे। उसके बाद ये जो है मिरर में देखते हैं और मुस्कुराते हैं। फिर कहते हैं कि यार मेरी जो स्माइल है, मेरी जो मुस्कुराहट है, ये कितनी अट्रैक्टिव है। फिर ये एक और जो है बहुत बड़ा डिसीजन लेते हैं, मतलब एकदम धरती हिला देने वाला डिसीजन। ये कहते हैं कि ये जो स्माइल है ये इतनी अट्रैक्टिव है, इसलिए इस स्माइल को मैं हमेशा फेस पर रखूंगा ताकि मैं हमेशा जो है और ज़्यादा सुंदर दिख सकूं। और वापस से वो कहते हैं कि आखिरकार मैं एक बैचलर था और उससे बढ़कर मैं एक डॉक्टर था। अब वो जो है खड़े हो जाते हैं और यहाँ वहाँ कमरे में घूमने लग जाते हैं। तभी उनके दिमाग में एक और प्यारा सा ख्याल आता है। वो बोलते हैं कि अब जो है मैं शादी कर लूंगा और शादी भी एक ऐसी औरत से करूंगा जो कि एक डॉक्टर हो, उसका बहुत सारा पैसा हो और उसकी जो डॉक्टरी है, मतलब जो डॉक्टर का काम है वो अच्छे से चल रहा हो। वो कहते हैं कि वो जो औरत होनी चाहिए वह मोटी होनी चाहिए और ये कहने का उनके पास एक रीज़न भी है। वो कहते हैं कि जब भी जो है वह कोई बेवकूफ़ी भरा मिस्टेक करेंगे तो वह जो है मारने के दौड़ेगी, लेकिन वह मोटी होगी इसलिए वह जो है दौड़ नहीं पाएगी और इनको पकड़ नहीं पाएगी। अब इसी विचार के साथ जो है वह टेबल के पास जो कुर्सी रखी थी उस पर जाकर बैठ जाते हैं। अब घर के ऊपर से जो है कुछ भी आवाज़ नहीं आ रहा होता है, लेकिन अचानक उसी वक्त जो है एक डल थर्ड, थर्ड का मतलब हो गया कि एक धमाका सा, मतलब एक मंद, डल मतलब हो गया मंद, मतलब एक धीमा सा जो है लगा मानो धमाका सा हुआ है, जैसे कि कुछ ऊपर से जो है रबर ट्यूब जो है धरती पर आकर गिरा हो। ये कहते हैं कि हाँ डरने कोई बात नहीं है, लेकिन फिर भी यह सोचते हैं कि मुझे जो है मुड़कर देखना चाहिए कि आखिर ये क्या गिरा।
और जैसे ये पीछे मुड़ते हैं जिस वक्त देखने के लिए, एकदम उसी वक्त एक मोटा सा सांप जो है कुर्सी के पीछे से चढ़ करके इनके शोल्डर पर आ जाता है। ये बताते हैं कि जिस वक्त ये मुड़े रहते हैं उसी वक्त, उसी सेम टाइम पर जो है वो सांप इनके शरीर पर आ जाता है। तो इनकी जो हालत थी वो <laughs> मतलब बिल्कुल ही खराब हो गई थी, लेकिन फिर भी ये जो है ना कूदते हैं ना ही ट्रेम्बल, मतलब ना ही लड़खड़ाते हैं और ना ही चिल्लाते हैं, क्योंकि ये कहते हैं कि उस समय ये सब करने का कोई वक्त नहीं था। फिर कहते हैं कि जो स्नेक था वो स्लिथर मतलब फिसलता हुआ जो है इनके कंधे से इनके लेफ्ट आर्म पर आ गया, ठीक है। और लेफ्ट आर्म मतलब एल्बो से ऊपर का हिस्सा जो था, मतलब आपका ये जो आर्म हो गया, ठीक है, और एल्बो से ऊपर का जो हिस्सा था इस पर जो है कुंडली मार लिया, मतलब एकदम मानो कि लपेट लिया पूरा। उसके बाद उसने अपना हुड, हुड का मतलब होता है फन, जैसे हम लोग कोबरा को देखते हैं अपना फन जो है निकाल लेता है बाहर, तो इस तरह फन को फैलाया और उस सांप का जो सिर था वो इनके चेहरे से सिर्फ तीन चार इंचेस ही दूर था। उन्होंने कहा कि ये सिर्फ कहना सही नहीं रहेगा कि मैं जो है उस समय सांस रोक कर बैठा था, बल्कि मैं तो उस समय एकदम पत्थर की तरह बन गया था, लेकिन जो मेरा दिमाग था वो एकदम एक्टिव था। और ये कहते हैं कि बाहर जो है डोर के बाहर, मीन्स बाहर एकदम अंधेरा था, घर में भी जो है चारों तरफ अंधेरा था, बस लैंप के सामने वो जो बैठे हुए थे ना वहीं पर थोड़ा दूर जो है उजाला था, क्योंकि लैंप जो है उसका लाइट वहाँ पड़ रहा था। फिर ये कहते हैं कि ये जो है एकदम आ, एक फ्लैश में स्टोन की तरह हो गए थे। फ्लैश स्टोन के कहने का मतलब हुआ कि वो जो है इंसान के शरीर में पत्थर से बन गए थे, मतलब हिल नहीं रहे थे, एकदम पत्थर की तरह वहां पर बैठे हुए थे। उस समय जो है इनको ऐसा फील हो रहा था कि मानो इस पूरे दुनिया को, इस पूरे ब्रह्मांड को बनाने वाले जो है वो यहीं पर है, मतलब गॉड यहीं पर है, और उनको जो है मेरी कुछ बात जो है अच्छी नहीं लगी, मतलब मैंने कुछ कह दिया और उन्हें, उन्हें जो है वो अच्छा नहीं लगा। उसके बाद जो है ये कहते हैं कि यह जो है अपने इमेजिनेशन में जो है अपने दिल के बाहर जो है वर्ड लिखे थे ओ गॉड, मतलब नहीं हुआ कि इतना डर लग रहा था कि अंदर अंदर जो है सोच रहे थे कि हे भगवान आखिर ये ऐसा हुआ तो क्यों हुआ। इसके बाद जो है ये कहते हैं कि इनका जो लेफ्ट आर्म था उसके अंदर जो है दर्द होना शुरू हो गया था, जैसे कि मानो कि थिक लेडन रॉड, इसका मतलब हुआ एक मोटी सी शीशे की छड़ी। फिर वो कहते हैं कि नहीं नहीं, मोटी सी शीशे की छड़ी नहीं, बल्कि मोटी सी पिघली हुई आग की छड़ी जो है धीरे धीरे मेरे इस पूरे आर्म को जो है मतलब क्रश कर रही थी, उसे पूरा तोड़ रही थी मानो। और जो इनका पूरा आर्म था वह अपना पूरा शक्ति जो है खो रहा था, उसका पूरा शक्ति खत्म हो रहा था। फिर वो बोलते हैं कि आखिर मैं क्या कर सकता हूँ। अब देखो शक्ति खत्म होने का वजह यही था कि सांप इतना जकड़ लेता है कसके कि खून जो है फ्लो नहीं कर पाता, इसलिए लगता है कि मानो पूरा जो आर्म रहता है वो फट रहा हो, वैसा फील आता है। तो वही फील इनको भी आ रहा था। अब ये कहते हैं कि अगर मैं हल्का सा भी हिला तो ये जो सांप है यहाँ मेरे ऊपर हमला कर देगा, तो मेरी जो मृत्यु है वो मुझसे चार इंचेस की दूरी पर लर्क्ड, लर्क्ड मतलब क्या, घात लाकर बैठी हुई है। और मान लो कि ये सांप मुझे काट लेता है तो मुझे कौन सी दवाई लेनी पड़ेगी, यहाँ रूम में तो कोई दवाई भी नहीं रखी हुई है। फिर कहते हैं कि मैं तो एक बेचारा मूर्ख डॉक्टर हूँ। फिर ये जो है अपने सारे परेशानियों को, अपने सारे खतरे को जो है भूल जाते हैं और एकदम हल्का सा मुस्कुराते हैं अपने ऊपर, मतलब ये सोचते हैं कि यार काट भी लेगा तो दवाई भी नहीं है कि लगाएंगे भाई।
अब इनको ऐसा लगता है कि मानो जो भगवान थे वह इनकी बात को सुन लेते हैं और इनकी बात की कदर करते हैं, क्योंकि जो सांप था वह अपने मुंडे को घुमाता है और मिरर में अपने रिफ्लेक्शन को देखने लग जाता है। ये कहते हैं कि मैं ऐसा तो नहीं कह रहा हूँ कि ये पहला सांप है जो कि मिरर में खुद को देख रहा है, लेकिन ऐसा ज़रूर पक्का था कि ये सांप अपने आप को जो है मिरर में देख रहा था। क्या ये अपनी खूबसूरती की खुद से बड़ाई कर रहा है, मतलब प्रशंसा कर रहा है, या फिर ये जो है कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन जो है वह लेने की कोशिश कर रहा है, जैसे कि इसे जो है अपनी मूछें जो है बढ़ानी चाहिए या फिर नहीं चाहिए, या फिर इसे आई शैडो लगानी चाहिए या नहीं, या इसको मस्कारा लगानी चाहिए या नहीं, या फिर इसे जो है वर्मिलियन स्पॉट, वर्मिलियन जो है उसका मीनिंग होता है सिंदूर, ठीक है, तो सिंदूर की जो है बिंदी उसको लगानी चाहिए या नहीं। ये ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि इन्हें पता नहीं रहता है कि भाई जो सांप है वह मेल है या फीमेल है, इसलिए वो बोलते हैं कि भाई मूछ लग, उसको बढ़ाना चाहिए नहीं या फिर बिंदी लगानी चाहिए नहीं। मतलब ये दोनों जो है बात रख देते हैं कि अगर मेल हुआ तो ये करेगा, फीमेल हुई तो ये करेगी। फिर ये कहते हैं कि उन्हें कभी पता नहीं चलने वाला है कि वो जो सांप था वह मेल था या फिर फीमेल था। ऐसा वो इसलिए कहते हैं क्योंकि देखो सांप जो था ना उस समय इनके जो आर्म था उसको छोड़ दिया था और धीरे धीरे रेंगता हुआ जो है इनके गोद में आ गया था, मीन्स लैप मीन्स गोद में आ गया था। फिर वहां से जो है वह ऊपर टेबल पर चला गया। शायद वो जो है अपने परछाई को और पास से देखना चाहता है। इतना कहते हुए बोलते हैं कि अब मैं कोई ग्रेनाइट का बना हुआ इमेज नहीं था, मतलब अब मैं जो है पत्थर का बना मूर्ति नहीं रहा। जैसे ही उस सांप ने छोड़ा मुझे वापस से जो है फ्लैश आ गया और ब्लड आ गया, मतलब वापस एक इंसान की तरह बन गया। मैं धीरे से उठा और धीरे से एकदम चुपके से जो है बरामदा के पास चला गया। और फिर वो जो है यार्ड में कूदते हैं वहां से और जितनी ताकत आती है उससे वह दौड़ना शुरू कर देते हैं। अब जितने लोग थे वो सब जो है एकदम फ्यू, मतलब एकदम जो है एकदम राहत की सांस लेते हैं और कहते हैं कि डॉक्टर आपकी जो वाइफ है क्या वो मोटी है? क्योंकि जो डॉक्टर थे वो खुद कहते थे कि वह जो एक मोटी औरत से शादी करना चाहते हैं। तब यहाँ पर डॉक्टर कहते हैं कि भगवान जो थे उनका कुछ और ही इच्छा था, इसलिए जो मेरी जीवन साथी है, मतलब जो मेरी पत्नी है वह बहुत पतली है, इसके साथ जो है उसके साथ स्प्रिंटिंग का जो है गिफ्ट है, मतलब कि वो बहुत तेज जो है दौड़ती है, उसमें यह गुण है कि वो बहुत तेज दौड़ती है। तभी किसी और ने पूछा कि डॉक्टर जब आप दौड़ रहे थे तो क्या स्नेक ने आपका पीछा किया? तो डॉक्टर कहते हैं कि मैं जो है जब दौड़ना शुरू किया था तो मैं एकदम तेजी में दौड़ता रहा, दौड़ता रहा जब तक कि जो है मैं अपने एक फ्रेंड के घर तक ना पहुंच गया। फ्रेंड के घर पे पहुंचते ही जो है मैंने अपने पूरे शरीर पर जो है तेल लगाया, फिर स्नान करके आकर नए कपड़े पहन लिए। फिर अगले दिन लगभग साढ़े आठ के करीब में जो है मैं और मेरे दोस्त जो है गए थे कमरे से सामान हटाने के लिए, लेकिन जैसे हम लोग वहां पहुंचे तो हमें कुछ भी जो है नहीं मिला ले जाने के लिए, क्योंकि एक जो चोर था उसने पूरा ही कमरा साफ कर दिया था, मतलब उसने जो है पूरे कमरे में जो चीज़ था सब चुरा लिया था। फिर वो कहते हैं लेकिन पूरी चीज़ नहीं, उसने एक चीज़ जो है पीछे छोड़ दिया था मेरा एक फाइनल इंसल्ट के तौर पर, मतलब मेरा अपमान करते हुए एक चीज़ उसने पीछे छोड़ दिया था। अब जो है लोग पूछते हैं कि आखिर वह क्या था, मतलब क्या चीज़ उसने पीछे छोड़ा था। तो डॉक्टर जो है कहते हैं कि वो जो थी वह मेरी वेस्ट थी। वेस्ट को बनियान कहते हैं, ठीक है, या फिर गंजी भी लोग कहते हैं उसको, जो कि बहुत ही डर्टी थी। फिर वो कहते हैं कि वो जो बदमाश था उसमें साफ सफाई की इतनी समझ थी, मतलब उसने गंदी चीज छोड़ दी और सब अच्छी अच्छी चीजें लेके चला गया। फिर वो कहते हैं कि अगर वह चाहता तो वो जो है इसको ले जा करके साबुन पानी से धो करके वापस से यूज कर सकता था।
फिर किसी ने पूछा कि क्या आपने अगले दिन सांप को देखा था? तो डॉक्टर जो है थोड़ा हंसते और कहते हैं कि नहीं, मैंने जो है उसको फिर कभी नहीं देखा। वो एक ऐसा सांप था जो कि खुद की ब्यूटी पर ही जो है खुद टेकन विथ, टेकन विथ का मतलब है कि अट्रैक्ट हो गया था, मतलब खुद की ब्यूटी पर जो है खुद की सुंदरता पे खुद ही मोहित हो गया था। तो यहाँ पे ये जो पूरा चैप्टर है ये खत्म होता है। आप देख सकते हो चैप्टर जो था वो थोड़ा फनी था, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट चैप्टर को कवर करते हैं जो है चैप्टर नंबर सिक्स, जिसका टाइटल है माय चाइल्डहुड। इस पूरे चैप्टर के अंदर जो है हम लोग एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में देखने वाले हैं और इसलिए जो पूरा चैप्टर है ये बहुत ही ज़्यादा मोटिवेटिंग है और इसके अंदर हमें बहुत सारी चीज़ें जो है जानने को मिलेगी। तो यहाँ पर चैप्टर स्टार्ट करने से पहले जो है हमसे पूछा गया है कि क्या आपने कभी भी ऐसे साइंटिस्ट के बारे में सोचा है या फिर जाना है जो कि साइंटिस्ट होने के साथ साथ एक स्टेट्समैन भी थे। स्टेट्समैन का मतलब हुआ कि बहुत अच्छे पॉलिटिशियन। जो एपीजे अब्दुल कलाम थे उनका जो प्रोजेक्ट था साइंस, डिफेंस और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को लेकर के, उसने इंडिया को बहुत ही ज़्यादा गाइड किया था ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में। और हाँ, वह 2002 में इंडिया के जो है इलेवेंथ प्रेसिडेंट भी बने थे। तो ये चीज़ें जो है ये आप याद कर लीजिएगा क्योंकि ये सब जीके के क्वेश्चन में आ जाते हैं। इसके साथ ही जो एपीजे अब्दुल कलाम है वह अपने ऑटोबायोग्राफी मतलब जो आत्मकथा होता है इसके अंदर लोग जो है अपने बारे में बताते हैं, तो इसी तरह जो एपीजे अब्दुल कलाम है वह अपने ऑटोबायोग्राफी जो कि ये विंग्स ऑफ फायर में अपने जो है चाइल्डहुड मतलब कि बचपन के बारे में बताते हैं। और ये जो चैप्टर है ना यह उसी ऑटोबायोग्राफी में से जो है लिया गया है। तो यहाँ पे आप देखते हैं कि आखिर हमें इनके बारे में क्या-क्या बताया गया है। तो यहाँ पर बताया गया है कि जो एपीजे अब्दुल कलाम है उनका जन्म हुआ था एक मिडिल क्लास तमिल फैमिली में, जो कि रामेश्वरम आइलैंड के एक टाउन में मीन्स शहर में है। अगर इंडिया के मैप पर हम लोग रामेश्वरम आइलैंड को देखें तो वह जो है कुछ इधर है, ठीक है। अगर मैं इसी को थोड़ा और ज़्यादा जूम कर देता हूँ इस हिस्से को, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो आपको हिस्सा दिख रहा है, ठीक है, ये है रामेश्वरम आइलैंड जो कि मैंने गोला किया हुआ है। इस फोटो से आपको एक और चीज़ क्लियर हो गया होगा कि आखिर हम लोग रामेश्वरम आइलैंड क्यों कह रहे हैं। जैसे हम लोग जानते हैं आइलैंड जो होता है वो चारों तरफ से पानी से घिरा होता है, वो तो ये जो रामेश्वरम है आप इसको देख सकते हो, ये भी चारों तरफ से पानी से जो है घिरा हुआ है, इसलिए इसको क्या बोला जा रहा है, रामेश्वरम आइलैंड। अब बात करें कि आखिर यह रामेश्वरम आइलैंड जो है किस स्टेट में आता है, तो यह आता है अर्स्टवाइल मद्रास स्टेट में। अर्स्टवाइल का मतलब हुआ भूतपूर्व, मतलब पहले जो मद्रास स्टेट था उसमें। तो यहाँ पर अर्स्टवाइल इसलिए लिखा गया है क्योंकि यह जो मद्रास है इसका नाम बदल करके जो है अब कर दिया गया है चेन्नई, ठीक है। इससे यहाँ पे लिखा गया है कि भूतपूर्व मीन्स जो पहले या फिर आप बोलो कि जो पुराना जो मद्रास स्टेट था उसमें जो है यह रामेश्वरम है। अभी भी ये रामेश्वरम है लेकिन अब मद्रास का नाम बदल कर कर दिया गया है चेन्नई। तो इस चीज को आप ध्यान रख सकते हैं। इसके बाद यह जो है अपने माता पिता के बारे में बताते हैं। तो एपीजे अब्दुल कलाम कहते हैं कि इनके पिता को जो है उतना फॉर्मल एजुकेशन नहीं मिला था, मतलब आप कह सकते हो उतना अच्छे तरीके से जो है एजुकेशन नहीं मिला था और ना ही इनके पिता के पास जो है ज़्यादा धन था। तो इन डिसएडवांटेजेस के होने के बावजूद भी इनके पिता के पास जो है इनेट विजडम था। इनेट का मतलब होता है जन्मजात और विजडम मतलब कहते हो कि बुद्धिमान थे, मतलब कि जन्म से ही वो जो है, या फिर बोलते नहीं कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कि चीज़ों को जल्दी समझ जाते हैं, तो ये भी बोल सकते हो कि बुद्धिमान थे, इनको ज़्यादा शिक्षा नहीं मिली थी लेकिन फिर भी यह जो है चीज़ों को अच्छे से समझते थे।
और इसके साथ ही बहुत ही जेनरस थे, मतलब कि काइंड थे, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं दयालु थे। इसके बाद ये कहते हैं कि इनके जो लंबे वे सुंदर माता पिता जो थे और उनके जो कुछ बच्चे थे, उनमें से ये भी एक जो है छोटे से बच्चे थे जो कि बहुत ही साधारण दिखते थे, मतलब लुक में जो है बहुत ही सिंपल से थे। इसके बाद ये बताते हैं कि यह जो है अपने एंसेस्ट्रल मतलब कि अपने पूर्वजों के बनाए हुए घर में थे। इनका ये जो घर था यह नाइनटीन सेंचुरी के बीच में बना था। यह जो एक बड़ा सा जो है पक्का हाउस था जो कि लाइमस्टोन और ब्रिक से बना था। और ये कहाँ पर था? तो यह जो है रामेश्वरम के मॉस्क्यू स्ट्रीट में था। अब ये कहते हैं कि इनके जो ऑस्टियर फादर हैं, ऑस्टियर का मतलब होता है सीधे साधे। तो ये कहते हैं कि जो मेरे सीधे साधे पिता जो हैं वह बिना मतलब के किसी भी आराम वाली चीज़ें जो होती हैं उन सबसे दूर रहते हैं, मतलब कि दिखावे में नहीं रहते हैं और जो चीज़ ज़रूरी है सिर्फ उन्हीं चीज़ को रखते हैं। जैसे ये कहते हैं कि जितनी भी ज़रूरी की चीज़ें हैं वो सभी जो है प्रोवाइड कराते हैं, जैसे कि फूड से रिलेटेड हो गया, मेडिसिन हो गया, क्लॉथ्स हो गया, वो सब चीज़। इसलिए कहते हैं कि इनका जो बचपन था वह मटेरियली और इमोशनली बहुत ही सिक्योर था। मटेरियली सिक्योर कहने का मतलब है कि जो भी ज़रूरी चीज़ें रहती थी वो सब इनको मिलता था, और इमोशनली सिक्योर कहने का मतलब है कि कोई भी जो है परिवार में किसी तरीके का जो है कष्ट नहीं था, कोई बर्डन नहीं था, मतलब सुख शांति से इनका परिवार रहता था। अब यह कहते हैं कि जब 1939 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ तो उस समय यह आठ साल के थे और अचानक से जो है मार्केट के अंदर टैमारिंड मतलब जो इमली के बीज है उनका डिमांड जो है बढ़ गया, और इस डिमांड बढ़ने का जो वजह था वह इनको कभी समझ में नहीं आया। ये कहते हैं कि यह जो है इमली के बीजों को इकट्ठा करते और जो मॉस्क्यू स्ट्रीट पे दुकान थे उसमें जाकर के बेच देते, और इससे जो है इनको बहुत अच्छा खासा जो है पैसा मिल जाता, जो कि था लगभग एक आना। आना जो है इसका मतलब हुआ छः पैसे। अब आप कहोगे कि छः पैसे बहुत कम होते हैं, तो देखो उस समय छः पैसे भी जो है बहुत ज़्यादा वैल्यू रखते थे, वो भी एक बच्चे के लिए उतना कमाना वो बहुत ज़्यादा ही वैल्यू करता था उस समय। अब ये बताते हैं कि इनके जो ब्रदर इन लॉ थे, मतलब बहनोई जो थे, मतलब इनके जो बहन के पति थे, वह इनको जो है कहानी सुनाते थे कि वार में जो है ये ये चीज़ हो रहा है। और अगले दिन जब दीना मनी जो कि तमिल न्यूज़ था वह आता था, तो वह जो है उसके अंदर देखते थे कि आखिर जो भी इनको बताया गया है वो कहाँ पर है, मतलब ढूंढा करते थे न्यूज़पेपर के अंदर। अब ये कहते हैं कि इनका जो एरिया था, वो जो जगह था वो आइसोलेटेड था, मतलब एकदम एकांत में था, और इसलिए वार का जो है असर अभी तक इस पर नहीं हुआ था। लेकिन जल्द ही जो इंडिया था वह अपने एलिड, एलिड मतलब जो मित्र देश थे इंडिया के, उनके साथ जो है वॉर में शामिल हो रहा था, और इस वजह से इनके स्टेट में भी जो है फिर इमरजेंसी लागू हो गया। अब देखो इस इमरजेंसी का यह प्रभाव हुआ कि जो ट्रेनें थी वह रामेश्वरम स्टेशन पर अब नहीं रुकती थी, मतलब उनको मना कर दिया गया था कि उस स्टेशन पर नहीं रुकना है। इस वजह से जो न्यूज़पेपर आया करता था उस ट्रेन से, उसको जो है रामेश्वरम रोड जो था, जो कि रामेश्वरम और धनुषकोडी जो जगह है उन दोनों के बीच में आता है रामेश्वरम रोड, वहीं पर न्यूज़पेपर को अब फेंका जाने वाला था। इससे हुआ क्या कि इनके एक कज़न थे शमसुद्दीन, जो कि रामेश्वरम में जो है न्यूज़पेपर डिस्ट्रीब्यूट किया करते थे। अब उनको जो एक हेल्पिंग हैंड की जरूरत थी जो कि इन न्यूज़पेपर को जो है कैच कर सके, मतलब जब जो है ट्रेन से फेंका जाए तो कोई कैच कर सके इन न्यूज़पेपर को।
तो यहाँ पर जो एपीजे अब्दुल कलाम है वह जो है साथी बन जाते हैं, मतलब वह इनकी हेल्प करते हैं और इस तरह शमसुद्दीन जो है वो हेल्प करते हैं इनको जो है इनका पहला वेजेस कमाने में। अब एक कंफ्यूजन आप लोग को आएगा कि आप लोग बोलोगे यार पहले तो ये जो है सीड बेच करके पैसे कमाते ही थे, तो यहाँ पर ऐसा क्यों लिखा हुआ है कि यह न्यूज़पेपर बेच करके पहला वेजेस कमा रहे हैं? तो देखो वेजेस में थोड़ा अंतर होता है, वेजेस का मीनिंग थोड़ा अलग है। जैसे कि पहले क्या था ना कि इनको बीज मिला तो उसको बेचे और वो पैसे कमाए। कभी हो सकता है कि उनको कम बीज मिलता, कभी नहीं मिलता, तो इससे पैसे कभी कम ज़्यादा उनको मिलते। लेकिन वेजेस का मतलब होता है एक फिक्स्ड प्राइस, मतलब कि आज अगर बीस रुपये मिले तो अगले दिन बीस ही मिलेंगे। तो सिंपल कहो कि एक फिक्स्ड रेगुलर प्राइस, मतलब रोज जो है आपको एक फिक्स्ड प्राइस मिले उसको वेजेस कहते हैं। तो ये हो गया इनका पहला वेज। तो याद रखिएगा पहला वेज इन्होंने जो है न्यूज़पेपर को बेच करके कमाया था। अब यहाँ कहा गया है कि लगभग हाफ सेंचुरी के बाद भी, मतलब लगभग पचास साल के बाद भी जब ये बड़े हो गए थे और उस समय इनको जब याद आता कि इन्होंने पहला अर्निंग कैसे किया था, तो इनको जो है बहुत ही गर्व महसूस हुआ करता था। अब ये कहते हैं कि जितने भी बच्चे होते हैं, ठीक है, जब वो जन्म लेते हैं तो उसके बाद जो है उनके अंदर कुछ इनहेरिटेड कैरेक्टरिस्टिक आ जाते हैं, मतलब कि कुछ जो है गुण उनके माता-पिता के आ जाते हैं। इसलिए कहते हैं कि बच्चे जो है जिस समाज में रहते हैं तो वहाँ का जो इन्वायरमेंट होता है, सिंपली कहो तो समाज में रहते हैं तो समाज के लोग जो है उन सबसे वो प्रभावित होते हैं, अपने घर से भी जो है अपने माता-पिता से भी प्रभावित होते हैं। इसी तरह ये कहते हैं कि इन्होंने जो है अपने पिता से जो है ऑनेस्टी और सेल्फ डिसिप्लिन जो है यह पाया, मतलब इनको क्या मिला इनके पिता से, तो ऑनेस्टी और सेल्फ डिसिप्लिन। इसी तरह इनके माता से इनको जो है गुडनेस और डीप काइंडनेस जो है मिला। और इसी तरह इनके जो तीन भाई और जो इनकी एक बहन थी उनको भी यह सब चीज़ें जो है इनके माता पिता से मिले थे। यह कहते हैं कि इनके जो है तीन क्लोज फ्रेंड्स थे जो कि थे रामानंद शास्त्री, अरविंदम और शिव प्रकाशम, जो कि ऑर्थोडॉक्स हिंदू ब्राह्मण फैमिली से थे। ऑर्थोडॉक्स का मतलब कि जो पुराने जो है रीति रिवाज को मानते हो, तो वही बोलते हैं पुराने रीति रिवाज मान, मानने वाले हिंदू ब्राह्मण फैमिली के जो ये तीन दोस्त थे इनके। यह कहते हैं कि अलग-अलग धर्म के होने के बावजूद भी और अलग-अलग तरह से जो है पालन पोषण होने के बावजूद भी कोई भी व्यक्ति जो है किसी तरह का भेदभाव नहीं देखता था, कोई भी मतलब अलगाव नहीं करता था। यह कहते हैं कि रामानंद शास्त्री जो था वह रामेश्वरम टेम्पल के सबसे बड़े पुजारी पक्षी लक्ष्मणा शास्त्री का बेटा था, जो कि बाद में जो है अपने पिता का काम जो है संभालने लगे हैं। इसी तरह जो अरविंदम थे वह जो है ट्रांसपोर्ट अरेंज करते थे, जो भी मतलब पिलग्रिम्स होते हैं, मतलब जो भी घूमने वाले जो साइट्स होते हैं उसके लिए जो है वह ट्रांसपोर्ट का जो है अरेंजमेंट करते थे। तो आप बोल सकते हो उनका ट्रांसपोर्ट का जो है बिजनेस था। इसके साथ जो है शिव प्रकाश जो थे वह केटरिंग कॉन्ट्रैक्ट करते थे साउथ, साउदर्न रेलवेज का, मतलब जो खाना बनाने वाला होता है ना उसका कॉन्ट्रैक्ट इनके पास था। ये कहते हैं कि साल में एक बार जो सीताराम कल्याण जो सेरेमनी मतलब उत्सव जो आता था उसमें इनका जो फैमिली था वह बोट्स को अरेंज करता था। इसमें किया क्या जाता था कि राम जी का जो मूर्ति है उसको मंदिर से ला करके मैरिज साइट तक लेकर जाया जाता था, जो कि राम तीर्थ नाम के पॉन्ड मीन्स तालाब के बीच में था, तो इसलिए बोट का भी जो है इस्तेमाल होता था। और यह जो है इनके घर के पास ही में था, मतलब ये जो तालाब जो था इनके घर के पास ही में था।
इस दिन जो भी चीज़ें होते हैं, इसके साथ साथ जो प्रॉफिट, प्रॉफिट का मतलब हुआ कि पैगंबर, यानी भगवान के लाइफ से जुड़ी हुई बातें, जैसे कि हम लोग रामायण देखते हैं, इसमें हम लोग राम जी के बारे में लोग जानते हैं, तो ये सब जो चीज़ें हो गई ना, यह सब चीज़ें जो है, जो फैमिली में जो मदर मतलब इनकी जो माँ थी और जो इनकी दादी थी, वह घर में जो बच्चे थे उनको बेड टाइम स्टोरीज, मतलब जैसे कि जब बच्चे सोने जाते हैं रात में, तब जो है सुनाया करती थी। अब यह जो है अपने बचपन की जो है एक बात बताते हैं कि वह जो है रामेश्वरम एलिमेंट्री स्कूल में जब फिफ्थ स्टैंडर्ड में थे तो उस समय एक नए टीचर जो है क्लास में आए थे और यह जो है कैप पहने हुए थे, मतलब जो मुस्लिम लोग पहनते हैं, और यह अपने दोस्त रामानाथ शास्त्री के साथ जो है आगे जो है बैठे हुए थे रो में। और जो रामनाथ शास्त्री थे वह जो है सेक्रेड थ्रेड, सेक्रेड मतलब होता है पवित्र और थ्रेड मतलब धागा, जिसको हम लोग बोलते हैं जनेऊ, ठीक है, वह पहने हुए थे। अब जो नए टीचर थे ना, उनको मतलब पचा नहीं, पचा नहीं मतलब कि उनको उनसे सहन नहीं हुआ कि एक हिंदू प्रीस्ट मतलब हिंदू पुजारी के बेटे के साथ जो है एक मुस्लिम लड़का जो है बैठा हुआ है। और ये जो टीचर है यह सोशल रैंकिंग के हिसाब से है, मतलब जो बच्चे हिंदू हैं उनको आगे बैठा दिया और जो बच्चे मुस्लिम उनको पीछे बैठा दिया। और ऐसे ही ये क्या कहते हैं, जो एपीजे अब्दुल कलाम रहते हैं उनसे यह कहते हैं कि तुम जो है पीछे जाओ, सबसे पीछे जो है जाओ। इस वजह से इनको और इनके दोस्त रामानंद शास्त्री को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। और जब ये पीछे जाके बैठते हैं तो इनका जो दोस्त रहता है वह जो है एकदम उदास हो जाता है और एकदम रोने लग जाता है। और यह रोने का जो इमेज था, मतलब वह मानो कि उस समय का जो घटना था, यह इनके दिमाग में एकदम बैठ सा जाता है, एकदम बहुत देर तक जो है प्रभाव एक छोड़ जाता है। नहीं होता है कि दिमाग में वो चीज़ बैठ जाता है कि यार कितना मतलब मेरे दोस्त को भी बुरा लगा। अब स्कूल के बाद यह दोनों ही घर जाके अपने अपने पेरेंट्स को बताते हैं सारी बात। जो लक्ष्मण शास्त्री रहते हैं वह टीचर को बुलाते हैं। अब देखो वहाँ पर जो है जो अब्दुल कलाम जो है उनके भी फैमिली जो है पूरे वहाँ पर थे मौजूद, और वह जो है बोलते हैं लक्ष्मण शास्त्री कि तुम कैसी जो है इनइक्वलिटी वाली चीज़ों को जो है फैला रहे हो, मतलब समाज में गलत गलत चीज़ों को फैला रहे हो, और वो भी इन इनोसेंट चिल्ड्रन के जो है दिमाग में, तो जो बच्चे हैं इन जो है मासूम बच्चों के दिमाग में। इससे वह जो है गुस्सा करके बोलते हैं कि या तो तुम जो है माफ़ी मांगो या यह स्कूल छोड़ के यह जो आइलैंड है इसको छोड़ करके यहाँ से चले जाओ। जो टीचर रहते हैं वह जो है माफ़ी मांगते हैं और लक्ष्मण शास्त्री की जो बातें रहती हैं उनसे मानो जो टीचर जो रहते हैं वह मतलब एक सुधर से जाते हैं, मतलब वह जो है यह सिर्फ समझ जाते हैं कि हाँ ये सब चीज़ें गलत हैं और फिर ऐसा चीज़ यह कभी करते नहीं हैं। अब जो एपीजे अब्दुल कलाम कहते हैं कि जो रामेश्वरम का समाज जो था उसमें से ज़्यादातर जो समाज के लोग थे वह धर्म को लेकर के कोई भेदभाव नहीं करते थे, मतलब कोई अलगाव का भावना नहीं रखते थे। लेकिन फिर भी थोड़े बहुत ऐसे लोग थे जो कि ये सब चीज़ों में थोड़ा सा रखते थे कि हाँ ये तो दूसरे धर्म का है, ये दूसरे धर्म का है। जैसे अभी हम लोग जानते हैं कि जहाँ पर अच्छे लोग होते हैं वहाँ पर भी रहता है कि कुछ लोग खराब होते ही हैं। इसी तरह रामेश्वर में ज़्यादातर लोग जो थे वह इन सब चीज़ों पे नहीं रहते थे, लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐसे थे जो मतलब अलगाव का भावना रखते थे। जैसा कि यहाँ बताया गया है कि जो इनके साइंस टीचर थे जिनका नाम था शिव सुब्रमण्यम अय्यर, जो कि ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण थे और उनकी जो वाइफ थी वह कंजर्वेटिव थी। तो यहाँ पे ऑर्थोडॉक्स और कंजर्वेटिव में इतना छोटा सा अंतर समझ सकते हो कि ऑर्थोडॉक्स का मतलब है कि पुराने जो भी रीति रिवाज है उनको मानना, कंजर्वेटिव भी यह चीज़ आता है, लेकिन कंजर्वेटिव में एक और चीज़ वो आ जाता है, वो होता है कि समाज का जो पहले का भावना था उसको भी अभी तक मान के चलना। जैसे समाज में लोग सोचता था कि जैसे जात पात को लेकर के बहुत अलगाव रहता था, उन सब चीज़ को मानते आना। तो यही इनकी जो पत्नी थी वो भी कंजर्वेटिव थी, मतलब कि जात पात को जो है मानने वाला, अलगाव रखने वाला। तो यहाँ पर ये जो थे साइंस टीचर जो थे, यह चाहते थे कि इस चीज़ को तोड़ दिया जाए। ये जो समाज में ये जो चीज़ है, बैरियर्स था, एक सोशल बैरियर, लोगों के बीच में अलगाव का जो कुछ भावना रहता है उसको बिल्कुल ही खत्म कर देना, ऐसे सभी लोग जो है एक साथ रह सके। और इसलिए वह जो है बहुत ज़्यादा वक्त जो है कलाम जो है मतलब एपीजे अब्दुल कलाम उनके साथ मतलब बिताते थे और कहते थे कि मैं चाहता हूँ कि तुम जो है बहुत ज़्यादा विकास करो और तुम जो है बड़े-बड़े शहरों में जो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे जो व्यक्ति सब होते हैं उनमें से एक बनो, मतलब कि तुम भी जो है बहुत पढ़े लिखे जो है बहुत बड़े व्यक्ति बनो। इसके बाद एक दिन जो है यह जो है एपीजे अब्दुल कलाम को अपने घर पर जो है खाने के लिए बुलाते हैं और इस बात से उनकी जो पत्नी थी, मतलब जो साइंस टीचर थी उनकी जो पत्नी थी, वो एकदम से डर जाती है कि अरे कोई मुस्लिम लड़का जो है मेरे घर पे आ रहा है, इससे मेरा जो रिचुअली प्योर किचन है। देखो यहाँ पर रिचुअली प्योर किचन कहने का मतलब हुआ कि पहले के लोग के दिमाग में यह भावना था कि दूसरे अगर धर्म का कोई व्यक्ति आता या फिर वो देखते कि अरे ये तो मेरे से छोटे धर्म का व्यक्ति है, तो जब वो व्यक्ति उनके घर पर आता तो वो लोग जो है अपने घर में जो उनका बर्तन होता है ना किचन में, उसमें वो खाना नहीं दिया करते थे। मतलब किसी दूसरे चीज़ में खाना दे देते, मतलब कोई दूसरा पत्ता का जैसे प्लेट आता है उसमें दे देते, लेकिन अपने बर्तन में नहीं देते। तो ये पहले के लोग का मेंटेलिटी था। तो जब एपीजे अब्दुल कलाम पहुँच जाते हैं अपने साइंस टीचर के घर पर, तो यहाँ पर शिवा सुब्रमण्यम अय्यर जो है वो बोलते हैं कि खाना निकालने के लिए उनको, लेकिन वो मना कर देते हैं कि नहीं मैं खाना नहीं निकालूंगी। तो ये क्या करते हैं, खुद से जाकर खाना निकालते हैं। अब देखो यह गुस्सा नहीं करते अपने वाइफ पर, बिल्कुल भी नहीं करते हैं, ना ही नाराज़ होते हैं, ना ही कोई गुस्सा करते हैं, ठीक है। यह खाना निकाल देते हैं, उसके बाद जो है एपीजे अब्दुल कलाम है उनके साथ ही में बैठकर जो है खाना खाते हैं। अब जो इनकी पत्नी रहती है वो पीछे से जो है छुपके से किचन डोर से सब देख रही होती है। अब एपीजे अब्दुल कलाम देखते हैं कि अरे यार ये तो चुपके से मुझे देख रही हैं। अब इनको ऐसा लगता है कि क्या पता वो मेरे खाने के तरीके को देख रही हूँ, या फिर कैसे मैं पानी पीता हूँ, या फिर कैसे मैं जो है नीचे का चावल गिर जाता है उसको नीचे से उठाकर ऊपर रखता हूँ, इन सब चीज़ को देख रही हूँ। मतलब कि इनको ऐसा लग रहा था कि वह जो है किचन से यह देख करके यह ध्यान दे रही हैं कि क्या मेरे खाने का तरीका या पानी पीने का तरीका अलग तो नहीं है। अब जो एपीजे अब्दुल कलाम थे, जब वो वापस अपने घर जाने वाले रहते हैं तो जो शिव सुब्रमण्यम अय्यर है वो कहते हैं कि अगले सप्ताह के एंड में वापस से आना डिनर पे, ठीक है। अब ये क्या होते हैं, हेजिटेट हो रहे होते हैं क्योंकि इनको देखे रहते हैं घर में जाकर के कैसे इनकी वाइफ जो है खाना नहीं निकालती और पीछे से देख रही होती हैं।
तब जो है इनके जो टीचर वो कहते हैं कि देखो उदास होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक बार तुम यह डिसाइड कर लोगे कि तुम्हें सिस्टम को चेंज करना है, तुम्हें कुछ बदलाव लाना है, तब तुमको कुछ प्रॉब्लम्स को जो है कन्फ्रंट करना पड़ेगा, मतलब उसका सामना करना ही पड़ेगा। अब अपने टीचर की बात सुन के जब वो अगले सप्ताह वापस आते हैं तो उस समय जो शिव सुब्रमण्यम अय्यर की जो वाइफ रहती है वो खुद से जो है किचन से खाना ला करके दोनों को ही सर्व करती है। तो यहाँ पर आप समझ सकते हो कि कैसे इनकी जो टीचर है वो अपनी पत्नी का जो मेंटेलिटी था उसको बदल दी है। उनकी पत्नी जो है वो देखी होंगी कि यार ये भी तो बच्चा ही है, आखिर हमारी तरह इंसान ही है। इस तरह वो भी समझ गए होंगे कि आखिर यह जो धर्म को लेकर के भेदभाव करना गलत है। तो इस तरीके से यहाँ पर इन्होंने अपनी पत्नी का जो सोच है वो बदल दिया। अब एपीजे अब्दुल कलाम कहते हैं कि जब सेकेंड वर्ल्ड वार खत्म हो गया और इंडिया को अब जल्दी जो है फ्रीडम मिलने वाली थी, तो उस समय गांधी जो है कहते हैं कि अब जो है हम अपना खुद का इंडिया बनाएंगे। और उस समय जो पूरा कंट्री रहता है उसमें अनप्रेसिडेंटेड ऑप्टिज्म, अनप्रेसिडेंटेड मतलब जो कभी पहले जो है किसी चीज़ को लोगों ने मतलब अंदर फील ना किया हो, और ऑप्टिज्म का मतलब हुआ आशा, मतलब जो पहले कभी किसी को आशा नहीं हुई थी वैसी आशा जो है भारत को दिखाई पड़ रही थी, भारत के लोगों में आ गई थी। अब जो है एपीजे अब्दुल कलाम कहते हैं कि उस समय वह अपने पिता से जो है परमिशन लेते हैं कि वह जो है रामेश्वरम को छोड़ करके रामनाथपुरम जाने के लिए, ताकि वहां पर वह जो है पढ़ाई कर सके डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स में। तो उस समय जो है इनके जो पिता हैं मानो जो वो सोच रहे हैं उसी चीज़ को बाहर कह रहे थे, मतलब उनके दिमाग में जो भी थॉट्स थे, जो भी उनका विचार था, उस चीज़ को मानो बाहर जो है निकाल कर बता रहे थे, कह रहे थे। वह कहते हैं कि अबुल, मुझे पता है कि तुम्हें जो है विकास के लिए जाना ही होगा। फिर कहते हैं क्या जो है सीगल धूप में अकेली बिना घोंसले के नहीं उड़ती। इनके कहने का मतलब है कि देखो जो सीगल है वो एक बर्ड होती है जो कि धूप में मतलब अपने नेस्ट से बहुत ही दूर जो है जाकर उड़ती है। आप कह सकते हो कि भोजन के तलाश में इन सब चीज़ों के लिए बहुत दूर जो है जाकर उड़ती है। तो ये कहते हैं कि क्या सीगल जो है धूप में नहीं उड़ती अपने बिना नेस्ट के, मतलब वो भी तो उड़ती है ना, तभी तो उसे कुछ चाहिए रहता है तो वो मिल पाता है। फिर वह जो है एपीजे अब्दुल कलाम की जो माँ रहती है वो हेजिटेंट मतलब सहमी हुई रहती है। उनको वह जो है खलील गिब्रन जो कि एक पोएट है उनकी मतलब बातें कहते हैं कि तुम्हारा बच्चा केवल तुम्हारा बच्चा नहीं है, वे जीवन के अपने तरीके से जीने की इच्छा के पुत्र और पुत्री हैं। यहाँ पे सिंपली कहने का मतलब है कि बच्चा जो है वो मतलब उसका क्या काम, वो उसका भी लाइफ होता है तो उसको भी जीने की जो है थोड़ी छूट मिलनी चाहिए। इसके बाद जो है कहते हैं कि वह जो है तुम्हारे थ्रू आया है, तुमसे नहीं आया है, इसलिए तुम उसे अपना प्रेम दे सकती हो लेकिन अपना विचार नहीं, क्योंकि उसके पास अपने विचार हैं। ठीक है? तो यहाँ पर सिंपल मैं कहूँ तो बच्चे जो हैं वो भी कुछ करना चाहते हैं। हाँ, छोटे जब बच्चे रहते हैं तो बहुत गलतियाँ करते भी हैं, तो उस समय उनके जो माता-पिता है वो उन्हें बताते हैं, उन्हें समझाते हैं, लेकिन जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तब उनका जो एम रहता है वो उन्हें जो है करने देना चाहिए। लाइक यहाँ पे सिंपली कहने का मतलब है कि माता-पिता को अपना बोझ नहीं देना चाहिए कि नहीं तुम्हें यही करना है, तुम्हें वो नहीं करना है, ये चीज़ नहीं करना चाहिए। बच्चा का जो एम है उसे उसको फॉलो करने देना चाहिए।
इस चीज़ को एक पॉजिटिव वे में लेना। अब ऐसा नहीं कि गलत काम करना शुरू कर दो। यहाँ पे कहने का मतलब हुआ कि अगर कोई बच्चा जो है मान लो क्रिकेटर बनना चाहता है, तो ऐसा नहीं कि उसको फैमिली से फोर्स मिले कि तुम सिंगर बनो वगैरह वगैरह।
तो एक चैप्टर और हमारा फाइनली खत्म होता है। अब आते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे जो है chapter number seven, reach for the top.
और इसके अंदर जो है हम लोग को दो पार्ट्स दिए गए हैं जिसमें हम जो है अलग-अलग जो है शख्सियत के बारे में जानने वाले हैं। तो यहाँ पर जो है चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले आपसे पूछा गया है कि आप जो है 3 से 5 ऐसे व्यक्तियों के नाम दें जिनको आप जो है आइडल मानते हैं, मीन्स इसको आप जो है आदर्श मानते हैं और उनके सक्सेस के लिए, उनके जो उनका अचीवमेंट है उसके लिए आप उनकी प्रशंसा करते हैं। और ये कोई भी हो सकते हैं, जैसे कि आपके हिसाब से कोई फुटबॉलर हो सकते हैं या कोई मेडिसिन के क्षेत्र में जैसे कोई डॉक्टर हो सकते हैं या कोई भी व्यक्ति हो सकता है जिसकी आप जो है प्रशंसा करते हो, जिन्हें जो है आप अपना आदर्श मानते हो। तो यहाँ पे ये जो पूरा चैप्टर हम लोग पढ़ने वाले हैं और चैप्टर जब हम लोग कंप्लीट कर लेंगे तो मैं आशा करूँगा कि आप जो है उन 3 से 5 व्यक्तियों के नाम जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दें जिनको जो है आप अपना आदर्श मानते हैं। तो यहाँ पे पार्ट 1 में हम लोग देखने वाले हैं संतोष यादव के बारे में, जो कि संसार के एकमात्र ऐसी महिला है जिन्होंने 2 बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई किया है। अब यहाँ पर इनके बारे में बताया गया है कि इनका जो जन्म है यह हुआ था हरियाणा के जोनियावास गांव में और इनका जो समाज था, मतलब जिस समाज में इनका जन्म हुआ था, वहां के लोगों का यह सोच था कि अगर जो है परिवार में एक लड़का जन्म लेता है तो वह जो है भगवान का एक आशीर्वाद है, लेकिन वही अगर एक लड़की जन्म लेती है तो उसे श्राप तो नहीं माना जाता, लेकिन उसका उतना अच्छी तरीके से वेलकम नहीं किया जाता जितनी धूमधाम से लड़कों का वेलकम किया जाता था। अब उस समय जो संतोष यादव थी, इनका जन्म हुआ नहीं था और एक होली मैन, मतलब कि एक जो है पवित्र आदमी, जैसे कि हम कह सकते हैं साधु संत जो थे, वह जा रहे थे। अब जो संतोष यादव की माँ है वह उनसे कहती है कि ये जो मेरा मतलब जो भी बच्चा होने वाला है, यह मैं चाहती हूँ कि संतोष हो। अब उस व्यक्ति को, उस होली मैन को यह लगता है कि यह जो है चाहती है कि इनको एक लड़का जन्म मतलब पैदा हो, इसलिए वह उनको बोलता है कि ठीक है, मैं आपको आशीर्वाद देता हूँ कि आपका जो है एक लड़का जन्म ले। तभी जो है बगल में इनकी जो है ग्रैंड मदर थी, मतलब जो संतोष यादव है उनकी दादी थी, वह कहती है कि नहीं नहीं, हमें लड़का नहीं चाहिए, हमें लड़की चाहिए। अब इस बात से वो जो होली मैन था वो भी बहुत आश्चर्य हो जाता है। वहां पे जितने भी लोग थे जो भी वहां पे मौजूद थे वो सब एकदम आश्चर्य में आ जाते हैं। मतलब समाज का ऐसा सोच था कि सब लड़का ही चाहते थे, लेकिन यहाँ पर इनका जो परिवार था वह चाहता था कि लड़की जन्मे, इसलिए सभी वहां पर बहुत ज्यादा जो है आश्चर्य में आ गए थे। अब होता भी कुछ ऐसा ही है, जो वो होली मैन रहते हैं वो बोलते हैं ठीक है, आपका जो भी आशीर्वाद है, जो आप चाहते हैं कि लड़की जन्मे, यह पूरा होगा।
और भाग्य भी यही लिखा हुआ था। संतोष जी थी उस परिवार की सिक्स्थ चाइल्ड थी, जिनमें से जो है पांच लड़के थे और यह एक लड़की थी, मतलब पांच भाइयों के लिए उनकी यह एक बहन थी। अब आप में से ज्यादातर बच्चे यह सोच रहे होंगे कि आखिर इनका नाम संतोष क्यों रखा गया था, क्योंकि संतोष तो जनरली एक लड़के का नाम होता है। तो देखो, इनका जो परिवार था वह इनका नाम संतोष इसलिए रखता है क्योंकि संतोष का अर्थ होता है कंटेंटमेंट, मतलब कि संतुष्टि। अब इनका नाम तो संतोष रहता है, लेकिन इनको अपने जीवन में बहुत सारी ऐसी चीजें रहती है जिससे संतुष्टि नहीं रहता है। जैसे कि इनका जो ट्रेडिशनल वे ऑफ लाइफ था, जैसे वहाँ के जो लोगों का यह सोच था कि लड़कियों को जो ऐसे ड्रेस पहनने चाहिए, ऐसे नहीं पहनने चाहिए, ये करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, तो ये चीज़ इनको बिल्कुल ही पसंद नहीं था। यह जो है अपने शर्तों पर जो है जीना चाहती थी, इसलिए यह सबसे पहले क्या करती हैं कि जो ट्रेडिशनल इंडियन ड्रेसेस होते हैं जो कि गर्ल्स पहनती हैं, उसको ना पहन करके वह प्रीफर की शॉर्ट्स पहनना। इसके साथ ही यह कहती हैं कि जब वह पीछे मुड़ के देखती है, मतलब जब वह अब अपने अतीत को देखती हैं, तो बताती है कि मैं एकदम स्टार्टिंग से ही जो है बहुत ज़्यादा डिटरमाइंड थी, मतलब कि दृढ़ निश्चय रखती थी। जैसे कि अगर वो चीज़ चाहती है करना तो उस पर पूरा फोकस्ड हो जाती। अगर वो किसी चीज़ को चुनती जो कि सही है और वह एक रैशनल पाथ है, मतलब कि रीजनेबल है, लॉजिकल है, मतलब कि वह करने के पीछे उनके पास एक सही रीज़न है, तब वो उस चीज़ पे अड़ी रहती। वो कहती है कि चाहे अगर किसी को बदलना है तो वो मैं नहीं बदलूंगी, मेरा समाज, मेरे आसपास के लोग बदल जाए, लेकिन मैं नहीं बदलूंगी। अगर मैंने किसी चीज़ को चुना है जो सही है, उसके पीछे कोई रीज़न है, तो मैं वही करते रहूंगी। संतोष के जो पेरेंट्स थे वह बहुत ज़्यादा अमीर थे क्योंकि उनके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन था। वह चाहते थे ईज़िली जो है संतोष को एक अच्छे से स्कूल में जो है दिल्ली भेज करके पढ़ा सकते थे, लेकिन वह ऐसा नहीं करते हैं। वह जो है गांव के ही एक लोकल स्कूल में उनका एडमिशन कर देते हैं। और ऐसा इसलिए क्योंकि गांव वालों में ज़्यादातर यह सोच था पहले कि नहीं, बच्चे को जो है अपने से ज़्यादा दूर नहीं भेजना चाहिए। फिर क्या हुआ कि इस बात से जो है संतोष को बहुत बुरा लगता है। वह सोचती है कि वह इस सिस्टम से लड़ाई करेंगे, मतलब ये जो सोच बना हुआ है इस चीज़ से वह लड़ाई करेंगे, कभी अपने पेरेंट्स को कहेंगे कि ये गलत है, उनको जो है बाहर जाके पढ़ना है। लेकिन वह उस समय शांत रहती हैं और सोचती हैं कि जब सही वक्त आएगा तब वो जो है ऐसा कहेंगी। और सही वक्त इनका आता है जब यह सोलह साल की हो जाती है, क्योंकि गांव में पहले यह था कि जब लड़की सोलह साल की हो जाती तभी जो है उसका शादी कर दिया जाता था। इसलिए अब इनके भी पेरेंट्स जो है इन पर दबाव डाल रहे थे कि अब जो है तुम्हारी शादी कर देनी चाहिए। तो यह जो है एकदम से कहते हैं कि नहीं, मुझे शादी नहीं करना है जब तक मैं जो है प्रॉपर एजुकेशन नहीं पा लेती। उसके बाद वो कहते हैं कि मैं जो है यहाँ से दिल्ली जाऊंगी और वहाँ पर पढ़ाई करूंगी। तो उनके पेरेंट्स जो है बोलते हैं कि अच्छा ठीक है तुम जाओ, लेकिन जो भी पैसा तुम्हारे एजुकेशन में लगेगा हम लोग वो पे नहीं करेंगे। तब यह जो एकदम शांत स्वभाव से कहती हैं कि अच्छा ठीक है, मैं जो है पैसे कमाऊंगी पार्ट टाइम जॉब करके और फिर जो है अपने स्कूल का जो फी है वह पे कर दूंगी। अब इस बात को सुन करके उनके जो पेरेंट्स थे वह बोलते हैं कि ठीक है तुम जाओ पढ़ने, हम जो है फी पे कर देंगे।
संतोष के अंदर हमेशा से जो है थोड़ा सा और ज़्यादा जो है पढ़ने की इच्छा थी। मतलब जब भी वो पढ़ाई करती तो सोचती कि यार थोड़ा सा और ज़्यादा पढ़ लेती हूँ, थोड़ा सा और ज़्यादा पढ़ लेती हूँ। इसी तरह इन्होंने जो है बाद में अपना हाई स्कूल भी जो है पास कर लिया और वह जयपुर चली गई, जहाँ पर वह जो है महारानी कॉलेज में जो है दाखिला लेती हैं और वहीं पर जो है कस्तूरबा हॉस्टल में जो है वह एक रूम ले लेती हैं। जो कस्तूरबा हॉस्टल था वह जो है अरावली हिल्स के सामने था, मतलब आप कह सकते हो कि हॉस्टल के सामने क्या था, अरावली हिल्स था। तो यह जो है हमेशा जो है अपने कमरे से उस हिल पर चढ़ते हुए लोगों को देखती, मतलब जो गाँव वाले लोग उस पर चढ़ा करते थे उनको वो देखा करती। वो देखती कि वो ऊपर चढ़ते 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 फिर दिखना ही बंद हो जाते हैं, मतलब इतना ज़्यादा ऊपर चढ़ जाते हैं। फिर वह जो है एक दिन डिसाइड करते हैं कि वह खुद वहाँ पर जाएँगी। जब वहाँ पर जाते हैं तो देखते हैं कि वहाँ पर ज़्यादा लोग थे ही नहीं, मतलब कुछ सिर्फ माउंटेनर्स थे, मतलब जो पहाड़ पहाड़ पे चढ़ाई करते हैं। तब यह उनसे पूछती है कि क्या मैं आपको ज्वाइन कर सकती हूँ, मतलब क्या मैं आपके साथ पहाड़ पे चढ़ सकती हूँ? तो वह जो है बहुत अच्छा एक पॉजिटिव जो है इनको रिप्लाई करते हैं। वह कहते हैं कि हाँ, मतलब वह क्या करते हैं तो इनको जो है और कॉन्फिडेंस इनके अंदर बूस्ट कर देते हैं। तब इनके अंदर अब यह मोटिवेशन आ जाता है कि अब जो है इनको क्लाइंबिंग करनी है और इस चीज़ को वह ठान लेती हैं। इसके बाद वह पैसा जो है जमा करना शुरू करती हैं और फिर वह Uttarkashi Nehru institute of mountaineering में जो है एडमिशन लेती है। मतलब अब यह क्या सीखना शुरू करती हैं कि चढ़ाई कैसे की जाती है। यह बताती हैं कि इनका जो जयपुर का सेमेस्टर था वह अप्रैल में ख़त्म होने वाला था, लेकिन वह जो है और ज़्यादा वक्त लेने लग गया और नाइनटीन ऑफ मई को ख़त्म हुआ। अब इनको जो है उत्तरकाशी जाना था 21 तारीख को। अब देख सकते हो आपके बीच में सिर्फ एक दिन का गैप मिल रहा है, तो इस वजह से यह जो है अपने घर मतलब कि गांव नहीं जाती हैं, यह सीधे जो है चली जाती है उत्तरकाशी, जहां पर उनकी ट्रेनिंग होने वाली रहती है। फिर यह जो है अपने पिता को जो है अपने पेरेंट्स को आप कह सकते हो कि यह लेटर लिखती है, इसमें वह माफ़ी मांगती है कि मुझे जो है उत्तरकाशी जाना पड़ा था, इस वजह से मैं नहीं आ पाई क्योंकि मेरे पास वक्त नहीं था। ट्रेनिंग स्टार्ट होने के बाद हर साल जो है यह बहुत अच्छा परफॉर्म करती थी, चीज़ों को बहुत जल्दी सीखती थी। इन्होंने अपने बॉडी को ऐसा बना लिया था कि वह कोल्ड को और एल्टीट्यूड को जो है अब सह सकता था, मतलब ज़्यादा ऊंचाई पर जाती या वहाँ पर ठंड रहता है तो उस सब चीज़ों को सह सकता था। इसके साथ इनका जो आयरन विल था, मतलब दृढ़ निश्चय कि उनको जो है पहाड़ पर चढ़ाई करनी ही है, इस चीज़ का निश्चय, फिजिकल एंडोरेंस मतलब कि शारीरिक सहनशीलता, कि बॉडी को भी उन्होंने स्ट्रांग बनाया हुआ था ताकि वह जो है चीज़ों को सह सके। इसके बाद अमेजिंग मेंटल मेंटल टफनेस, क्योंकि उनका जो माइंड था वो भी बहुत टफ था, इस वजह से वह इतना बड़ा डिसीजन ले पाए कि उनको जो है माउंटेनिंग करना है। तो यही फिर यहाँ पे बताया जाता है कि इनका ये जो हार्ड वर्क था यह जो है बहुत ज़्यादा मतलब कह सकते हो कि पहचान में आया, जान में आया जब यह 1992 में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई कर लेती हैं। यहाँ बताया गया है कि जो अरावली हिल्स से माउंटेनर्स थे उन्होंने जब उनसे पूछा था कि क्या मैं आपके साथ जो है चढ़ाई कर सकती हूँ, तो उसके बाद से जो है उसके चार साल बाद ही उन्होंने जो है माउंट एवरेस्ट पर जो है चढ़ाई की थी। मतलब समझ सकते हो कि चार साल के अंदर जो है वह माउंट एवरेस्ट पर चढ़ गई, जहां पर बहुत मुश्किल होता है चढ़ाई करना। इसके बाद यह दुनिया की यंगेस्ट मतलब सबसे जवान औरत बनी जो कि माउंट एवरेस्ट पर जो है चढ़ाई की थी।
इसके बाद इनका बताया जा रहा है कि इनका जो क्लाइंबिंग स्किल था, फिजिकल फिटनेस था, मेंटल स्ट्रेंथ था, यह जो है बड़े-बड़े जो सीनियर्स थे उनके, उन सबको जो है इम्प्रेस करता है। ये कैसे इतनी कम उम्र में जो है इतना ज़्यादा इनका मतलब बॉडी टफ था, इनका माइंड जो है इतना टफ था, जिस वजह से यह जो है उतना मतलब हाई लेवल पर क्लाइंब कर पाए। और इस वजह से लोगों के अंदर एक अलग ही जो है इनका एक पहचान बन जाता है, एक अलग ही लोगों के दिल में इनका एक जगह बन जाता है। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि 1992 में जब वह एवरेस्ट मिशन कर रही थी, मतलब जब वह माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई कर रही थी, तो उस समय साउथ कोल की तरफ, यह माउंट एवरेस्ट का आप बोल सकते हो एक तरफ का हिस्सा है, तो वहाँ पर जो है एक क्लाइंबर पड़ा हुआ था जो कि मर रहा था। तो उनकी यह बहुत मदद करती हैं, लेकिन फिर भी वह उन्हें नहीं बचा पाती है। मतलब वह जो क्लाइंबर रहता है वह मर जाता है, यह बचाने की बहुत कोशिश करती है फिर भी। लेकिन जो एक और क्लाइंबर रहता है जो कि रहता है मोहन सिंह, उनकी यह जान बचा पाती हैं और वो भी नहीं बच पाता अगर यह अपना ऑक्सीजन उनसे शेयर नहीं करती। मतलब कि एक और व्यक्ति रहता है जिसके साथ ऑक्सीजन शेयर करती है तभी वह बच पाता है, अदरवाइज वो भी मर जाता। माउंट एवरेस्ट में चढ़ाई करने के 12 महीने बाद, इन सिंपल कहूँ तो एक साल बाद जो है संतोष को Indo Nepalese women's expedition, expedition का अर्थ होता है साहसिक यात्रा, जिसमें साहसिक यात्रा मतलब होगा कि बहुत करेज भरा हुआ यात्रा जो औरतें करती हैं उसमें बुलाया जाता है। तो यह बोलते हैं कि ठीक है मैं आपको ज्वाइन कर लूँगा और इस वजह से वह उनकी एक मेंबर बन जाती हैं। फिर यह वापस से जो है माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई करती हैं और सक्सेसफुली जो है उस पर चढ़ जाती हैं। तो यही यहाँ बताया जा रहा है कि यह एक ऐसी पहली वुमेन बनी जो कि दो बार माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई की थी और इस वजह से उस साल जो है इंडिया का जो है एक बहुत ही अच्छा दर्जा जो है मिला एनल्स ऑफ माउंटेनियरिंग में। मतलब कि जैसे हर साल देखा जाता है कि कौन जो है किस कंट्री के जो लोग हैं वो ज़्यादा माउंटेनिंग किए हुए हैं, तो उसी तरह वो देखा गया कि उसमें इंडिया को बहुत अच्छा दर्जा मिला था। इसके बाद जो है उनको जो है इंडियन गवर्नमेंट जो है वह पद्मश्री जो है मतलब देती हैं, जो कि एक नेशनल टॉप ऑनर है। तो आप खुद समझ सकते हो कि उन्होंने इतना ज़्यादा हार्डवर्क किया है तो ये मिलना तो मतलब था ही, इसलिए जो है इनको पद्मश्री जो है यह दिया जाता है। अब यहाँ पे यह बताती हैं जब ये वर्ल्ड के टॉप पर थी, मतलब यहाँ पर बताया जा रहा है कि जब वो माउंटेन के टॉप पर थी तब उनको कैसा फील होता है। तो ये कहती हैं कि जब मैं ऊपर पहुँचती हूँ तो कुछ पल तो मुझे लग जाते हैं समझने में कि मैंने इतना महान उपलब्धि को पाया है, क्योंकि उन्हें ऐसा फील आता है कि उनके उसके पीछे कितना उनका हार्ड वर्क था जिससे कि उनको यह उपलब्धि मिली है। फिर वो बताती हैं कि वह जो है तिरंगे झंडे को जो है मतलब इंडियन ट्राई कलर को जो है निकालती हैं और फिर वहाँ पर उसको लगा देती हैं उस उस माउंटेन के टॉप पर। और फिर कहते हैं कि उनका ये जो फीलिंग था वह उसको डिस्क्राइब नहीं कर सकते, मतलब उनको इतना ज़्यादा वहाँ पर पहुँचने के बाद खुशी हुई थी, उनके अंदर जो फीलिंग आई थी।
और जब भारत के फ्लैग को ऊपर जो है लहराते हुए देख रही थी तो उनको अंदर से जो है इंडियन होने का प्राउड फील हो रहा था। वो किसी को भी होगा, जब भी कोई व्यक्ति इतना बड़ा उपलब्धि करता है तो उसको फील होता है कि चलो उसने अपने देश के लिए कुछ बड़ा किया है। तो फिर वहाँ पर बताया जाए एट लास्ट कि वह जो है एक बहुत ही गंभीर एनवायरमेंटलिस्ट थी, मतलब कि एनवायरनमेंट को लेकर के बहुत ज़्यादा वह गंभीर थी कि उसके अंदर कोई गंदगी ना फैलाए, ये सब बहुत ज़्यादा सोचती थी। इसलिए जब यह जो है हिमालय पे चढ़ाई की थी तो आते वक्त जो है वह 500 किलो तक गार्बेज हिमालय से नीचे लाई थी। अब स्टार्ट करते हैं पार्ट टू को, जिसके अंदर हमें मारिया शारापोवा के बारे में बताया गया है। इनके बारे में बताया गया है कि यह एक रशियन गर्ल है, मीन्स ये रशिया से बिलोंग करती हैं और इन्होंने सिर्फ 18 साल की उम्र में जो है वुमेन्स टेनिस में जो है सबसे पहला स्थान प्राप्त किया था। मतलब वर्ल्ड में जो है ये नंबर वन टेनिस प्लेयर बनी थी वुमेन्स में। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि मारिया शारापोवा जो है उनमें कुछ ऐसी बात है जो सभी को आकर्षित करती है। अब ये ऐसा नहीं है कि उनके स्माइल या फिर उनके जो है अट्रैक्टिव क्लॉथ्स की वजह से हो, बल्कि ये जो कुछ बात थी जो सभी को आकर्षित करती थी, यह उभर कर आई, यह बाहर आई जब मंडे 22 अगस्त 2005 में मारिया शारापोवा वर्ल्ड की number one women's tennis player बनी। मतलब कि उस वक्त जो है वह वुमेन्स टेनिस में सबसे नंबर वन पर थी। और यह जो है मुकाम पाने में उन्हें कुछ ज़्यादा वक्त नहीं लगा, बल्कि उन्होंने जो है टीन एज में, मतलब 18 साल की उम्र में ही जो है उन्होंने यह मुकाम पाया था। और अगर देखा जाए प्रोफेशनली तो जब ये बचपन से ही वैसे प्रैक्टिस करती थी, बट जब ये प्रोफेशनली खेल में उतरी, मतलब जब इन्होंने खेलना शुरू किया लाइक टूर्नामेंट्स वगैरह, तब उसके बाद से उन्हें चार साल लगे इस मुकाम पर पहुँचने पे। और जैसा कि हम जानते हैं कि इस दुनिया में कंपटीशन हर फील्ड में भरा पड़ा है, चाहे वो खेल का हो या फिर पढ़ाई का। तो इसे आप एक चीज़ तो समझ सकते हैं कि जब इन्होंने इतनी कम उम्र में इतनी बड़ी उपलब्धि को पाया था, इसका मतलब कि इन्होंने जो है बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क किया होगा और साथ में बहुत सारी चीज़ों के सेक्रीफाइस भी इन्होंने की होंगी। तो यहाँ पे यही बताया जा रहा है कि जब ये नौ साल की थी, तो जिस उम्र में बहुत ही ऐसे कम बच्चे होते हैं जो कि सेक्रीफाइस कर पाते हैं चीज़ों की, तो उस उम्र में मतलब कि इनका भी टेंथ बर्थडे आने भी वाला था, लेकिन वो उसको नहीं बना पाती हैं और अपने पिता के साथ, जिनका नाम रहता है यूरी, उनके साथ जो है यूनाइटेड स्टेट्स चली जाती है, जहाँ पर वह फ्लोरिडा में जाती हैं। अब ये जाते इसलिए हैं क्योंकि इनको जो है टेनिस पसंद रहता है और इसलिए वहाँ पर वो जो है ट्रेनिंग लेने जाती है। मतलब कि आप बोल सकते हो कि जो टेनिस है उसका प्रैक्टिस करने जाती है, वहाँ पर ट्रेनिंग लेने जाती हैं। इनकी जो माँ रहती है, जिनका नाम रहता है येलेना, ये उनके साथ नहीं जाती हैं। मतलब कि यह जो है अपनी माँ के बिना ही अपने पिता के साथ वहाँ पर जाती हैं और लगभग दो साल तक जो है अपनी माँ से दूर रहती हैं। अब आप समझो कि जब एक बच्ची जो कि नौ साल की हो, वो अपनी माँ से जब दूर रहती है तो उसको कितना बुरा लगता हो, क्योंकि चाहे कोई भी बच्चा हो जो इतना छोटा होता है वो अपनी माँ से दूर रहता है तो उसे बहुत ही ज़्यादा दुख होता है। तो यही चीज़ यहाँ पर अपने बारे में ये बताती हैं कि इन्हें भी जो है बहुत ज़्यादा जो है दुख हुआ था।
फिर जो इनकी माँ जब आने वाली होती हैं, तब इनका जो वीज़ा रहता है, इनकी माँ का वीज़ा जो रहता है, वह ठीक से बन नहीं पाता है और इस वजह से उनकी जो माँ है वो इनके पास नहीं आ पाती हैं। तो इससे यह एक चीज़ सीख जाती हैं कि जब भी आपको कुछ मतलब बड़ा अचीव करना रहता है, तब आपको जो है उसकी कोई कीमत चुकानी पड़ती है। वही यहाँ पे ये कहती हैं कि इनको जो है टेनिस में एक्सीलेंस करना था, मतलब कि बहुत अच्छा जो है उपलब्धि प्राप्त करनी थी, इसलिए उनको जो है कीमत चुकानी पड़ रही थी उसकी। इसका यहाँ पे कहने का मतलब हुआ कि देखिए यह जो है अपनी माँ से दो साल से भी अधिक तक जो है उनसे दूर रही। तो यहाँ पे बताते हैं कि जब भी किसी व्यक्ति को कुछ बड़ा उपलब्धि प्राप्त करना रहता है, कुछ अच्छा करना रहता है, चाहे वो खेल से रिलेटेड हो या फिर कोई पढ़ाई से रिलेटेड, तो उसके लिए उसको कुछ ना कुछ जो है सेक्रीफाइस करना पड़ता है, मतलब किसी ना किसी चीज़ की कीमत चुकानी पड़ती है। तो यहाँ पे अब ये कहते हैं कि मैं बहुत अकेला महसूस करती थी, मैं अपनी माँ को जो है बुरी तरीके से मिस करती थी, मतलब कि उनकी बहुत याद आती थी क्योंकि अपनी माँ से यह दूर थी। और इनके जो पिता थे वो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करते थे, मतलब उनसे जितना हो सकता था वह उतना काम किया करते थे ताकि वह जो है इनका जो टेनिस का ट्रेनिंग है उसको जारी रख सके। मतलब जो भी उसमें फ़ी लग रहा है, इसके साथ जो भी वहाँ पर खर्चे लग रहे हैं रहने के लिए या फिर किसी भी चीज़ के लिए, तो उन सबको पूरा कर सके, इसलिए वह जो है इनसे नहीं मिल पाते थे। अब ये कहती है कि मैं बहुत ज़्यादा छोटी थी, इसलिए मैं आठ बजे ही सोने चली जाती थी। लेकिन जो बाकी वहाँ पे जो लोग थे, जो भी वहाँ पे ट्रेनिंग कर रहे थे, वो ग्यारह बजे रात तक आते थे और मुझे जो है ऑर्डर देने लग जाते थे उठा करके कि जाओ मेरे रूम को जो है संवार दो, मतलब सभी चीज़ को ऑर्डर में रख दो और जो है उसको साफ कर दो। ये कहती है कि मैं डिप्रेस नहीं हुआ करती थी, मतलब कि बहुत ऐसे बच्चे होंगे जो छोटे बच्चे होते हैं, जब उनसे इतना काम कराया जाएगा तो गुस्सा आ जाएंगे। तो बोलती थी कि मैं ऐसा नहीं मतलब करती थी, मैं अपने ऊपर जो है डिप्रेशन को हावी होने नहीं देती थी, बल्कि मैं शांति से डिटरमाइंड होकर के और मेंटली टफ होकर के वहाँ पर रहती थी। वो बोलते तो मैं काम भी कर दिया करती थी। ये कहती हैं कि मैंने सीख लिया था कि कैसे खुद की केयर की जाती है, इसलिए मैंने कभी भी जो है क्विट करने का नहीं सोचा, क्योंकि मैं जानती थी कि मैं जो कर रही हूँ उसको मैं चाहती हूँ, इसलिए मैं कर रही हूँ। मतलब उनको टेनिस जो है बहुत पसंद था और वो चाहती भी थी कि वह जो है टेनिस के फील्ड में बहुत अच्छा करे, इसलिए वह डिटरमाइंड होकर उस काम को करती रहती हैं। फिर वो बताती हैं कि जब आप एक ऐसे जगह से आते हो जहाँ पर आपके पास कुछ भी नहीं था और जब आपके पास कुछ भी नहीं रहता है, तो यह चीज़ जो आपको बहुत ज़्यादा भूखा और डिटरमाइंड बना देता है। मतलब जब आपके पास मान लो कोई आदमी रहता है जो बहुत गरीब था, उसके पास कुछ भी नहीं था, उसके पास कुछ भी नहीं रहता है, तो जो उसका गोल रहता है तो उसको चाहने की बहुत ज़्यादा इच्छा रखता है। इस वजह से वो डिटरमाइंड हो जाता है कि यार मेरे पास कुछ भी नहीं है, तो मैं इसलिए उस गोल को पाकर रहूँगा ताकि मेरे पास कुछ हो, मैं जो चाहता हूँ वो मुझे मिले। इसे कहती हैं कि मुझे जो है बहुत ज़्यादा बेइज्जती सहनी पड़ी थी, क्योंकि वहाँ पर जैसे आप देख सकते हो कि लोग इनसे काम करवा दिया करते थे कि नहीं मेरा जाकर रूम का साफ सफाई कर दो, लेकिन फिर भी वह जो है इस इंसल्ट को जो अपने ऊपर हावी होने नहीं देती और जो है अपने ड्रीम के लिए जो है एकदम दृढ़ निश्चय के साथ मतलब डिटरमाइंड होकर जो है अपना मतलब वर्क किया करती थी, अपना ट्रेनिंग किया करती थी।
और ये जो टफनेस है ये आज भी इनके अंदर है, मतलब आज भी ये जो है बहुत ज़्यादा डिटरमाइंड होकर के जो है अपने काम को करती हैं बहुत हार्डवर्क के साथ। और यही एक रीज़न था कि उन्हें जो है 2004 में विम्बलडन में लेडी सिंगल क्राउन मिला। लेडी सिंगल क्राउन का मतलब हुआ कि दोनों तरफ जो है सिंगल लेडीज होती हैं और वो खेलती हैं, उनमें जो जीतता है उनको मिलता है। और इस तरीके से जो है वह जो है बहुत तेज़ी से जो है वर्ल्ड नंबर वन स्पॉट पर आए, किसमें, तो वुमेन्स टेनिस में। और उस साल की जो है वर्ल्ड की number one women's tennis player ये बनी थी। अब बताया जा रहा है कि जब भी इनके जर्नी के बारे में लोग जानते हैं तो ये समझते हैं कि साइबेरिया के फ्रोजन प्लेन से आई है, मतलब कि साइबेरिया के बर्फीले मैदानों से। वहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए यहाँ पे ये कहा जा रहा है। और उसके बाद ये जो है बहुत जल्दी जो है इतना ऊंचाई पर जो आ गए, मतलब कि वर्ल्ड के नंबर वन पर आ गई थी। और टेनिस फैंस जो है उनके दिलों में इन्होंने अपना एक जगह बना लिया था। इसके साथ ये जो यंगस्टर्स हो गए, जो टीन एजर्स हो गए, उनको यह शो करती हैं, बताती हैं कि सेंटीमेंट के लिए जगह नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप भावनाओं से बंधे रहेंगे तो आप जो है कुछ बड़ा अचीव नहीं कर पाएंगे। जैसे कि अगर ये अपने माँ के साथ रहती, ठीक है, माँ से दूर होना नहीं चाहती, तो ये हो सकता था कि आज इनके बारे में हम ना पढ़ रहे होते, ठीक है। तो इन्होंने बहुत सेक्रीफाइस किया है, अपने भावनाओं पर जो है बहुत नियंत्रण किया है। अब इनसे पूछा जाता है कि आपने जो सेक्रीफाइस किए हैं और जो आप चाहती थी, क्या आपको वो मिला है? आपने जो सेक्रीफाइस किया उससे आपको वो चीज़ मिला है? तो ये कहती हैं कि हाँ। और फिर ये बताती हैं कि ये जो है बहुत कॉम्पिटिटिव थी, मतलब कि ये जो पूरा वर्ल्ड है ये कॉम्पिटिशन से भरा हुआ है और ये भी बहुत कॉम्पिटिटिव थी, मतलब कि बहुत हार्डवर्क करती थी अपने काम को लेकर के, जो भी ये काम करती वो उसमें बहुत हार्डवर्क अपना लगा देती थी। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि मारिया शरापोवा थी वह अमेरिकन एसेंट में जो है बोलती थी। अब इसको समझाने के लिए देख लो, जैसे कि मैं बिहार से हूँ, अगर आप में से कोई व्यक्ति जो है मुंबई से होगा या फिर किसी और जगह से, तो हम जब बातें करेंगे ना तो हमारा जो है बातों में थोड़ा डिफरेंस आपको आएगा, उच्चारण हम लोग का थोड़ा अलग होगा, ठीक है। तो यही होता है एक तरीके से एसेंट, कि हम लोग जो बोल रहे हैं तो हमारा लय थोड़ा सा अलग होगा। तो इनका भी जो उच्चारण था वो कैसा था, अमेरिकन था। फिर भी इनसे जब पूछा जाता है तो ये बताती हैं कि मैं जो एक रशियन हूँ, क्योंकि ये रशिया से बिलोंग करती हैं, रशिया की नागरिक हैं, और सभी के डाउट ये सॉल्व करते हुए बोलती हैं कि मैं एक रशियन हूँ और भले ही ये सच है कि यूएस जो है मेरे ज़िंदगी का सबसे बड़ा जो है पार्ट है, क्योंकि उन्होंने सबसे ज़्यादा वक्त अपनी ज़िंदगी कहाँ बिताया तो यूएस में, क्योंकि वो नौ साल के बाद ही यहाँ पर आ गई थी। और ये कहते हैं कि जब भी रशिया चाहेगा कि मैं उनकी तरफ से ओलंपिक्स खेलूं तो मैं ज़रूर खेलूंगी। इसके बाद जैसे हर टीनेजर्स की कुछ ना कुछ हॉबीज़ होती है, इस तरह इनकी भी जो है कुछ हॉबीज़ थी, जैसे कि इनको फैशन पसंद था, सिंगिंग पसंद था और डांसिंग पसंद था। इसके साथ ये जो है आर्थर कैनन डॉयले जो है उनकी नॉवेल्स जो है पढ़ना पसंद करती थी। तो ये चीज़ आप याद कर सकते हैं, हो सकता है एमसीक्यू में पूछ दे। इसके बाद बताती है कि इनको जो है इवनिंग गाउन्स, जो कि एक ड्रेस है जो इस तरीके का दिखता है, ये पहनना भी पसंद था। इसके साथ जब ये खाती थी तो जैसे हमें भी होता है कुछ खाने पसंद होता है, ये कहती हैं कि पैनकेक, ठीक है, जिसपे चॉकलेट पूरा एकदम भरा पड़ा हो उस पर रखा हो, उसके साथ ऑरेंज ड्रिंक जो है इनको पीना पसंद था। तो ये थोड़ा सा अजीब लग रहा हो कि भाई पैनकेक के साथ चॉकलेट के साथ ऑरेंज ड्रिंक, बट हाँ इनको जो है ये चीज़ें पसंद ही करना।
अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि मारिया शारापोवा को पिजन होल्ड मीन्स कैटेगराइज नहीं किया जा सकता है। अब यहाँ पे कुछ लोग जैसे कह सकते हैं कि अरे यार वो तो खेल का मैदान था इसलिए वो इतना हार्ड वर्क करके चली गई, पढ़ाई में थोड़ा अलग होता है, या फिर कुछ लोग और तरीके से कह सकते हैं कि यार ये तो विमेंस में जो है इसलिए कर पाए। तो देखो ये कहा जा रहा है कि इस तरह से किसी को हम लोग कैटेगराइज नहीं कर सकते और इनको भी हम लोग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इन्होंने जो चीज़ जो पाया था उसके पीछे इनका टैलेंट भी था, इनका इच्छा भी था कि सक्सेस को लेकर के, जिसके लिए बहुत कड़ी मेहनत करती थी और सेक्रीफाइस करने के लिए भी तैयार रहती थी। इसके वजह से ये जो है वुमेन्स टेनिस में जो है वर्ल्ड के नंबर वन पर आई थी। तो यही बात है कि अगर कोई व्यक्ति जो है डिटर्मिनेशन रखता है, ठीक है, वो सेक्रीफाइस करता है उस चीज़ के लिए और मतलब पूरी लगन से वो काम को करता है हार्डवर्क के साथ, तो चाहे वो कोई भी फील्ड हो, ऐसा नहीं कि सिर्फ खेल का है, कोई भी फील्ड हो उसके अंदर वो सक्सेस ज़रूर कर जाएगा। और इवन अगर वो चाहता है उसमें टॉप होना तो वो टॉप भी हो जाएगा, बट अगर वो इन सभी चीज़ों को अपने अंदर रखता है जो कि होता है डिटर्मिनेशन, इसके साथ सेक्रीफाइस भी करनी पड़ती है। अब देखो हो सकता है कुछ लोग जो है इनसे ईर्ष्या करें कि यार ये तो बहुत पैसे कमा रही हैं। इसी पर जब ये बात इनसे पूछा जाता है तो ये बताती हैं कि ये जो टेनिस से जो भी पैसे कमा रहे हैं, मतलब जो भी मॉनेटरी गेन्स हो रहा है, इनको पैसे मिल रहे हैं, उस पर कहते हैं कि हाँ सही बात है कि पैसे जो है यहाँ मोटिवेशन है, मतलब इनसे हमें मोटिवेशन मिलता है। क्योंकि देखो अभी का ऐसा वक्त है कि ऐसा आप कोई नहीं कह सकता है कि यार पैसे तो मायने नहीं रखते हैं, सभी को चाहिए रहता है, चाहे वो छोटा बड़ा हो कैसा भी हो। लेकिन होता क्या है ना कि अगर आप अपने हार्डवर्क के पीछे रहते हैं, जैसे कि ये बताती हैं कि टेनिस में जो है टेनिस एक बिजनेस भी और एक स्पोर्ट्स भी है, और इनका जो क्या एम था तो इनको जो है टेनिस में नंबर वन बनना था। चलो पैसे की बात अलग है, पैसे तो आए ही नहीं इनके पास, लेकिन ये चाहते क्या थी टेनिस में नंबर वन बनना। जैसे ये नंबर वन बनी, बहुत सारे लोग आए हों कि यार इसका एडवर्टाइजमेंट कर दीजिए, इसका कर दीजिए, ठीक है, इसी तरह बहुत ज़्यादा जो इनको उसके लिए पैसे मिले होंगे। अब देखो दोनों में मैंने आपको पार्ट्स बता दिए, इन दोनों में मैंने बहुत ज़्यादा ही कुछ वर्ड्स को जो है बोला होगा, लाइक डिटर्मिनेशन, हार्ड वर्क। तो ये आप समझ सकते हो कि जो इसका मोरल है वो ये है कि आपको जो है अपने काम को लेकर बहुत ज़्यादा डिटरमाइंड होना चाहिए और हार्ड वर्क करना चाहिए। इसके साथ सेक्रीफाइस तो आता ही है, वो इसी के साथ एड ऑन हो जाता है कि हाँ भाई सेक्रीफाइस तो करना ही पड़ेगा। जैसे कि उनको आप देख सकते हो वो भी जो है दिल्ली चली गई थी पहले पढ़ने के लिए, फिर उसके बाद जो है उनको माउंटेनियरिंग करना था उसके लिए वो चली गई, और यहाँ पर ये जो है अपनी माँ से दूर गई, फिर अपने पिता से भी नहीं मिल पाते थे क्योंकि वो भी बहुत हार्डवर्क करते थे। तो इसलिए कह सकते हो कि सेक्रीफाइस भी हर जगह होता है।
तो इस तरह ये चैप्टर भी खत्म होता है। अब देखते हैं चैप्टर नंबर एट को, जो कि है काठमांडू। इसको लिखा गया है विक्रम सेठ के द्वारा, जो कि बताते हैं कि जब अपने जर्नी से वो जा रहे होते हैं अपने घर, तब वो काठमांडू में रुकते हैं, तो वहाँ पे वो कैसा महसूस करते हैं जब वो वहाँ के टेम्पल्स में घूमते हैं, उसी चीज़ को यहाँ बताया गया है।
लेखक विक्रम बताते हैं कि वह अपने सफ़र से बहुत ज़्यादा थक गए थे, इसलिए थोड़ा आराम करने के लिए वह एक सस्ता और अफोर्डेबल होटल में एक रूम रेंट पर लेते हैं। कुछ घंटे सोने के बाद अगली सुबह वह शाह के सन यानी एक व्यक्ति है उसके बेटे और नेफ्यू यानी भतीजा के साथ वह काठमांडू के दो टेम्पल्स को विजिट करने के लिए चले जाते हैं इन दोनों के साथ। पहला टेम्पल रहता है पशुपतिनाथ और दूसरा है बौद्धनाथ स्तूप, जिसको बुद्धिस्ट श्राइन ऑफ काठमांडू भी कहा जाता है।
जब ये पशुपतिनाथ टेंपल में जाते हैं तो वहाँ पर देखते हैं कि एक साइन बना हुआ था, उस पर यह लिखा हुआ था कि इसमें सिर्फ हिंदूज लोग ही जो है अंदर जा सकते हैं। वहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ था और अटर कन्फ्यूज़न था, यानी उस भीड़ में समझ नहीं आता कि कौन लोग क्या कर रहा है। सभी लोग जल्दी जल्दी अपना काम कर रहे थे। बहुत अलग अलग तरह के जो एनिमल्स है, बर्ड्स है, वो भी यहाँ वहाँ घूम रहे थे और बहुत सारे लोग जैसे कि कुछ सामान बेचने वाले लोग हैं वो भी यहाँ वहाँ घूम रहे थे। जो लोग थे अंदर जो पूजा कर रहे थे वो चाहते हैं कैसे कैसे पुजारी का नज़र उन पे पड़ जाए, क्योंकि आप जानते हो जब बहुत ज़्यादा भीड़ रहता है तो अंदर जाने पे लगता है कि कैसे जो आप पूजा करो, कैसे प्रसाद लेके निकलो। इसी तरह जो राइटर है वो भी अंदर जाते हैं, वो भी फूल चढ़ाते हैं। उसके बाद वो देखते हैं कि एक रॉयल प्रिंसेस थी, वो वहाँ पर दिखती हैं, जिसके लिए सभी लोगों ने ऐसे रास्ता अपनी होते छोड़ दिया था, बना दिया था। फिर वो देखते हैं कि मेन एंट्रेंस पर कुछ फॉरेन लोग थे जो कि एकदम अलग ही सैफरन कलर के ड्रेस पहने हुए थे और जिसको देख करके जो वहाँ का पुलिस कह सकते हो वो जाने नहीं दे रहा था अंदर, क्योंकि वह कह रहा था कि नहीं आप लोग हिंदू नहीं हो, देखने में आप लोग हिंदू नहीं लगते हैं, इसलिए वहाँ का जो पुलिस था आप गार्ड कह सकते हो वो उन लोगों को एंटर करने नहीं दे रहा था। दो बंदर एक दूसरे से लड़ रहे थे, जिसमें से एक दौड़ कर जाता है तो वह शिवलिंग के ऊपर कूदता है। उसके बाद फिर वो देखते हैं कि एक होली रिवर यानी एक पवित्र नदी बागमती टेंपल के बगल से ही फ्लो करती है, मतलब साइड से बहती है। इन्होंने देखा कि वहाँ पर जो क्रीमेटेड क्रीमेटेड यानी जो लोग मर चुके थे उनके बॉडी का अंतिम संस्कार किया गया था और वॉशर वुमेन यानी जो औरत सब थी वह कपड़े धो रही थी और बच्चे पानी में नहा रहे थे। फिर उन्होंने नोटिस किया कि कोई बालकनी से जो फूल और पत्ते जो भगवान को चढ़ाए जाते हैं और जब वो सूख जाते हैं उसको पानी में डाल रहा था। फिर यह बताते हैं कि ये स्मॉल टेंपल या श्राइन को जो कि आधा एक स्टोन प्लेटफॉर्म से यानी स्टोन पर टिका हुआ था उससे आधा वो बाहर निकला हुआ था और वो किनारे पर था रिवर के। कहा जाता है कि जब वो पूरी तरीके से पानी में चला जाएगा तो गॉडेस बाहर निकलेंगी और इससे जो इवल पीरियड है कलयुग का वह खत्म हो जाएगा। अब ये जाते हैं बौद्धनाथ टेम्पल, जिसके बारे में डिस्क्राइब करते हैं कि वह एक होली प्लेस है यानी पवित्र जगह है बुद्धिस्ट लोगों के लिए और वहाँ पर जाने पर बहुत ज़्यादा काल्मनेस फील होता है यानी बहुत शांति मिलता है। उसके अगल बगल में रोड बना हुआ था उस टेंपल के, यानी चारों तरफ से रोड था जिससे लोग वहाँ पर आ जा सके। और वहाँ पर उस रोड के किनारे पर तिब्बतियन मार्केट था जहाँ पर तिब्बत से आकर के लोग हमेशा के लिए रह रहे थे। वह बहुत सारे सामान जैसे बैग्स, प्रिंटेड ड्रेस और ज्वेलरीज बेच रहे थे। अब यहाँ पर हमें यह दोनों टेंपल के बीच में थोड़ा बताते हैं कि जब ये पशुपतिनाथ टेंपल में गए थे तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ था, लेकिन वही बौद्धनाथ टेंपल जो कि बहुत ज़्यादा शांत था, इवन दो वह कुछ बिजी स्ट्रीट से घिरा हुआ था, यानी उसके आसपास में सड़कें थी, गाड़ी ये सब आए जा रहे थे, लेकिन फिर भी उस मंदिर में बहुत ज़्यादा शांति थी। कहते हैं काठमांडू बहुत ही क्राउडेड प्लेस है, मतलब बहुत भीड़ भाड़ वाला इलाका है। वहाँ पर जो है बिजिएस्ट स्ट्रीट में, मतलब जहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ है, इससे मतलब समझ जाओ कि वहाँ पर कोई देवी देवता का स्थल है और वहाँ पर देवी देवता जो है उन्हें सजा कर रखा गया है। फिर ये सड़क पे बताते हैं कि वहाँ पर सड़कों पे बहुत सारी चीज़ें बेची जा रही होती है। कुछ एग्जाम्पल्स यह देते हैं जैसे कि फ्रूट सेलर्स, फ्लूट सेलर यानी बांसुरी बेचने वाले, हॉकर्स ऑफ पोस्ट कार्ड यानी जो पर्चे सब देते हैं, सब मंदिर सब फोटो वगैरह रहता है। फिर चॉकलेट्स हो गए, वेस्टर्न कॉस्मेटिक्स, फिल्म रोल्स, फिर वहाँ पे बहुत से आपको सुनने के लिए मिलते हैं, ऐसे सॉन्ग्स हो गए फिल्म के, car horns, cycle bells, stray cows जो है वो आवाज़ जैसे निकाले होते हैं, जैसे गाय जो है बोल रही होती है। इस तरह बहुत सारी चीज़ें सुनने को मिलती है, देखने को मिलता है वहाँ पर। और ये बोलते हैं कि वहाँ पर इन्होंने मार्जी पेन खरीदा, जो कि एक तरह का स्वीट है। फिर यह कॉर्न खरीदते हैं, जो कि भुट्टा ऐसा आप देखते हो रोड पर जैसे दिया जाता है आपको, कोल में जो है उसको पका करके उस पर पूरा नींबू ऐसा मार कर दिया जाता है। इसे खरीदने के बाद यहाँ पे खरीदते हैं कुछ लव स्टोरी से रिलेटेड कॉमिक बुक्स को, देन डाइजेस्ट मैगजीन्स को, जो कि आप पढ़ सकें। देन जब ये स्वीट्स और कॉर्न खा लेते हैं तो उसके बाद यहाँ फिर कोका कोला खरीदते हैं। देन ऑरेंज एक ड्रिंक है उसे खरीदते हैं ताकि आप पी करके एकदम बेटर फील कर सकें। इन्होंने पहले सोच रखा था कि यह एकदम एडवेंचरस रूट लेकर के घर पहुंचेंगे। जैसे इन्होंने बताया कि यह बस या ट्रेन लेकर के पहले सोचे थे कि यह पटना जाएंगे, देन वहाँ से बोट से यह गंगा नदी से होते हुए बनारस से होते हुए इलाहाबाद पहुंचेंगे। देन वहाँ से फिर ये वापस बोट लेंगे और उस बोट से वह इलाहाबाद से फिर यमुना नदी से होते हुए आगरा पहुंचते हुए दिल्ली जाएंगे। देन फिर वो सोचते हैं कि इतना जो प्लान रहता है इसको ये छोड़ देते हैं, क्योंकि पहले इतना थक गए थे कि इनका ये जो एडवेंचर ट्रिप था इसको रोक करके वह सीधा फ्लाइट ले लेते हैं काठमांडू से दिल्ली तक का। यानी समझ सकते हो इतना जो इन्होंने प्लान बनाया था, सोचा था, वो सब खत्म। इन्होंने अब नेपाल एयरलाइन के ऑफिस से अपना टिकट खरीदा था अगला दिन का फ्लाइट के लिए। अब ये बताते हैं कि जब ये जा रहे होते हैं तो होटल के कॉर्नर पर एक फ्लूट सेलर था, यानी वही बांसुरी बेचने वाला। इन्होंने देखा कि उसने बहुत सारे फ्लूट रखे थे, जैसे मानो पचास साठ फ्लूट थे, जो कि उसके बॉडी पे पॉर्क्यूपाइन की तरह से देखने में लग रहा था, जैसे कि उसके बॉडी पे कांटे की तरह होता है। इन्होंने देखा कि वो बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से फ्लूट्स को बजा रहा था और बिल्कुल भी ऐसा नहीं था कि वो ज़बरदस्ती अटेंशन किसी का चाहता हो, बल्कि अगर कोई बीच में आता खरीद लेता था तो अच्छी बात है, अदरवाइज़ वो बजाता और जब वो हल्का थक जाता तो वहाँ पर वो बीच बीच में ही अपने पास में उसका एक फ्रूट सेलर था, उससे वो बीच बीच में हल्का बात करते रहता, देन वो फिर बजाता। उसको देख के ऐसा लगा था कि मानो उसका वो रूटीन बेसिस पे वो करता और वो बहुत सालों से ऐसा करता आ रहा हो, क्योंकि बहुत ही अच्छा वो बजा ले रहा था। उस बांसुरी बजाने वाले के पास बांसुरी में जैसे आप देख सकते हो कि फ्लूट्स तो थे ही, कुछ और भी अलग क्रॉस फ्लूट्स फिर रिकॉर्डर्स वगैरह भी थे। अब यह कहते हैं कि ऐसा कोई भी कल्चर नहीं है जिसका खुद का फ्लूट ना हो, जैसे कि इंडिया का बोलते हैं कि हिंदुस्तानी फ्लूट है या डीप बांसुरी। देन आगे कुछ और भी एग्जाम्पल इन्होंने दिया था, जैसे कि रेड नी रिकॉर्डर, ये सब फ्लूट हैं, जापानीज साराहुची। इस तरह साउथ अमेरिका फ्लूट है ब्रिदी फ्लूट, चाइना का है चाइनीज़ का हाई पिच चाइनीज़ फ्लूट, इसी तरह और भी बहुत सारे फ्लूट्स के नाम बताते हैं। आगे बताते हैं कि जितने फ्लूट्स हैं उनको बजाने का जो तरीका है पूरे यूनिवर्सिटी में कि उसे जो है ब्रीथ के द्वारा यानी फूंक करके ऐसे सांसों के द्वारा जो है उसे बजाया जाता है। यहाँ बताते हैं कैसे जो बांसुरी की जो बांसुरी हो गया उसे मुंह से बजाया जाता है, देन उसके जो भी होल्स हो गए उस पर उंगली रख करके आप अलग अलग साउंड्स निकाल सकते हैं, जैसे कि आपने बजाया भी होगा इसको। इसी तरह जितने भी प्रकार के जो अलग अलग फ्लूट्स हो गए वो लगभग ये सभी ऐसे ही काम करते हैं, सभी इसी तरह जो है बजाए जाते हैं।
इन्होंने एक और बात कही कि जितने भी बांसुरी हम लोग बजाते हैं तो वो जो साउंड मर्ज होकर निकलते हैं बांसुरी से, वो एक बहुत ही कॉमन साउंड है। जैसे कि ह्यूमन वॉइस एक कॉमन साउंड है जो कि हर जगह सुनने को मिल जाता है, इस तरह बांसुरी भी है। आप मैक्सिमम जगह देखोगे तो बांसुरी की आवाज़ जो है आपको सुनने को मिल जाएंगे, और ऐसे जगह पे जो बनारस जैसे जगह हो गई यहाँ पर तो और ज़्यादा। इन्होंने कहा कि पहली बार यह बांसुरी की उसी आवाज़ से इतना ज़्यादा सरप्राइज हुए थे, क्योंकि देखो ये बोलते हैं कि पहले भी इन्होंने बांसुरी का आवाज़ सुना हुआ है, जैसे कि यह पहले भी किसी बाहर अब्रॉड गए थे तो वहाँ पर भी इन्होंने बांसुरी का आवाज़ सुना था, लेकिन एकदम कैजुअली इन्होंने सुन लिया था, इतना ध्यान नहीं दिया था। लेकिन पहली बार ये कहते हैं कि इन्होंने इतना डिटेल में बांसुरी का जो है आवाज़ उसको सुना है। तो ये था पूरे इस चैप्टर में। तो फाइनली ये चैप्टर भी खत्म हुआ। हम अब नए चैप्टर पर आ गए हैं जो कि लास्ट चैप्टर है, इफ आई वर यू। ये लिखा गया है डॉगलस जेम्स के द्वारा। ये चैप्टर बहुत ही फनी है, भले थोड़ा लंबा है, बट हाँ इससे आपका माइंड रिफ्रेश जरूर हो जाएगा। तो बिना किसी देरी के चलो चैप्टर को स्टार्ट करता हूँ। इस कहानी में एक इंट्रूडर यानी एक ऐसा व्यक्ति जो बिना इजाजत किसी एक घर में घुस जाता है, वह एक बार जेरार्ड के घर में घुस जाता है जो कि एक प्ले राइट रहता है, यानी नाटक लिखने वाला रहता है। इस इंट्रूडर को नहीं पता है कि जिसके घर में घुसा हुआ है वो एक नाटक लिखने वाला व्यक्ति है। तो यहाँ कहानी की शुरुआत में कहा जा रहा है कि जेरार्ड फ़ोन से बात कर रहा होता है और कहता है कि उस व्यक्ति को बोलना कि वो डायरेक्टली मुझसे बात करे। उसी बीच फ़ोन पर बात करते हुए वो बोलता है कि अच्छा ठीक है, मैं दस मिनट में पहुंच रहा हूँ, देन गुड बाय कहता है और फ़ोन का रिसीवर यानी जो आप टेलीफोन देखते हो ना, उसका रिसीवर को नीचे रख देता है। अब इसे जो कि निकलना रहता है तो यह पैकिंग करना शुरू करता है। यह दीवान के पास जाता है जो कि एक टाइप का सोफ़ा है जिसके आर्म्स नहीं होते हैं, और वहाँ पर अपना पैकिंग करना शुरू कर देता है बैग में। जब वो पैकिंग कर रहा होता है उसी बीच उसे कुछ आवाज़ सुनाई देता है। तभी देखता है कि एक व्यक्ति गेट के राइट साइड से अंदर घुस रहा होता है एकदम साइलेंटली। तभी वो एक टेबल से टकराता है तो उसको आवाज़ आता है। वो व्यक्ति देखने में एकदम इसकी तरह दिख रहा था और उसके पास एक बंदूक था। यह इंट्रूडर जेरार्ड की तरह इसलिए दिख रहा था क्योंकि उसने वैसा ड्रेसअप किया था, मतलब लगभग सारे ड्रेसअप जो भी उसने कोट पहना हुआ था और फिर टाई लगाना, फिर पैंट, जो सब था वो सब जेरार्ड की तरह था। उसके साथ इसने बस एक टोपी एक्स्ट्रा पहना हुआ था। ये इंट्रूडर एक क्रिमिनल रहता है जो कि एक पुलिसमैन को मार कर भाग रहा होता है और उसे पुलिस चेस कर रही होती है, इसलिए वो यहाँ पर आके छुप जाता है। जेरार्ड एकदम प्लीजेंटली यानी एकदम आनंदपूर्वक उस इंट्रूडर यानी स्ट्रेंजर को कहता है कि तुम्हें देख करके मैं बहुत ज़्यादा सरप्राइज हुआ। इंट्रूडर कहता है कि हाँ, मुझे अच्छा लगा कि तुम मुझे देख करके खुश हो, लेकिन ये जो तुम्हारी खुशी है ये ज़्यादा देर तक नहीं रहेगी जब तुम्हें पता चलेगा कि मेरा इंटेंशन क्या है, यानी कि उसका इरादा क्या है यहाँ आने का। अब वो कहता है जेरार्ड को कि अपने दोनों हाथों को ऊपर करो। जेरार्ड उसे बोलता है कि तुम्हारा ये जो पूरा बिहेवियर है ये बहुत ही ड्रामेटिक लग रहा है, यानी ड्रामा की तरह, और बहुत अननेचुरल या फिर नॉट नेचुरल, एकदम नेचुरल नहीं लग रहा है कि जैसे सच में तुम कोई क्रिमिनल हो। इंट्रूडर कहता है कि तुम कोशिश कर रहे हो कंपोज्ड यानी काल्म, फिर और रुक जाता है वो। इस पे जेरार्ड कहता है कि अच्छा तुम कहने की कोशिश कर रहे हो कि मैं काल्म और नॉन साइलेंट यानी एकदम बेपरवाह, एकदम रिलैक्स्ड फील कर रहा हूँ, यानी कोई भी एंजाइटी या इंथुजियाज्म यानी कोई भी जोश या फिर कोई भी एंजाइटी ये सब नहीं दिखा रहा हूँ।
इंट्रूडर कहता है कि हाँ हाँ मेरे बात को पूरा करने के लिए तुम्हारा शुक्रिया, लेकिन ये जो तुम स्मार्ट बन रहे हो ना, ये ज़्यादा तुम स्मार्ट नहीं बन पाओगे। तुम कुछ ही देर बाद जो है मैं टॉर्चर जब तुम्हें करूँगा तो तुम रेंगोगे यहाँ पर, यानी तुम जो ये स्मार्ट बन रहे हो ये कुछ ही देर में ख़त्म हो जाएगा। जेरार्ड इंट्रूडर से बोलता है कि अच्छा ठीक है, पहले मुझे कहीं कंफर्टेबली यानी आराम से बैठ जाने दो। इंट्रूडर बोलता है ठीक है, कुर्सी पर जाकर बैठ जाओ। लेकिन जेरार्ड जाता है कुर्सी के बाहर, लेकिन बगल में जो दीवान था उधर बैठ जाता है। अब इंट्रूडर बोलता है कि चलो अब तुम्हारे बारे में बातें की जाए। जेरार्ड इसे बोलता है कि चलो कोई तो है जो कि सिंपैथेटिक यानी मेरे प्रति सहानुभूति दिखा रहा है, मतलब कोई आदमी मेरे प्रति कंसर्न्ड है। फिर ये अपने पास्ट के बारे में बताने जाता है कि जब मैं छोटा था तो मुझे चोरी कर लिया था जिप्सीज यानी रोमानिया वाले लोग। और फिर बोलता है कि जब मैं 32 का था तो मैंने देखा कि मैं अपने आप को एक एसेक्स कॉटेज में पाता हूँ, मतलब आप बोल सकते हो एक जगह का नाम है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो जेरार्ड है वो थोड़ा सा सस्पेंस का फीलिंग ला रहा था, यानी थोड़ा उसको घुमा रहा था। तभी इस पे इंट्रूडर बोलता है कि ये सब मुझे नहीं जानना है, जो मैं बोलता हूँ, जो क्वेश्चन मैं पूछता हूँ उसके बारे में बताओ। और फिर बोलता है कि क्या यू लिव हियर अलोन, और फिर कुछ देर रुक करके बोलता है वेल डू यू, क्या तुम रहते हो। तो इस पर जेरार्ड बोलता है कि जैसे तुमने ये क्वेश्चन पूछा है ऐसा लग रहा था जैसे मानो कि तुम मुझे बता रहे हो कि मैं यहाँ अकेले रहता हूँ, लेकिन अब लग रहा है कि तुमने यह पूछा है कि हाँ क्या मैं अकेले यहाँ रहता हूँ, तुम ये क्वेश्चन के बारे में पूछ रहे हो। इंट्रूडर फिर वापस से वही बोलता है बात पे जोर देते हुए कि क्या तुम यहाँ अकेले रहते हो। तो जेरार्ड बोलता है कि अच्छा क्या होगा अगर मैं जवाब नहीं दूँ, मतलब कुछ भी मैं ना बोलूँ। तो इंट्रूडर कहता है कि तुम्हें इतना तो सेंस होगा ही कि तुम अपने आप को हर्ट नहीं करना चाहते होगे। तो इसी पर जेरार्ड बोलता है कि हाँ बात तो सही है, क्योंकि गुड सेंस तो तभी इस्तेमाल आता है कि वो एक मतलब मानो एक एबिलिटी है जो कि पेन को अवॉइड करने में यूज़ होता है, ना कि पेन को डिज़ायर करने में, मतलब पेन की इच्छा करने में। फिर वो बोलता है कि अच्छा तुम क्या सोचते हो मिस्टर, रुक जाता है। तो इंट्रूडर बोलता है कि मेरा नाम जो है उस पर इतना ध्यान मत दो, तो मुझे तुम्हारा नाम पसंद है मिस्टर जेरार्ड। फिर बोलता है कि अच्छा तुम्हारा क्रिश्चियन नेम क्या है। तो जेरार्ड बोलता है विंसेंट चार्ल्स। अब इंट्रूडर उससे पूछता है कि क्या तुम कोई कार चलाते हो। जेरार्ड सीधे बोलता है नहीं। इंट्रूडर बोलता है ये झूठ है, तुम किसी बेवकूफ़ के साथ डील नहीं कर रहे हो, मैं बहुत ही स्मार्ट हूँ, मैं बल्कि तुमसे ज़्यादा स्मार्ट हूँ, और मैं जानता हूँ कि तुम कार चलाते हो और इसलिए तुम केयरफुल रहो, वाइस गाय। मतलब उसको बोलता है कि इतना ज़्यादा तुमको स्मार्ट बनने की जरूरत नहीं, क्योंकि मैं जानता हूँ कि तुम कार चलाते हो। जेरार्ड उस इंट्रूडर से कहता है क्या तुम अमेरिकन हो या फिर तुम सिर्फ नकल कर रहे हो। जेरार्ड गुस्सा हो जाता है, बोलता है कि देखो ये टॉय नहीं है, ये रियल गन है, और हाँ मैं चाहूँ जब भी इसे तुम्हें मार सकता हूँ, इसे जो मैं सिर्फ पूछ रहा हूँ उसके जवाब दो। जेरार्ड बोलता है ठीक है ठीक है, इसे तुम नीचे रख दो, ऐसे मैं तुम्हारी मतलब मदद करूंगा जो भी तुम पूछते हो। फिर वो बोलता है कि देखो मैं हाँ मेरे पास एक कार है, लेकिन वो एक कॉर्नर में जो गैराज है उसी में रखा हुआ है। अब यहाँ इंट्रूडर एक और क्वेश्चन पूछता है कि तुमसे कौन-कौन मिलने आते हैं, मतलब कौन फ्रिक्वेंटली मिलता है। तो ये जेरार्ड बोलता है कि ज़्यादा कोई विजिटर नहीं आते हैं, जैसे कि कुछ बेकर हो गया, ग्रीन ग्रॉसर मतलब फल बेचने वाला, दूध बेचने वाला, ये सब आते हैं। और कोई भी इतना मतलब बदर नहीं किया हुआ है कि कोई अंदर आके मेरे साथ इतना रहे, मतलब कोई तुम्हारी तो इतना इंटरेस्टिंग नहीं था।
इंट्रूडर फिर बोलता है कि अच्छा मैं ये जानता हूँ कि तुम भले एक क्रिश्चियन हो, लेकिन तुमने कहीं भी ट्रेड्स पीपल नहीं देखा। ट्रेड्स पीपल यानी क्रिश्चियन टीचर जो कि चर्च में पढ़ाते हैं, मतलब ये चर्च नहीं जाता था, सिंपली वो बोलना चाह रहा था। जेरार्ड बोलता है कि अच्छा लगता है तुमने मेरे बारे में बहुत कुछ जाना है, तो अब तुम कुछ अपने बारे में बता दो, क्योंकि तुमने इतना मेहनत करके जो मेरे बारे में जाना है तो मुझे भी तो जानने का मौका मिलना चाहिए कि तुम क्या करते हो। इंट्रूडर बोलता है कि देखो मेरे पास दिमाग है और मैं जानता हूँ कि मुझे वो दिमाग कैसे और कहाँ लगाना है और मैंने वहीं पर लगाया है। जेरार्ड फिर बोलता है कि अच्छा तुमने फिर क्या अचीव किया इतना तेज दिमाग रखकर, क्योंकि मेरे एक छोटे से घर में घुसने के लिए तुम्हें दिमाग तो नहीं लगाना पड़ा होगा। तो इंट्रूडर बोलता है अच्छा तुम्हें सरप्राइज होगा तुम जब तुम जानोगे कि आखिर मैं तुम्हारे घर में घुसा ही क्यों हूँ। जेरार्ड बोलता है हाँ तुम्हारे एक्शन से ऐसा लग रहा था कि तुम किसी रीजन से घुसे हो जो कि शॉकिंग होगा। जेरार्ड पूछता है उससे कि अच्छा तुम किस तरह के क्राइम करते हो और क्राइम में क्या तुम स्पेशलिस्ट हो, यानी मतलब एकदम माहिर हो। इंट्रूडर इस पे कहता है कि मेरी स्पेशलिटी है जूल चोरी करना, होता है जो भी जवाहरात होते हैं उन सबको चोरी करना, और इसलिए ये जो तुम्हारी कार है यह मेरे लिए एक ट्रीट की तरह और एक डैंडी बस की तरह काम करेगी। मतलब एक तो फायदा उससे होगा कि कार मिल गया और डैंडी बस एक ट्रैप की तरह, ताकि जो पुलिस है उसको ट्रेस ना कर पाए। जेरार्ड इससे बोलता है कि अरे यहाँ एसेक्स में, मतलब इस जगह पर जहाँ पे लोग रहते हैं, यहाँ पर बहुत ही मुश्किल से जूल जो है मिलते हैं, और अगर तुम पूरा जगह ढूंढ भी लोगे तो तुम्हारा पूरा व्यर्थ जाएगा मेहनत और तुम्हें कोई भी जूल नहीं मिलने वाला है। इसी तरह ये बोलता है कि हाँ यहाँ जुएल तो बहुत कम है, इसी तरह कॉप्स भी बहुत कम है, तो पुलिस भी बहुत कम है, इसलिए यहाँ पर मैं शांति से जी सकता हूँ कुछ वक्त के लिए। जेरार्ड बोलता है कि अरे ये क्या बात हुआ, तुम यहाँ पे आ रहे हो एकदम इतना सडन, तुम्हें किसी ने इन्वाइट यहाँ नहीं किया है। तो इंट्रूडर बोलता है कि मैंने तुम्हें बताना नहीं समझा ज़रूरी कि यहाँ पर मैं रहने वाला हूँ, क्योंकि वैसे भी तुम यहाँ पर नहीं रहोगे। जेरार्ड पूछता है कि अच्छा ऐसा क्यों? तो इंट्रूडर बोलता है क्योंकि यही तो तुम्हारा सरप्राइज है, क्योंकि मैं तुम्हें मारने वाला हूँ। <laughs> अब जेरार्ड बोलता है कि ये थोड़ा हार्श नहीं हुआ? इंट्रूडर बोलता है कि बड़ा सरकाजम के साथ कि आ, बहुत मुझे बुरा लग रहा है ऐसा करते हुए, लेकिन क्या करूँ, मैं तुम्हें थोड़ा पसंद करने लग गया था, लेकिन अब जो भी हो मुझे ऐसा करना ही पड़ेगा, मुझे तुम्हें मारना ही पड़ेगा। जेरार्ड बोलता है कि तो तुम अपने क्राइम्स में इतने जो तुमने अपराध किए उसमें मर्डर को क्यों ऐड कर रहे हो, ये तो बहुत बड़ा स्टेप हो गया जो तुम लेने जा रहे हो। इंट्रूडर बोलता है कि ये देखो ये मैं फन के लिए नहीं कर रहा हूँ, मुझे बहुत पहले से पुलिस जो है हॉन्ट हंट कर रही है, मतलब कि इसको पकड़ने की कोशिश कर रही है, और मैंने पहले भी एक मर्डर कर चुका है, इसलिए वो मुझे दो बार तो नहीं लटका सकते हैं। फिर इस पर जेरार्ड बोलता है कि अच्छा मतलब तुम प्लान कर रहे हो ग्रेटिट्यूअस, यानी कि बिना कोई इरादा रखे डबल किलिंग करने का। फिर बोलता है कि चलो मैं मानता हूँ कि तुम्हारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन आखिर तुम्हें इससे मिलेगा क्या? इंट्रूडर बोलता है कि देखो इससे मुझे फ्रीडम मिल जाएगा। मैं खुद की बात करूँ तो मैं तो एक रैट की तरह हूँ जो कि फंसा हुआ है, लेकिन मैं विंसेंट चार्ल्स जेरार्ड के नाम से फ्रीली इधर उधर घूम सकता हूँ। अब ये बोलता है कि मैं खा सकता हूँ, घूम सकता हूँ, और जहाँ जहाँ पुलिस दिखते हैं अब उनसे छुप के डर के भागने की जरूरत नहीं है, मैं वहाँ पर भी आराम से जा सकता हूँ। जेरार्ड यहाँ पे बोलता है कि देखो ज़्यादातर मेलो ड्रामा में तो जो नाटक है उसके अंदर जब विलेन किसी को मारने में लेट कर देता है, जितना डिले कर रहा होता है उतना ज़्यादा फिर बाद में वो फ्रस्ट्रेट हो जाता है। ऐसा रीज़न क्या है, क्योंकि उसमें बहुत सारे उसको सीन देखने को मिल जाता है, ऐसे उसको कुछ नया पता चल गया, फिर किसी वजह से वो डर गया मारने से वगैरह वगैरह। तुम फिर ये बोलता है कि तुम बहुत लकी हो, क्योंकि ये तो बिना कुछ सोचे समझे इसको मारने जाया था जेरार्ड को। तो कहता है कि वो जेरार्ड को मार करके विंसेंट चार्ल्स जेरार्ड खुद बन जाएगा, यानी उसका नकल करेगा। और इसलिए वो जो है नकल करता है कॉल में बात करने की, जैसे कि जेरार्ड बात कर रहा था सेम वैसा ही। अब इंट्रूडर जो है वही मिमिक करना, पूरा परफॉर्म जैसा करता था जेरार्ड सेम उससे करना, वैसा ड्रेसअप ये सब करने का। फिर जेरार्ड बोलता है कि देखो तुम उतने अट्रैक्टिव नहीं लग रहे हो, मतलब वो जब ऐसा कर रहा होता है। अभी जेरार्ड बोलता है कि देखो मैंने अभी कहा था कि तुम लकी हो बाकी सब मेलोड्रामेटिक के विलन से, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि मैं तुम्हारी जो इंटेलिजेंस है उसकी प्रशंसा कर रहा था, उसका सम्मान कर रहा था, बल्कि मैं बोल रहा हूँ कि तुम मुझे बिना किसी गुड रीज़न के नहीं मारोगे, और हाँ तुम मुझे जाने भी दोगे, और मैं शुक्रगुजार हूँ कि तुमने मुझे अभी तक तो नहीं मारा। इंट्रूडर बोलता है अरे जल्दी बोलो, तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है, जल्दी बताओ। जेरार्ड बोलता है कि देखो तुम यही ना चाहते हो कि तुम पुलिस से एल्यूड यानी कि उनसे बच निकलो मुझे मारने के बाद मेरी आइडेंटिटी लेकर के। जेरार्ड बोलता है कि यही तुम चाहते हो। इंट्रूडर बोलता है कि हाँ बिल्कुल यही। अब जेरार्ड बोलता है तुम्हें लगता है क्या ये काम करेगा? इंट्रूडर बोलता है देखो मैंने सब प्लान कर लिया है। हुआ ये था कि मैं एक जॉब करता था टाउन में, लेकिन कुछ चीज़ें गलत हो गई तो उसके बाद मैंने एक कॉप को मार डाला, तब से मैं सिर्फ डॉज कर रहा हूँ, मतलब मैं यहाँ वहाँ सिर्फ भाग रहा हूँ। जेरार्ड बोलता है कि और तुम मतलब बचते बचते उन लोग से भागते हुए यहाँ तक पहुँच गए हो, है ना? तो इंट्रूडर बोलता है कि हाँ मैं फिर आया था एल्सबरी में, उस वक्त तुम कार में बैठे हुए थे और दो लोग तुम्हारे बारे में बात करते हैं, जिसको सुन करके लगता है कि तुम बहुत ही क्वीर यानी बहुत ही विचित्र और बहुत ही मिस्ट्री वाले आदमी हो। जेरार्ड बोलता है अच्छा मैं एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि आखिर मैं ऐसा क्यों हूँ। तभी इंट्रूडर बीच में इंटरप्ट करते हुए बोलता है कि देखो जैसे तुम ऑर्डर जो है अपने फ़ोन से कर देते हो, फिर कभी कभार तुम एकदम अचानक से गायब हो जाते हो, फिर वही अचानक से तुम, तुम कभी घर वापस आ जाते हो। फिर वो कहता है कि यही सब चीज़ें हैं जो कि मैं करना चाहता था, मतलब तुम जैसे तुम ये करते हो और तुम्हारे बारे में सुन करके मैं मतलब मानो मेरा एक सबसे लकीएस्ट ब्रेक था वो। जेरार्ड बोलता है कि मतलब तुम्हें इतना भी अंदाज़ा नहीं लग रहा है कि तुम ये समझो कि आखिर मैं इतना मिस्ट्री जैसा क्यों हूँ, मतलब ऐसा जो करता हूँ ऐसा क्यों करता हूँ। इंट्रूडर कहता है कि अब तुम मुझे बोर कर रहे हो, और जैसे ही वो बंदूक उठाता है मारने के लिए तो जेरार्ड बोलता है कि देखो अगर तुम खुद के नाम पे नहीं तो अगर तुम मेरा आइडेंटिटी लेते हो तब भी तुम मरोगे। और जेरार्ड बोलता है कि यही है मेरा बड़ा सरप्राइज। जेरार्ड एक्सप्लेन करता है कि तुम तो ये सोचते होगे कि जैसे मैं कभी आता हूँ कभी एकदम से चला जाता हूँ यहाँ से, ना ही मैं ज़्यादा लोगों से मिलता हूँ, ना ही मैं ट्रेड्स पीपल यानी जो क्रिश्चियन टीचर्स होते हैं चर्च में, ना ही मैं उनसे मिलता हूँ। और तुमने इन सब चीज़ों को देख करके सोचा कि मैं मानो एक संडे स्कूल टीचर हूँ, मतलब मानो एक मैं बहुत ही बिजी व्यक्ति हूँ, इसका ये मीनिंग हुआ यहाँ पर। लेकिन ऐसा नहीं है। जब जैसे ही मेरा काम खत्म हो जाता है बुलेट से, यानी जब भी मैं किसी को मार देता हूँ उसके बाद मैं वहाँ से चला जाता हूँ। लेकिन लेकिन बदकिस्मती से मेरे एक साथी को पुलिस ने पकड़ लिया है और उन्हें सारे वो पेपर्स वो एविडेंस मिल गए हैं जो कि उस बेवकूफ़ को जला देने चाहिए थे। और इसलिए रात में मैं जो है कुछ ट्रबल यानी कि पुलिस आ सकती है, इसलिए मैं अभी पैकिंग कर रहा हूँ ताकि मैं यहाँ से एस्केप कर सकूँ। अब इंट्रूडर डाउट में चला जाता है कि यार जो ये बोल रहा है ये सच बोल रहा है झूठ बोल रहा है। तो इसी पे जेरार्ड बोलता है कि देखो तुम्हारे पास बंदूक है ना और तुम मेरे काम आ सकते हो, इसलिए मेरे कार में चलो, और अगर तुम्हें लगता है कुछ भी गलत है तो तुम्हारे पास तो बंदूक है ही।
इंट्रूडर कहता है कि शायद तुम सही कह रहे हो। इसी पर जेरार्ड बोलता है कि देखो मैंने एक अपने साथी को लगा कर रखा हुआ है ताकि वो पुलिस के ऊपर नज़र रख सके और जैसे ही अगर कुछ होता है तो वो हमें वार्न कर देगा। उसी बीच एकदम से टेलीफोन बजता है और एकदम से ये मतलब तेजी में बोलता है कि अरे वो हमारे पीछे है, जल्दी करो जल्दी करो, वो जो गैराज का रास्ता है वहाँ से भागो। ये डोर वो खोलता है, बोलता है कि इस डोर से डायरेक्ट गैराज निकलेगा। इंट्रूडर बोलता है कि आखिर मैं कैसे मानूं कि तुम सच बोल रहे हो। जेरार्ड बोलता है कि अरे बेवकूफ़ मत बनो बनो। वो जैसे ही गेट खोलता है तो इंट्रूडर जो है बंदूक अभी भी जेरार्ड के पास करके आगे जैसे ही घुमाता है सिर देखने के लिए, तभी जेरार्ड एकदम से उसको धक्का दे देता है कपबोर्ड में, मतलब जो अलमारी है उसमें धक्का दे देता है और उसके गेट से मार करके इसके हाथ में जो बंदूक रहता है उसको नीचे गिरा देता है, उसको अंदर ही लॉक कर देता है कपबोर्ड में। जेरार्ड अब बंदूक को उठा करके उसे कपबोर्ड की तरफ पॉइंट करके रखता है और फिर एकदम से फोन के पास चल के जाने लग जाता है। वो पॉइंट इसलिए करता है कपबोर्ड के पास ताकि अगर वो बाहर एकदम से निकला तो वो अपने आप को बचा सके। उसी बीच जो इंट्रूडर था वो गेट पीट रहा होता है, बोलता है कि मुझे यहाँ से बाहर निकालो, मुझे यहाँ से बाहर निकालो। वह फ़ोन उठाता है और बोलता है कि वह जो है प्रॉप्स यानी जो भी सामग्री चाहिए रिहर्सल के लिए वो अभी नहीं दे सकता है क्योंकि अभी कुछ परेशानी आ गई थी, जो कि थोड़ा अम्यूजिंग था। अम्यूजिंग यानी थोड़ा दिलचस्प था, जो कि मैं सोच रहा हूँ कि इसको मैं बाद में किसी प्ले में यूज़ करूँ, मतलब ये जो अभी इसके साथ पूरा हुआ इसको ये प्ले में यूज़ करने वाला था। फिर बोलता है कि एक काम करो, जो हमारा फ्रेंड है द सर्जेंट, आप बोल सकते हो एक आर्मी का व्यक्ति, उसे तुम एक बार बोल देना मेरे घर आ जाने के लिए, वो तुम्हें पब्लिक बार में मिल जाएगा।
तो इस तरह फाइनली सारे चैप्टर्स को हमने डिटेल में देख लिया। अगर आप पहली बार भी इसको देख रहे हैं और आपने ध्यान से देख लिया है तो आप आराम से beehive में किसी भी क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। तो ये था पूरे इस वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दे, दोस्तों से शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।